Hello students, myself Mukesh Vaishnav. Uh, I am zoology faculty, team zoology, uh, CLC Sikar. बेटा आज ये अभी जो पेपर हुआ है ये पेपर डीसीएम 27 पेपर है। टॉपिक है human reproduction, reproductive health and embryology. बेटा पेपर जो है एनसीईआरटी Best रखा गया है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि एंट्रेंस में NEET के अंदर जो क्वेश्चन आ रहे हैं सारे के सारे वो क्या आ रहे हैं, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं। एक एक लाइन, सिंगल लाइन आपको एनसीईआरटी की बहुत अच्छी कर लेनी है। सिंगल वर्ड जो है वो एक एक वर्ड जो है आपको जो है अच्छे से याद कर लेना है। बेटा कोई भी काम हम शुरू करते हैं तो क्या करते हैं, माता पिता को जो है वो चरण स्पर्श करते हैं मनी मन, या सामने होते हैं तो उनको चरण स्पर्श कर लेते हैं, या फिर हम जो है हमारे इष्ट देव को जो है वो जरूर याद करते हैं। तो हम माता पिता जो है वो जीवन में सबसे बड़े हैं बेटा। वो माता पिता जो है वो भगवान से भी अगर सबसे पहले किसी का रोल है जीवन में जो हमारे लिए सब कुछ करते हैं वो माता पिता। तो माता पिता को चरण स्पर्श करते हुए हम कोई भी काम शुरू करते हैं और या फिर अपने इष्ट देव का नाम ले लेते हैं, हाँ जय बजरंगबली बोल देते हैं। तो बेटा खैर, तो हम कहानी शुरू करें और कहानी शुरू करें कि भाई यहाँ पर क्या पूछा गया है। देखो पेपर मैंने बेटा पूरा एनसीईआरटी बेस्ड रखा है। रीजन क्या है, एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो पेपर आ रहा है, जो प्रेजेंट टाइम है उसके हिसाब से चलना पड़ता है अपन को। अगर पेपर जो है बहुत आउट जाता तो हम जो है उसी तरह के क्वेश्चंस रखते हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम जो है वो किसका चल रहा है, एनसीईआरटी का चलता है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन जो है वो हम डिस्कस करते हैं बेटा। और पहला क्वेश्चन जो है वो बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आपने देखा नहीं होगा, बहुत ही हैंडमेड और शानदार क्वेश्चन है। इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स कहां मिलती है भाई? हिंदी में कहेंगे कि इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट कोशिकाएं जो है वो कहां पाई जाती हैं? तो हम ये कहेंगे कि जो टेस्टिस होता है, जो वृषण होता है, उस वृषण में टेस्टिस के अंदर उसकी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है जिनको बोलते हैं सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है वो टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर सेमिनिफेरस जो ट्यूब्यूल्स होती हैं वो होती हैं वन टू थ्री, एक से तीन। ये भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ये भी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, और बेटा ये भी जो है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है। एक टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर एक से तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल अगर ये है तो हम ये कहेंगे कि ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है इनके बीच का जो स्पेस है इसे क्या बोलते हैं अपन? इसे बोलते हैं इंटरस्टिशियल स्पेस। इसको बोलते हैं बेटा इंटरस्टिशियल स्पेस बोलते हैं। ये जो इंटरस्टिशियल स्पेस है यहां पर कुछ स्पेसिफिक सेल्स भी मिलती हैं, विशिष्ट कोशिका भी मिलती हैं, जिनको हम लेडिग सेल, इंटरस्टिशियल सेल्स बोलते हैं।
जो एंड्रोजन, मेल हार्मोन एंड्रोजन का सिक्रीशन करती है। Andros means male, genon means to secrete, androgen का सिक्रीशन भी करती है। बट हमें क्या देखना है, हमें देखना है इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स। तो यहां पर ये लीजिए, यहीं पर जो है आप कह सकते हैं आपकी संजीवनी आपकी एनसीईआरटी लिखती है कि यहीं पर इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स, यहीं पर जो है वो मिलती है इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल। तो ये जो है कहानी है बेटा। फिर इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स क्या करती हैं, किस तरह का इसका फंक्शन होता है, वो सब चीजें जो है हम क्लास में डिस्कस कर लेते हैं। तो आपको जरूर जो है समझ में आएगा बेटा, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है कि इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स कहां मिलती है। इम्यूनोलॉजिकल कॉम्पिटेंट सेल्स मिलती है शुक्रजनक नलिकाओं के मध्य स्थित अंतराली स्थान में, interstitial space between seminiferous tubules, यहां पर ये मिलती हैं। तो ये पहला क्वेश्चन डिस्कस हुआ। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। बेटा जी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है मिल्क सिक्रेटरी हार्मोन, दुग्ध स्रावकारी हार्मोन कौन सा है? तो बेटा दुग्ध स्रावी हार्मोन जो होता है वो प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो होता है। बेटा हम ये कहेंगे कि मिल्क को बाहर लाने वाला हार्मोन अगर हम बात करें तो ऑक्सीटोसिन को भी जाना जाता है, मैमरी ग्लैंड से मिल्क का जो है मिल्क को बाहर लाता है। तो बट यहां पर ऑक्सीटोसिन नहीं है बेटा, और यहां पर जो है ऑप्शन जाएगा प्रोजेस्ट्रॉन। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, रिप्रोडक्शन और एंडोक्राइनोलॉजी दोनों से आप रिलेट कर सकते हो। बेटा प्रोजेस्ट्रॉन करता क्या है? प्रोजेस्ट्रॉन जो है ये प्रेगनेंसी को मेंटेन करने वाला हार्मोन भी है, और ये क्या करता है कि जो मेमोरी ग्लैंड्स होती है ना उनके अंदर एल्वोलाई का फॉर्मेशन करवाता है बेटा, और एल्वोलाई का फॉर्मेशन करवाएगा, अगर एल्वोलाई बनेंगी तो मिल्क तो जो है वो मिल्क बनेगा, उनमें मिल्क बनेगा तो सिक्रेट भी होगा, तो मिल्क सिक्रेटरी भी इसको लिखती है। कौन लिखती है? हमारी एनसीईआरटी। तो ध्यान रखिएगा एनसीईआरटी का एक एक, मैंने कहा ना एक एक सिंगल लाइन सिंगल वर्ड ध्यान रखिएगा बेटा। हम ये कहेंगे मिल्क सिक्रेटरी हार्मोन कौन सा हो गया? प्रोजेस्ट्रॉन। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लीजिए बेटा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या है? In human at the time of implantation embryo is, मनुष्य में आरोपण के समय भ्रूण होता है। बेटा इम्प्लांटेशन होता है, इम्प्लांटेशन मींस एम्ब्रियो का जो है वो यूट्रस के अंदर जुड़ जाना, मदर के वॉर्म के अंदर, मां की कोख में बच्चा जो है जुड़ जाता है, तो उसको हम बोलते हैं इम्प्लांटेशन। ये जो इम्प्लांटेशन है ये किस कंडीशन में होता है? इम्प्लांटेशन होता है ब्लास्टोसिस्ट के कंडीशन में। मतलब अगर हम मदर के एम्ब्रियो की जब फॉर्म में होते हैं और मदर से जब जुड़ते हैं आराम से वहां पे बड़े मजे से जो है वहां पे रहते हैं, तो हम जब जुड़ेंगे तो हमारा कोई फोटो खींचे तो वो जो फोटो है वो है क्या? ब्लास्टोसिस्ट। तो हम ये कहेंगे बेटा कि in human at the time of implantation embryo is कैसा होता है वो? ब्लास्टोसिस्ट के कंडीशन में। मनुष्य में आरोपण के समय भ्रूण जो होता है वो ब्लास्टोसिस्ट के कंडीशन में होता है। तो ये बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है, इसका डायग्राम बना के और एम्ब्रियो को जो है वहां पर यूट्रस के अंदर दिखा के इस तरह का क्वेश्चन पहले आया भी हुआ है बेटा, तो ध्यान दीजिएगा। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं अगला क्वेश्चन। बेटा ये जो क्वेश्चन है ये रिप्रोडक्टिव हेल्थ का जो है वो क्वेश्चन है, और मैं आपको बताऊं रिप्रोडक्टिव हेल्थ से मुफ्त के मार्क्स मिलते हैं, ले लो ले लो, ऐसे मार्क्स ऐसे बढ़ते हैं बेटा। इतना सा तो छोटा सा तो चैप्टर है और हमेशा क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो बेटा हम ये कहेंगे कि यहाँ पर और ज्यादातर किस पे आते हैं, आईयूडीज पे क्वेश्चन आ जाते हैं, है ना, एआरटी पे आ जाते हैं, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज पे आ जाते हैं, इन पे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो बड़े आसान क्वेश्चन बनते हैं बेटा। तो ये जो क्वेश्चन है ये नॉन मेडिकेटेड आईयूडी के बारे में पूछा गया है कि नॉन मेडिकेटेड अगर आईयूडी है तो नॉन मेडिकेटेड आईयूडी जो है वो क्या है। तो बेटा हम ये कहेंगे नॉन मेडिकेटेड आईयूडी जो है वो है लिपेस लूप। आपको पता है बेटा कि कॉपर टी तो क्या होता है कि copper T copper releasing IUD होता है, एलएनजी ट्वेंटी क्या होता है, LNG twenty hormone releasing IUD होता है, मल्टीलोडेड थ्री सेवन फाइव ये भी कॉपर रिलीजिंग आईयूडी है। तो नॉन मेडिकेटेड औषधि रहित आईयूडी वो है लिपेस लूप। ये लीजिए जो है नॉन मेडिकेटेड आईयूडी वो क्या है बेटा, वो है Lippes loop. Next question हम डिस्कस करते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन अगर हम जो है वो डिस्कस करें तो भी कौन सा है वो, fifth question, write full form of RCH. देखिए रिप्रोडक्शन एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ के क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं, एम्ब्रियोलॉजी के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, तो ये फिर से रिप्रोडक्टिव हेल्थ का क्वेश्चन है। आरसीएच का पूर्ण सही नाम क्या है, reproduction and child health care programme. RCH, RCH की फुल फॉर्म होती है reproduction and child health care programme. तो ये लीजिए इसका जो आंसर जो चला गया बेटा जी, वो आंसर कौन सा चला गया जल्दी से बताइए, reproduction and child health care programme, ये इसका जो है आंसर चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ अगर हम बढ़े बेटा जी तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, पहली लाइन एनसीईआरटी की एक एक लाइन से क्वेश्चन अपन को जो है सॉल्व करने हैं बेटा, एक एक सिंगल वर्ड निकालना है एनसीईआरटी का, मजा जभी आएगा। तो हम ये कहेंगे कि ह्यूमन जो है, ह्यूमन जो होता है वो कैसा होता है भाई, सेक्सुअल, ह्यूमन के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ह्यूमन के अंदर, हम सभी जो है वो जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ह्यूमन के अंदर, तो सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग होता है बेटा। और बच्चों को जन्म दिया जाता है, जन्म देने की कहानी होती है, तो जन्म देने की कहानी होती है तो विविपेरस होता है। तो ये लीजिए बड़ा आसान, ह्यूमन जो होता है वो sexual reproducing, reproducing and viviparous, लैंगिक प्रजनन पाया जाता है और शिशुओं को जन्म देता है ह्यूमन। तो बेटा आप कहोगे सर इतने आसान आसान क्वेश्चन आते हैं, अरे एनसीईआरटी ने लिखा है, एनसीईआरटी ने जो लिखा है किसी पे भी क्वेश्चन आ सकता है बेटा, और आए हैं बहुत आसान आसान क्वेश्चन भी आते हैं, तो कीजिए सारी चीजें। चलिए अगला क्वेश्चन जो है हम लेते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन की अगर हम बात करें भाई, अगला क्वेश्चन कौन सा है, सेवन, लकी नंबर सेवन आ गया भाई। अब अगर हम सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर हम बात करें तो देखो बेटा इसमें क्या कहानी है कि हमें जो है क्या करना है, the correct chronological order of the following events.
ये इवेंट्स जो हैं कि किस तरह से ये इवेंट्स होंगे, तो इवेंट्स तो बेटा ऐसे होंगे कि प्यूबर्टी आएगी। भाई ये प्यूबर्टी क्या है? एज ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी। तो एज ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी में क्या होगा? एज ऑफ सेक्सुअल मैच्योरिटी में ये कहानी बनेगी कि मेल के अंदर जो है मेल गैमेट स्पर्म का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा और फीमेल के अंदर जो है वो क्या होगा, वो ओवम का बनना जो है वो शुरू हो जाएगा, है ना। तो बेटा हम ये कहेंगे कि गैमेटोजेनेसिस, फर्स्ट जो रिप्रोडक्टिव इवेंट होगा वो कौन सा होगा? गैमेटोजेनेसिस। गैमेटोजेनेसिस मतलब युग्मक जनन की जो है कहानी होगी। अच्छा, फिर उसके बाद क्या होगा कि मेल और फीमेल जो है उनमें कॉपुलेशन होगा, कोइटस होगा। तो मेल जो होता है वो मेल जो है वो स्पर्म जो होता है वो फीमेल की बॉडी में जो है इंसेमिनेट जो है वो करवाता है। तो इंसेमिनेशन वाला next reproductive important reproductive event होगा इंसेमिनेशन। इंसेमिनेशन होना बहुत जरूरी है। स्पर्म का मेल की बॉडी से बाहर आना, इजेकुलेशन, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है कि फीमेल विजाइना के अंदर, फीमेल के एक्सटर्नल जेनिटेलिया के अंदर जाना, वो इंपॉर्टेंट है। इंसेमिनेशन इंपॉर्टेंट है। तो ये रिप्रोडक्टिव इवेंट जो है इंपॉर्टेंट है, इंसेमिनेशन। इंसेमिनेशन के बाद क्या होना है? इंसेमिनेशन के बाद ये होना है, ये क्या नजर आ रहा है आपको? ये नजर आना चाहिए वो female reproductive system. Female reproductive system में ये क्या है? Fallopian tube. हमारी इमेजिंग पावर बहुत होनी चाहिए बायोलॉजी वाले वालों की बेटा, जो सोचे वही नजर आना चाहिए। क्या नजर आ रहा है? ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ना, और ये क्या है? Fallopian tubes. वैष्णव सर नजर नहीं आने चाहिए सामने, नजर आना चाहिए फैलोपियन ट्यूब्स है ये। ये क्या है? दोनों फैलोपियन ट्यूब्स किससे जुड़ी हुई है? ये यूट्रस से जो है वो जुड़ी है। तो बेटा हम ये कहेंगे स्पर्म जो है वो आ गए हैं इधर एक्सटर्नल जेनिटेलिया यूट्रस से होते हुए फैलोपियन ट्यूब में, इधर लिगामेंट की हेल्प से ओवरी जुड़ी हुई है और ओवरी से ओवा आ गया यहां पर जो है फैलोपियन ट्यूब में, और फैलोपियन ट्यूब के यहां पर एम्पुला में दोनों में क्या होगा? फ्यूजन है वो male and female gamete fusion होगा। फ्यूजन होगा मींस यहां पर फर्टिलाइजेशन प्लेस है ये, हम्म फर्टिलाइजेशन प्लेस है, यहां पर जो है स्पर्म और ओवा का फ्यूजन हो गया, क्या बोलते हो आप? फर्टिलाइजेशन। तो ये रिप्रोडक्टिव इवेंट हो गया फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद वो सिंगल सेल है, एन और एन मिलकर स्पर्म एंड ओवा, एन और एन मिलकर टू एन सेल जाइगोट का फॉर्मेशन हो गया। तो जाइगोट बनेगा बेटा, वो रिप्रोडक्टिव इवेंट हो गया। और जाइगोट जो बन गया उसमें जो है वो जाइगोट जो होती है वो एक सिंगल सेल है, सिंगल सेल से बहुत सारी मल्टीपल सेल बननी चाहिए एम्ब्रियो के अंदर। तो कैसे होगा? उसमें initial division of zygote, cleavage होंगे, क्लीवेज होंगे तो ये लीजिए, ये रिप्रोडक्टिव इवेंट आ गया, क्लीवेज आ गया। क्लीवेज के बाद हम ये कहेंगे कि जो है वो क्लीवेज के बाद जो है वो बहुत सारी सेल्स बनेगी, तो जो है सॉलिड बॉल ऑफ ब्लास्टोमियर जो है वो बन जाएगा, और solid ball of blastomere, blastomere की ठोस गेंद नुमा भ्रूण बन जाएगा और वो जो है मोरुला कहलाएगा।
बेटा मोरुला इंपॉर्टेंट रिप्रोडक्टिव इवेंट नहीं है, क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट रिप्रोडक्टिव इवेंट वो होगा जब एम्ब्रियो इंप्लांट होगा, जब जुड़ेगा। किस कंडीशन में जुड़ता है? मोरुला की कंडीशन नहीं, ब्लास्टुला की कंडीशन में। ह्यूमन ब्लास्टुला को बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट की कंडीशन में वो इंप्लांट हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो ब्लास्टोसिस्ट जो है उसका करवा दीजिए, ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन करा दीजिए, उसका इंप्लांटेशन करवा दीजिए। इंप्लांटेशन के बाद जो है वो कहानी चलेगी क्या? इंप्लांटेशन के बाद जो है वो कहानी चलेगी कि गैस्ट्रुला स्टेज वगैरह होगी, मतलब गेस्टेशन पीरियड चलेगा। और हम ये कहेंगे गेस्टेशन पीरियड के बाद जो जो होगा वो क्या होगा कि जब पूरा एम्ब्रियो बन गया तो वो कहेगा टिक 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 मुझे बाहर आना है, फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स, और वो जो है बॉडी से बाहर आएगा, पार्चुरेशन, बर्थ का मेन रिप्रोडक्टिव इवेंट होगा। तो अच्छा, हम इकट्ठा करते हैं मेन रिप्रोडक्टिव इवेंट कौन कौन से हो गए। गैमेटोजेनेसिस, देन उसके बाद गैमेटोजेनेसिस के बाद इंसेमिनेशन, युग्मक निर्माण, फिर उसके बाद वीर्यसेचन, फिर उसके बाद निषेचन, फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या हो गया? फर्टिलाइजेशन के बाद जो है वो जो पूरा का पूरा जो बना है वो बना है क्या? जाइगोट बना है, जाइगोट फॉर्मेशन हो गया। जाइगोट जो है वो फॉर्मेशन हो गया तो उसके अंदर जो है इनिशियल डिवीजन होंगे, क्लीवेज हो गया। क्लीवेज के बाद हम ये कहेंगे एम्ब्रियोनिक स्टेज कौन सी इंपॉर्टेंट है? क्या morula, blastula, gastrula? Blastula important है। ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन, उसका क्या होगा? इंप्लांटेशन, वो इंपॉर्टेंट है। और इंप्लांटेशन के बाद जो है वो पूरी जो है गेस्टेशन पीरियड चलेगा, और गेस्टेशन पीरियड के बाद न्यूबॉर्न जो है वो बाहर आ जाएगा, तो पार्चुरेशन, बर्थ। तो ये इंपॉर्टेंट रिप्रोडक्टिव इवेंट है। निकालते हैं बेटा इन्हीं को हम। देखो ये इसमें जो है निकल के आ रहा है बेटा, गैमेटोजेनेसिस होगा सबसे पहले, युग्मक जनन होगा, नर में शुक्राणु मादा में अंडाणु बनेंगे। फिर जो है इंसेमिनेशन होगा, मतलब नर जो होता है वो मादा की योनि में शुक्राणु को छोड़ेगा। फिर क्या होगा कि दोनों का मिलन होगा, शुक्राणु अंडाणु का मिलन होगा, उसे निषेचन कहेंगे, फर्टिलाइजेशन होगा। और फर्टिलाइजेशन के बाद जो है वो क्या होगा? जाइगोट बनेगा। जाइगोट जो है वो फॉर्मेशन होगा। यहां पर जाइगोट जो है वो फॉर्मेशन जो है वो नहीं दे रखा है, कोई बात नहीं, अगला ले लेते हैं। जाइगोट फॉर्मेशन के बाद हम ये कहेंगे कि क्या होगा कि उसके अंदर जो है वो क्लीवेज होंगे, क्लीवेज नहीं दे रखे हैं, कोई बात नहीं, नेक्स्ट ले लेते हैं। ब्लास्टोसिस्ट का फॉर्मेशन होगा, ब्लास्टोसिस्ट का फॉर्मेशन होगा, वो नहीं दे रखा, कोई बात नहीं, नेक्स्ट वाला ले लेते हैं। ब्लास्टोसिस्ट का इंप्लांटेशन होगा भाई, तो ये लीजिए इंप्लांटेशन जो है वो ले लिया, आरोपण ले लिया। फिर उसके बाद गेस्टेशन पीरियड चलेगा, नाइन मंथ का पीरियड चलेगा बेटा, और उसे कहेंगे गर्भावधि, गेस्टेशन पीरियड। ये लीजिए गर्भावधि चलेगी, और उसके बाद वो बाहर आएगा, और बाहर आएगा तो हम ये कहेंगे रोएगा कैसे, या या हुआ हुआ क्या चाहिए उसको, मदर का मिल्क जो फर्स्ट थ्री डेज तक सिक्रेट होता है उसको बोलते हैं कोलोस्ट्रम। वो जो है कैसा होता है, येलो कलर का विस्कस होता है, है ना, उसमें होती है हाई आईजीए, जानते हो ना सारी कहानी। खैर, तो हम ये कहेंगे कि बर्थ हो गया बेटा, प्रसव हो गया, पार्चुरेशन हो गया, तो ये कहानी है। तो ये लीजिए थर्ड जो है इसमें चला जाएगा ऑप्शन, बड़े आसान है बेटा। तो ये हमने जो है पूरा का पूरा डिटेल से जान लिया है बेटा, क्लास में भी पढ़ते हो आप, यहाँ पर भी पूरा सॉल्यूशन इसका हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। चलिए बच्चों हम डिस्कस करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट की अगर हम बात करें तो इसमें पूछा गया है कि जो टेस्टिस है उस टेस्टिस का शेप कैसा है, तो हम कहेंगे ओवल शेप्ड है। उसकी लेंथ कितनी है, उसकी जो लेंथ है वो लेंथ आ जाएगी जो है फोर टू फाइव सेंटीमीटर, और उसकी विड्थ, विड्थ उसकी जो है two to three centimetre, oval shape का है। तो हम ये कहेंगे कि वयस्क जो मनुष्य है उस वयस्क मनुष्य में वृषण का जो आकार है वो आकार कैसा है भाई, अंडाकार है, और उसकी लंबाई कितनी है चार से पांच सेंटीमीटर, उसकी चौड़ाई कितनी है दो से तीन सेंटीमीटर। आसान क्वेश्चन है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हम डिस्कस करते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन जो है अगर हम डिस्कस करें तो ये लीजिए question number nine. Question number nine की क्या कहानी है? Which of the following duct stores sperm? कौन सी नली का शुक्राणु संग्रह करती है? अरे भाई वही नली का शुक्राणु संग्रह करेगी थोड़ी देर के लिए जिसका सरफेस एरिया ज्यादा हो। सरफेस एरिया किसका ज्यादा होगा? सरफेस एरिया उसका ज्यादा होगा जिसके पास स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम हो। स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम, अरे ऐसी एपिथेलियम जिसमें स्टीरियोसिलिया लगे हुए हैं। तो बेटा हम ये कहेंगे कि ऐसी एपिथेलियम जिसमें क्या लगे हुए हैं भाई, स्टीरियोसिलिया लगे हुए हैं। स्टीरियोसिलिया न तो परमिएबल होते, स्टीरियोसिलिया न तो मूवेबल होते, तो करते क्या है, सरफेस एरिया को बढ़ाते हैं। हम ये कहेंगे भाई सरफेस एरिया को बढ़ाएंगे, अगर सेल्स में, सेल्स के अंदर अगर ये इस तरह के स्टीरियोसिलिया है तो फिर क्या करेंगे, सरफेस एरिया को बढ़ाएंगे, और सरफेस एरिया को बढ़ाएंगे तो स्पर्म अगर आएंगे तो यहां पर आराम से जो है आराम फरमा सके बड़ी सी जगह पे, और उनमें टेल वेल डेवलप हो सके। तो ऐसा काम कहां पर होता है? ऐसा जो काम होता है वो होता है एपिडिडाइमिस के अंदर, अधिवृषण के अंदर। फिर से रिपीट कर रहा हूं बेटा, हम ये कहेंगे ऐसी डक्ट जहां पर शुक्राणु का संग्रह होता है, शुक्राणु थोड़ी देर रुकते हैं, थोड़ी देर आराम फरमाते हैं, वो रुकेंगे कहां पर, अधिवृषण के अंदर, एपिडिडाइमिस के अंदर। क्यों? क्योंकि वहां पर स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम है। स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम क्या करेगा? स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम सरफेस एरिया बढ़ाएगा, शुक्राणु आराम करेंगे, फिर पूंछ वूंछ उनकी डेवलप हो जाएगी, फिर दौड़ लगाएंगे मजे से, है ना। एनर्जी के लिए फिर फ्रक्टोज वगैरह तो है ही उनके पास, है ना, जो सेमिनल फ्लूइड के अंदर होती है। देखेंगे अभी नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ बेटा जी।
मेरे प्यारे बच्चों, हम डिस्कस करते हैं क्या? हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं, अपने आप जो है वो एक एनर्जी आ जानी चाहिए। हट्टा कट्टे वाली बात हो रही है यहाँ पे, हट्टे कट्टे स्पर्म्स की बात हो रही है, तेज एनर्जी वाले, तेज दौड़ने वाले जो है स्पर्म की बात हो रही है बेटा। हम ये कहेंगे कि कोइटस होता है, कॉपुलेशन होता है, मेल और फीमेल में जो है वो कोइटस होता है, कॉपुलेशन होता है, मैथुनी जो है वो क्रिया होती है। तो उसमें नर के शरीर से जो स्खलित होते हैं, इजैकुलेट होते हैं और फीमेल की विजाइना में जो है वो जाते हैं, इंसेमिनेशन होते हैं, वीर्यसेचन होता है। तो उसमें कितने 200 टू 300 मिलियंस ऑफ स्पर्म, 200 से 300 मिलियन ऑफ स्पर्म। बेटा उनमें से हम ये कहेंगे कि 60% ऐसे होने चाहिए जो नॉर्मल शेप एंड साइज के जो है नजर आने चाहिए। नजर आ रहे हैं आपको? नॉर्मल शेप एंड साइज के जो है वो 60% जो है, बिल्कुल बायोलॉजी वालों की इमेजिंग पावर बहुत होनी चाहिए। 60% जो होते हैं नॉर्मल शेप एंड साइज के, और उनमें से भी 40% ऐसे होने चाहिए जो तेज दौड़ने वाले, 40% ऐसे होने चाहिए जो तेज दौड़े। तो ये लीजिए, ये क्वेश्चन नंबर 11 बढ़ गया क्या आगे? कोई बात नहीं, पीछे कर देते हैं हम बेटा। तो ये लीजिए, पीछे करें भाई, ये लीजिए। तो हम ये कहेंगे कि for a normal male fertility which of the following statement is correct. नर में सामान्य जनन क्षमता हेतु कौन सा कथन सत्य है? तो सत, कथन सत्य निकालते हैं कि 60% स्पर्म तो होने चाहिए नॉर्मल शेप एंड साइज के, और 40% होने चाहिए जिनकी जो है तेज दौड़ने वाले चाहिए। तो ये लीजिए थर्ड ऑप्शन बेटा यहां पर सही हो जाता है, थर्ड ऑप्शन यहां पर जो है सही हो जाता है। ये लीजिए थर्ड जो है, क्यों? 60% sperm normal shape and size के और तेज दौड़ने वाले 40%। चलिए, और स्पर्म को जो एनर्जी जो देता है वो कौन देता है? फ्रक्टोज। फ्रक्टोज से एनर्जी मिलती है सेमिनल फ्लूइड के अंदर जो होता है। देखेंगे बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करें बेटा, और अगला क्वेश्चन अगर हम डिस्कस करें भाई तो ये लीजिए कौन सा, 11, question number 11। Large amount of progesterone is secreted by, progesterone की अधिक मात्रा किसके द्वारा स्रावित होती है? तो बेटा प्रोजेस्ट्रोन जो है वो प्रेगनेंसी हार्मोन, प्रेगनेंसी हार्मोन भाई किसके द्वारा? कॉर्पस ल्यूटियम के द्वारा। कॉर्पस ल्यूटियम जो है कहां पर है? ये रहा कॉर्पस ल्यूटियम, बड़ा प्यारा सा। तो कॉर्पस ल्यूटियम जो होती है वो कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्ट्रोन की मात्रा जो है वो स्रावित करती है। अगर प्रेगनेंसी आ जाती है तो कॉर्पस ल्यूटियम जो है ये बना रहता है, 9 मंथ तक जो है कॉर्पस ल्यूटियम जो है बना रहता है, प्रोजेस्ट्रोन का सिक्रीशन करता रहता है, प्रेगनेंसी हार्मोन सिक्रीट करता रहता है। तो ये कहानी है बेटा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12।
The Graafian follicle releases, Graafian follicle से मुक्त होता है। भाई ग्राफियन फॉलिकल ग्राफ ने डिस्कवर की थी, इसको मैच्योर टर्शरी फॉलिकल भी बोल सकते हैं, मैच्योर जरूर लगाओगे। तो हम ये कहेंगे कि भाई जो ग्राफियन फॉलिकल है उससे क्या रिलीज होता है? ग्राफियन फॉलिकल से रिलीज होता है ह्यूमन एग। आप कहोगे सर ह्यूमन एग, हाँ बेटा ह्यूमन एग। आप कहोगे सर ह्यूमन एग को क्या बोलोगे? मैं बोलूंगा बेटा सेकेंडरी oocyte। जब at the time of fertilization human egg जो होता है, मनुष्य का जो है, मनुष्य की मादा का जो अंडाणु होता है वो किस अवस्था में पाया जाता है? सेकेंडरी oocyte की कंडीशन में। तो ये लीजिए यहां पर जो आंसर जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, वो आंसर क्या जाएगा? वो आंसर जाएगा सेकेंडरी oocyte, द्वितीयक oocyte। Graafian follicle से जो मुक्त होता है वो द्वितीयक oocyte मुक्त होता है। और जो द्वितीयक oocyte होता है, ये जो द्वितीयक oocyte होता है इसमें अंदर zona pellucida, zona pellucida is a primary egg membrane, इसका सिक्रेशन खुद जो है ओवा करता है। और हम ये कहेंगे इसके बाहर जो होती है वो एग मेम्ब्रेन होती है कोरोना रेडिएटा। भाई कोरोना जो रेडिएटा होती है उस कोरोना रेडिएटा को जो है वो ओवरी की फॉलिकुलर सेल्स बनाती है, आपस में चिपक जाती है हाई हाइलुरोनिक एसिड से। और ये लीजिए, और ये जो है corona radiata, this is secondary egg membrane. क्यों? क्योंकि इसको ओवरी बना रही है। तो हम ये कहेंगे बेटा ये जो है इसमें अब अगर ये सेकेंडरी oocyte का स्ट्रक्चर हमने बना ही लिया है, अंदर जो है जोना पेलुसिडा एग मेम्ब्रेन, अंडकला है जोना पेलुसिडा, बाहर की अंडकला कौन सी? कोरोना रेडिएटा। अंदर जो है प्यार प्यारा सा जो है वो न्यूक्लियस रख देते हैं, केंद्रक रख देते हैं। यहाँ पर कोशिका द्रव जो है प्यारा सा कोशिका द्रव भर सकते हो आप। पहली मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन को जो है वो शो कर सकते हो आप। तो बेटा ये सारी चीजें बनाकर आपने सेकेंडरी oocyte बना दिया। अब सेकेंडरी oocyte जो है वो निकलेगा ग्राफियन फॉलिकल से। तो ग्राफियन फॉलिकल में तो क्या करना है आपको, थीका इंटरना और थीका एक्सटर्ना तो बनाना है। बाहर थीका इंटरना जो एस्ट्रोजन का सिक्रीशन करता है, ये एस्ट्रोजन का सिक्रीशन करने वाली थीका जो इंटरना है वो बनानी है। थोड़ा रफली बना रहे हैं बेटा यहाँ पे जल्दी से। और हम ये कहेंगे थीका एक्सटर्ना जो कनेक्टिव टिश्यू की थीका एक्सटर्ना ये बना दिया आपने। तो आपने किया क्या है, थीका एक्सटर्ना और इंटरना बना दी यहां पर। और ये लीजिए ये एंट्रम जो है कैविटी बना दी जिसमें लिकर फॉलिकुली, फॉलिकुलर फ्लूइड भरा होता है। तो ये आपने ग्राफियन फॉलिकल बना दिया। इस ग्राफियन फॉलिकल से जब मुक्त होगा, जब ये यहां से जो है, अगर हम ये कहेंगे इससे मुक्त करेंगे, भाई किसको मुक्त करेंगे यहां से, इस यहां से जो है इसको निकाल देंगे हम यहां से बेटा जी, यहां से इसको जो है ये लीजिए जो है इसको मार्कर ले लेता हूं बेटा मैं, और हम ये कहेंगे कि भाई किसको निकाल देंगे हम, हम इसको जो है बाहर सेकेंडरी oocyte को जो है बाहर निकाल देंगे ग्राफियन फॉलिकल से। और ये बाहर निकालने का काम कौन कराता है, एलएच करवाएगा, है ना, ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन कराएगा। पढ़ लिया, देख लिया डिटेल से बेटा हमने। बेटा जी बहुत अच्छे से एनसीईआरटी को पढ़ो, सारे क्वेश्चन उसमें से आते हैं, उसको बहुत प्यार भरे तरीके से पढ़ो। चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं मेरे बेटा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। प्यारे बेटा जी, अब हम डिस्कस करते हैं question number 13। Scientifically sex of the baby is determined by, वैज्ञानिक रूप से बच्चे का लिंग किसके द्वारा निर्धारित होता है? तो ये निर्धारित होता है ओनली फादर। ओनली फादर क्यों बेटा? क्यों? क्योंकि मदर की अगर हम बात करें तो मदर में तो एक ही प्रकार के जो है ओवा, ओवम, सेकेंडरी oocyte कह सकते हो, तो एक ही प्रकार के अंडाणु बनते हैं और वो बनते हैं कौन से भाई? 22 प्लस एक्स, ये प्रकार के अंडाणु बनते हैं मदर के अंदर, तो ये वाले। अब फादर के अंदर जो है स्पर्म जो बनते हैं वो दो तरह के स्पर्म बनते हैं। पिता के अंदर स्पर्म बनते हैं दो तरह के, एक तो बनेंगे कौन से वाले भाई, एक स्पर्म जो है वो बनेंगे एंड्रोस्पर्म, एक बनेंगे गाइनोस्पर्म। तो अगर हम ये कहेंगे 22 प्लस वाई वाले एंड्रोस्पर्म और 22 प्लस एक्स वाले गाइनोस्पर्म, अगर ये गाइनोस्पर्म फर्टिलाइज करते हैं तो जो एम्ब्रियो बनेगा, भ्रूण बनेगा, वो मादा बनेगी, एक्स और एक्स मादा। और अगर ये वाले फर्टिलाइज नहीं करें, अगर ये वाले फर्टिलाइज करते हैं, एंड्रोस्पर्म फर्टिलाइज करते हैं, 22 प्लस वाई वाले फर्टिलाइज करते हैं, तो जो एम्ब्रियो जो बनेगा वो एम्ब्रियो जो है वो क्या बनेगा, वो वाई क्रोमोसोम लेके जाएगा, तो मेल जो है वो मेल एम्ब्रियो बनेगा। तो किसके ऊपर निर्भर है कि भाई बच्चे का होना, लड़के का होना या लड़की का होना? ये मदर को ब्लेम किया जाता है, बट एक्चुअल में किसके ऊपर डिपेंड है? ये फादर के ऊपर डिपेंड है। फादर के ऊपर डिपेंड है, फिर से रिपीट कर रहा हूं, क्योंकि फादर में दो तरह के शुक्राणु बन रहे हैं, एक शुक्राणु वाई क्रोमोसोम वाला, एक शुक्राणु एक्स क्रोमोसोम वाला। वाई क्रोमोसोम वाला शुक्राणु फर्टिलाइज करेगा तो नर बनेगा, भ्रूण नर बनेगा। वाई क्रोमोसोम एक्स क्रोमोसोम वाला अगर फर्टिलाइज करेगा तो जो भ्रूण बनेगा वो भ्रूण मादा बनेगी। तो ये कहानी है बेटा। और हम ये कहेंगे कि ये जो है जो साइंटिफिकली जो सेक्स ऑफ the baby जो डिटरमाइंड होता है वो कौन डिटरमाइंड करता है? पिता के द्वारा जो है डिटरमाइंड होता है। तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन ये है बेटा जी। मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों, अब हम डिस्कस करते हैं next question 14, question number 14। Morula divides and transforms into. Morula विभाजित होता है और किसमें परिवर्तित होता है? बेटा मोरूला जो है वो मोरूला फर्स्ट एम्ब्रियोनिक स्टेज है जिसमें एम्ब्रियो सॉलिड बॉल की फॉर्म में होता है। तो वो जो है किसके अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा? वो ब्लास्टुला कंडीशन में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। और मनुष्य के ब्लास्टुला को बोलते हैं आप ब्लास्टोसिस्ट, ये ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं। तो ये लीजिए, कॉन्सेप्ट पहले भी क्लियर है आपका, तो आसानी से क्वेश्चन हो जाता है बेटा। अगला क्वेश्चन जो हम इसके अंदर डिस्कस करते हैं वो अगला क्वेश्चन जो है वो क्या है प्यारे बच्चों, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की। In human adult females oxytocin, मनुष्य की मादा में ऑक्सीटोसिन बेटा हम ये कहेंगे कि भाई क्या करेगा ऑक्सीटोसिन? भाई ऑक्सीटोसिन बेटा causes strong uterine contraction during parturition. प्रसव के दौरान यह गर्भाशय में तीव्र संकुचन उत्पन्न करता है। भाई क्या होता है, अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए बताइए जो है प्रसव का, पार्चुरेशन का मेन हार्मोन कौन सा है, तो आप कहना अरे इतना सा नहीं जानते हो, बड़ा आसान है, ऑक्सीटोसिन है। ऑक्सीटोसिन प्रसव का मेन हार्मोन है। और प्रसव के समय अगर हम बात करें कि ये जो है रिलीज जब होता है तो ये जो है क्या कराता है, जो यूट्रस है उसके अंदर जो है वो कॉन्ट्रेक्शन होंगे, और यूट्रस के अंदर जो है अगर हम बात करेंगे कॉन्ट्रेक्शन होंगे, बच्चा अंदर है, मदर को लेबर पेन आएगा। बच्चों हम ये कहेंगे कि उसके बाद जो है प्रसव की फिर रिलैक्सिन सिक्रीट होगा, ओवरी रिलैक्सिन सिक्रीट करेगी और रिलैक्सिन सिक्रीट होगा तो वो जो है बर्थ कैनाल जो है वो डायलेट होगी, है ना, और न्यूबॉर्न जो है वो बाहर आएगा, बर्थ की कहानी, पार्चुरेशन की कहानी पूरी हो जाएगी। बट पार्चुरेशन की कहानी में मेन इंपॉर्टेंट जो रोल है कि भाई न्यूबॉर्न को कि जाओ नई दुनिया में जाओ बेटा जी, ये कौन करवाता है? ऑक्सीटोसिन। तो ये डिस्क, ये कहानी है बेटा क्वेश्चन नंबर 15 की। तो अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, बड़े मजेदार क्वेश्चन है। प्यारे बच्चों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। The opening of vagina is often covered partially by, योनि का द्वार आंशिक रूप से किसके द्वारा ढका रहता है? बेटा योनि का द्वार जो है वो ढका रहता है किसमें? वर्जिनल फीमेल के अंदर। वर्जिनल फीमेल जो है कौमार्य बालाएं, उनके अंदर ये ढका रहता है किससे? हाइमन से ढका रहता है, हाइमन मेम्ब्रेन से। बच्चों वर्जिनल फीमेल को हम बोल सकते हैं विदाउट सेक्सुअल एक्सपीरियंस, ऐसी ऐसी जो है कौमार्य बालाएं हम बोल सकते हैं विदाउट सेक्सुअल एक्सपीरियंस, ये कहा जाता है। बट बेटा क्या होता है, ये जो हाइमन मेम्ब्रेन होती है ना, ये हाइमन मेम्ब्रेन बहुत सारे अलग अलग रीजन होते हैं जिसकी वजह से ब्रेक भी हो जाती है, टूट भी जाती है। जैसे अगर हम बात करें साइकिलिंग, हॉर्स बैक राइडिंग, हम्म, उसके अलावा बच्चों टिम्पनम इंसर्ट कराने से, उसके अलावा बच्चों ये जो है किसी भी जो है चोट वगैरह लगने से, जॉल्ट हुआ है ना, कुछ भी, तो इस तरह से भी ये ब्रेक हो जाती है। स्पोर्ट्स एक्टिविटी में भी ये ब्रेक हो जाती है बेटा। तो ये वर्जिनिटी का एक इंडिकेशन नहीं होता है कि भाई वर्जिनिटी का इंडिकेशन हो, बट हम कहते हैं कि इन वर्जिनल फीमेल कुमारी बालाओं में जो योनि जो ढकी रहती है वो हाइमन के द्वारा ढकी रहती है। अब हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, hymen can be torn और ब्रोकन बाय, हाइमन किससे द्वारा टूट सकती है? तो हाइमन जो है टूट जाती है फर्स्ट कोइटस बिल्कुल टूट जाती है, सडन फॉल एंड जोल्ट अचानक चोट लगने से बिल्कुल टूट जाती है, संभोग में टूट जाती है, हॉर्स राइडिंग, घुड़सवारी बिल्कुल टूट जाती है। साइकिलिंग की बात करें हम तो साइकिलिंग से भी ये ब्रेक हो सकती है, स्पोर्ट स्पोर्ट्स एक्टिविटी से ब्रेक हो सकती है। Insertion of a vaginal tamponum, योनि टेम्पोनम प्रवेश कराने से भी ये टूट जाती है। तो हाइमन टूट मेम्ब्रेन जो है वो टूटने के जो है वो सारे इसमें रीजन बन जाते हैं, और सारे रीजन अगर इसमें बन जाते हैं तो इसमें जो आंसर जो जाएगा बेटा वो आंसर जाएगा ऑल ऑफ these, ये आंसर इसके अंदर चला जाएगा। ये लीजिए इसके अंदर आंसर चला गया उपरोक्त सभी। चलिए अगला क्वेश्चन बच्चों हम डिस्कस करते हैं प्यारे बच्चों, और अगला क्वेश्चन है question number 18। Semen consist of, वीर्य में होता है। भाई वीर्य में सेमिनल प्लाज्मा तो होता ही है। ये सेमिनल प्लाज्मा में क्या क्या चीजें शामिल है? सेमिनल प्लाज्मा के अंदर जो है वो शामिल है शुक्र द्रव, सेमिनल फ्लूइड, जो सेमिनल वेसिकल का फ्लूइड होता है वो शामिल है। इसमें शामिल है प्रोस्टेटिक फ्लूइड, प्रोस्टेट फ्लूइड, जो प्रोस्टेटिक ग्लैंड का जो है फ्लूइड है वो उसमें शामिल है। इसमें शामिल है काउपर्स फ्लूइड, जो काउपर्स ग्लैंड का फ्लूइड है वो उसमें शामिल है। तो तीनों को मिलाकर आप सेमिनल प्लाज्मा बोलते हैं। और सेमिनल प्लाज्मा के अलावा जो है अगर हम बात करें कि सेमिनल प्लाज्मा के अलावा जो है क्या कहानी बन गई बेटा यहाँ पर, यहाँ पर कहानी ये बन गई कि शुक्राणु हो, सेमिनल प्लाज्मा और शुक्राणु हो, शुक्राणु को आप स्पर्म भी बोलते हो, स्पर्मेटोजोआ भी बोलते हो। तो ये सेमिनल प्लाज्मा और स्पर्मेटोजोआ दोनों मिलते हैं तब आप कहते हो सीमन, आप कहते हो वीर्य, ये कहानी है। और इसमें अगर हम कहें कि सेमिनल प्लाज्मा के अंदर स्पर्म को एनर्जी देने वाला जो सब्सटेंस वो कौन सा आप जानते हो, फ्रक्टोज है बेटा। तो ये सब इंपॉर्टेंट कहानियां बनती हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, अगला क्वेश्चन हम लें वो है भाई question number 19। Primary oocyte grows in size and completes its first meiotic division inside the. प्राथमिक oocyte आकार में वृद्धि करती है तथा प्रथम अर्धसूत्री विभाजन पूर्ण करती है, उस समय ये किसमें विद्यमान होती है? प्राइमरी oocyte की बात है बेटा। और प्राइमरी oocyte में जो है यहां पर हमें जो देखना है वो दो इंपॉर्टेंट बातें देखनी है भाई। दो इंपॉर्टेंट बातें कौन से देखनी है? एक तो हमें देखना है प्राइमरी oocyte और हमने देखना है फर्स्ट मियोटिक डिवीजन। प्राथमिक oocyte हो और उसमें प्रथम अर्धसूत्री विभाजन पूर्ण कर रही हो, तो ये जो होती है ये बेटा टर्शी फॉलिकल के अंदर होती है, टर्शी फॉलिकल के अंदर होती है, तृतीयक फॉलिकल के अंदर ऐसा पाया जाता है। हम ये कहेंगे तृतीयक फॉलिकल में जब इस तरह का हो जाएगा तो प्राथमिक जो oocyte है वो सेकेंडरी oocyte में बदल जाएगी, और हम ये कहेंगे प्रथम अर्धसूत्री विभाजन तो हो गया, फर्स्ट पोलर बॉडी तो निकल ही जाती है, और हम ये कहेंगे कि जो है सेकेंडरी oocyte जो बनेगी वो जिस फॉलिकल में मिलेगी फिर उसे ग्राफियन फॉलिकल या mature tertiary follicle, Graafian follicle आप उसको बोलते हो। तो वो कहानी बनेगी बेटा यहाँ पर। तो टर्शरी जो है फॉलिकल इसमें चला जाएगा। अगला जो है वो हम ले लेते हैं बेटा, और अगला जो है वो अगर हम इसके अंदर ले मेरे प्यारे बच्चों तो क्वेश्चन नंबर 20, Which of these hormones is are produced in women during pregnancy? गर्भधारण के दौरान मादा में निम्न में से कौन से हार्मोन उत्पादित होते हैं? बच्चों हम ये कहेंगे कि भाई ये तो सारे हार्मोन उत्पादित होते हैं। ये तो जो है अगर हम बात करें प्रेगनेंसी के हार्मोन है, प्रेगनेंसी के जो हार्मोन है वो प्रेगनेंसी का हार्मोन भाई कौन कौन से है, ये हार्मोन है, ये लीजिए एचसीजी, हाँ ठीक है, HPL human placental lactogen, HCG तो क्या कराता है, human chorionic gonadotropic hormone, gonadotropin, ये क्या करवाता है, ये जो है एम्ब्रियो के अंदर जो है गोनाड्स का डेवलपमेंट कराता है। अगर नर भ्रूण बन रहा है तो वृषण का मादा भ्रूण बन रहा है तो अंडाशय का डेवलपमेंट कराएगा, आपको पता है बेटा। अगर हम बात करें एचपीएल ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, तो ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन जो है वो क्या करवाता है, आपको पता है, ये मिल्क जो है, अगर हम बात करें मिल्क फॉर्मेशन करवाता है, ये पता है आपको। और पिट्यूटरी का पीआरएल भी करता है ये काम। खैर अगर हम बात करें कि रिलैक्सिन, रिलैक्सिन जो है, ये रिलैक्सिन जो है वो क्या करेगा, रिलैक्सिन आपको पता है कि प्रेगनेंसी के लास्ट में जब पार्चुरेशन होता है उस समय पे ओवरी इसको रिलीज करती है, और ओवरी रिलीज करती है तो हम ये कहते हैं कि भाई ये जो बर्थ कैनाल है उसको रिलैक्स कर देता है, डायलेट कर देता है, न्यूबॉर्न बाहर आ जाता है। तो ये सारे प्रेगनेंसी में ही, ये सारे के सारे प्रेगनेंसी में ही सिक्रेट होंगे। जो एचसीजी है, जो एचपीएल है बेटा, ये जो है प्लेसेंटल हार्मोन है। रिलैक्सिन की बात करें तो रिलैक्सिन जो होता है मेनली आपकी संजीवनी एनसीईआरटी लिखती है, मेनली जो सिक्रेट करती है वो कौन सिक्रेट करती है, ओवरी जो है इसको रिलीज करती है। तो बेटा यहां पर आप कहोगे सर आंसर क्या है, तो उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, स्टेम सेल्स पे क्वेश्चन है। और स्टेम सेल्स जहां पर आ गई, जहां पर स्टेम कोशिका आ गई, वो तो इंपॉर्टेंट बात बनती है बेटा। Stem cells which have the potential to produce all type of cells, tissue and organ are present. Stem cells बेटा ऐसी कोशिकाएं होती है जो किसी भी कोशिका में, किसी भी ऊतक में जो है और अंग में जो है वो बदल जाती है, मतलब उसको बना देती है, उसको निर्मित कर देती है, उसको उत्पादित कर देती है। तो स्टेम सेल्स के बारे में आप जानते हो। और ये स्टेम सेल जो है कहां पर होती है, स्टेम सेल्स होती है इनर सेल मास के अंदर। अगर हम बात करें कोई कहां पर होगी, है इनर सेल मास के अंदर, आंतरिक कोश के द्रव्यमान के अंदर होती है। जो ब्लास्टोसिस्ट की स्ट्रक्चर हम देखें तो ब्लास्टोसिस्ट में ये इस तरह की प्रोटेक्टिव लेयर होती है, बाहर की तरफ इस तरह की प्रोटेक्टिव लेयर होती है और बाहर की तरफ इस तरह की प्रोटेक्टिव लेयर होती है, इसको तो बोलते हैं ट्रोफोब्लास्ट, इसको तो जो है ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं बेटा जी, ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं इसको। और हम ये कहेंगे कि भाई यहाँ पर कुछ एम्ब्रियोनिक सेल्स जो है वो इकट्ठी होकर इस तरह से क्लस्टर बनाती है और इसको बोलते हैं आंतरिक कोशिकीय द्रव्यमान, इनर सेल मास। इसी के अंदर जो है ये फिटस, ये फिटस बनाएगा, ये बाद में जो है वो फिटल मेम्ब्रेन बनाएगी, मतलब अगर ये भ्रूण बनाएगा तो ये भ्रूणी कलाएं बनाएगी ट्रोफोब्लास्ट।
और आप स्टेम सेल्स किसके अंदर तलाश करेंगे? अगर स्टेम सेल्स देखेंगे तो वो मिलती है इसी के अंदर, इनर सेल मास के अंदर, यहीं पर मिलती है। ये स्ट्रक्चर बेटा ब्लास्टोसिस्ट का स्ट्रक्चर है। ब्लास्टोसिस्ट जब हम मदर के वॉर्म में बड़े आराम से जब इम्प्लांट होते हैं उस समय का हमारा खींच मेरा फोटो वो है बेटा ये। चलिए अगला क्वेश्चन जो है डिस्कस करते हैं मेरे बच्चों। और अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करें उसमें भी क्वेश्चन नंबर आता है 22। एलएच सर्ज कॉजेज, एलएच सर्ज उत्पन्न करता है। बेटा एलएच सर्ज जो है उससे क्या होता है भाई? एलएच सर्ज से एक तो ग्राफियन फोलिकल रप्चर होगा, है यहाँ पर, ये रहा रप्चर ऑफ ग्राफियन फोलिकल, ये होगा, और ग्राफियन फोलिकल ही फट जाएगा तो उसमें से सेकेंडरी oocyte निकल जाएगी, और सेकेंडरी oocyte को जो है क्या बोलते हैं आप, मनुष्य की ह्यूमन के केस में जो है सेकेंडरी oocyte की फॉर्म में ओवम, ओवम को ओवम बोल दो चाहे सेकेंडरी oocyte बोल दो। आपके एनसीईआरटी ने डायग्राम में भी लिखा हुआ है, थ्योरी में भी लिखा हुआ है कि जो सेकेंडरी जो oocyte होती है उसी सेकेंडरी oocyte को बार बार रिपीट कर रहा हूं, देखो मैं, सेकेंडरी जो oocyte जो होती है बेटा, इस सेकेंडरी oocyte को जो है वो ओवम, आप इसी को जो है ओवम कहते हो ह्यूमन के केस में। तो मनुष्य के, मनुष्य की मादा में अंडाणु का मतलब है सेकेंडरी oocyte। तो खैर ये दोनों हो जाएंगे बेटा, और दोनों हो जाएंगे तो कौन सा चला जाएगा, बोथ वन एंड टू, यह आंसर चला जाएगा, बोथ वन एंड टू, यह आंसर चला गया। तो ये लीजिए, ये सॉल्यूशन बना हमारा इस क्वेश्चन का, एलएच सर्ज का। अगला जो है बच्चों क्वेश्चन की हम डिस्कस, डिस्कशन करें, अगला क्वेश्चन है भाई 23, CDRI stand for Central Drug Research Institute Lucknow. बेटा सीडीआरआई लखनऊ आप जानते हो, उसने जो है कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स जो डेवलप की, आपको पता है सहेली, हम्म, तो सहेली जो है वो डेवलप करने वाला कौन है भाई, वो है CDRI Lucknow, Central Drug Research Institute. तो यहां पर बेटा जी, यहां पर जो है वो चला जाएगा, ये लीजिए CDRI Central Drug Research Institute, कौन सा है भाई सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये रहा सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये चला जाएगा सीडीआरआई। प्यारे बच्चों डिस्कस करते हैं अब अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है वो कौन सा है भाई, question number 24, select the correct anatomical sequence, सही संरचनात्मक क्रम का विकल्प चुनिए। बेटा ये जो है अगर हम बात करें वृषण की जब संरचना देखते हैं, टेस्टिस की जब स्ट्रक्चर हम देखते हैं, तो टेस्टिस की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट जो होती हैं वो होती है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। उसकी संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई होती है शुक्रजनक नलिकाएं। शुक्रजनक नलिकाएं जो है वो स्ट्रेट ट्यूब्यूल के थ्रू आती हैं और बनाती है एक नेटवर्क जिसे बोलते हैं रेटे टेस्टिस। तो उसके बाद सीक्वेंस में रेटे टेस्टिस आ जाएगा। रेटे टेस्टिस थिन ट्यूब्यूल्स, पतली पतली नलिकाओं के द्वारा बाहर आती हैं, जिसे बोलते हैं वासा एफरेंशिया। सीक्वेंस में वासा एफरेंशिया आ जाएगा।
वासा इफ्रेंशिया की बात करें तो वासा इफ्रेंशिया हाईली कोल्ड होंगी और हाईली कोल्ड होकर बनाएगी एपिडिडाइमिस, अधिवृषण। अधिवृषण जहां पर शुक्राणु थोड़ी देर के लिए आराम फरमाएंगे, स्टीरियोसिलेटेड एपिथेलियम मिलती है, उनमें टेलवेल डेवलप होगी, है ना। और फिर उसके बाद जो है अगर कैपेसिटेशन होगा, योग्यतार्जन, हालांकि हाईएस्ट जो योग्यतार्जन है कैपेसिटेशन वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट के अंदर होता है, मादा की जो है प्रजनन मार्ग में होता है। कैपेसिटेशन मतलब उनमें निषेचन की क्षमता का आ जाना, वो जो है, है ना, उनको जो है तेजी से जो है वो दौड़ने वाले बन जाए, तो वो सारी कहानियां जो है वो कैपेसिटेशन की बनती है, वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में। क्वेश्चन आ चुका है पहले बेटा, ध्यान रखिएगा। चलो बच्चों आगे हम बात करें कि फिर उससे अधिवृषण से एपिडाइमिस से क्या निकलता है, वास डिफरेंस। आप ये कहोगे सर थोड़ा सा स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर बना के हमें बता दो, तो क्यों नहीं बेटा, मोस्ट वेलकम. स्ट्रक्चर बना के बिल्कुल आपको बताएंगे ये कि भाई स्ट्रक्चर बना के कैसे जो है इसको समझा जा सकता है। अगर हम बात करें कि ये लीजिए बेटा, इसको पहले तो हम क्या करते हैं कि क्वेश्चन वो वाला ये लीजिए, और हम क्या करते हैं बेटा इसको, इसका जो है एक सेकेंड मेरे प्यारे बच्चों, ये मार्कर मैंने लिया। अगर हम बात करें कि बेटा ये इस तरह का क्या है कि ये टेस्टिस है। टेस्टिस में अगर हम बात करें बेटा कि ये टेस्टिकुलर लोब्यूल्स हैं। टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर क्या भरी हुई है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल रफली बना लेते हैं अपन इसको। बेटा ये क्या है, ये स्ट्रेट ट्यूब्यूल की तरफ इधर आएंगी और इधर एक नेटवर्क बनाएंगी जिसे बोलते हैं रेटे टेस्टिस। ये रेटे टेस्टिस है। रेटे टेस्टिस थिन ट्यूब्यूल्स के थ्रू जो है वो बाहर आती है, वासा एफरेंशिया बोलते हैं इनको। वासा एफरेंशिया हाईली कोल्ड होती है और हाईली कोल्ड होकर बनाती है एपिडिडाइमिस, और एपिडिडाइमिस से लास्ट ट्यूब निकलती है जिसे बोलते हैं वास डिफरेंस। हिंदी में मैं बताऊं तो शुक्रजनक नलिकाएं, फिर शुक्रजनक नलिकाओं के बाद जो है ये क्या है बेटा, रेटे टेस्टिस, ये वासा एफरेंशिया, ये अधिवृषण, अधिवृषण जहां पर स्पर्म थोड़ी देर रुकेंगे, आराम फरमाएंगे, और फिर उसके बाद वास डिफरेंस। तो इसमें जो ऑप्शन चला जाएगा देखो बेटा, seminiferous tubule, rete testis, vasa efferentia, epididymis, vas deferens, शुक्रजनक नलिकाएं, रेटे टेस्टिस, वासा एफरेंशिया, अधिवृषण एंड वास डिफरेंस, ये आंसर चला जाएगा। ये स्ट्रक्चर में निकल के आ जाता है बेटा। चलिए अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करें बच्चों, और अगला क्वेश्चन अगर हम डिस्कस करें तो अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन है question number 25। The enlarged end of penis is known as, शीशन का अग्र फूला हुआ सिरा कहलाता है। भाई शीशन का जो अग्र फूला हुआ जो सिरा है, उस सिरे को अगर हम बात करें तो वो जो सिरा है उसको ग्लांस बोलते हैं आप। अगर हम ये कहें कि भाई ये जो है अग्र जो सिला सिरा जो फूला हुआ है, इस सिरे फूले हुए सिरे को आप क्या बोलते हैं, आप इसको ग्लांस बोलते हैं। तो ये कहानी है बेटा। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन हमारा जो बनता है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 जो बनता है हाँ, थोड़ा सा जो है आप कहोगे सर इसमें कैलकुलेशन है, हाँ क्या कैलकुलेशन है आपके? कैलकुलेटिव क्वेश्चन की बात करें तो कैलकुलेटिव क्वेश्चन आपके बस प्लस माइनस करने होते हैं, इस तरह की चीजें आती है कैलकुलेशन की, कोई ज्यादा तो बेटा आप लोगों के आता नहीं है, वो तो फिजिक्स में आएगा आपके, यहाँ तो बायोलॉजी में तो आपको प्लस माइनस करना और ऐसे छोटी मोटी कैलकुलेशन आती है। बेटा हम ये कहेंगे कि एन एडल्ट टेस्टिस, एक जो है अगर हम बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं भाई, हम एडल्ट जो है वो टेस्टिस की बात कर रहे हैं, उसमें कितने कंपार्ट कंपार्टमेंट जो है वो मिलते हैं जिनको आप टेस्टिकुलर लोब्यूल बोलते हो। एक वयस्क के वृषणों में कक्ष पाए जाते हैं जिन्हें वृषणीय पिंडक कहते हैं। ये वृषणीय पिंडक कितने होते हैं? तो एक वृषण के अंदर तो आपको पता है 250, लेकिन यहाँ एक वृषण का नहीं पूछा गया मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ दोनों वृषण का पूछा गया है। ये वृषणों में है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है अगर हम कहें कि यहाँ पर दोनों जो है टेस्टिस के लिए पूछा गया है, अगर यहाँ पर आई होता तो हम ये कहते हैं एक टेस्टिस के लिए, यहाँ पर ई है मतलब दोनों टेस्टिस के लिए पूछा गया है, तो 500 चला जाएगा। अगर एक के अंदर 250 है तो दोनों में जो है वो कितने हो जाएंगे, दोनों में जो है टेस्टिकुलर लोब्यूल जो है वो हो जाएंगे बेटा कितने, 500। अच्छा, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स में क्या भरी होती है, Seminiferous tubule. Seminiferous tubule each testicular lobule में कितनी होती है, 1 2 3, जानते हो आप लोग। चलो बेटा अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करें। अगला क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है क्वेश्चन नंबर है 27। Seminal plasma is rich in which sugar? Seminal plasma में कौन सी शर्करा प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? भाई वही शुगर पाई जाएगी जो शुक्राणु को तेज दौड़ाएगी, और तेज कौन दौड़ाएगी, फ्रक्टोज जो है। तो इतने पिछले जो है वो सॉल्यूशंस में भी हमने देख लिया कि फ्रक्टोज जो है ये काम करती है। तो फ्रक्टोज अगर ये काम करती है तो ये लीजिए बेटा हमने यहाँ पर जो है ये लीजिए इसका आंसर जो हो जाता है ये हो जाता है फ्रक्टोज। अगला ले लेते हैं बच्चों question, question number 28। Each testicular lobules contain seminiferous tubules. प्रत्येक वृषणीय पिंड में शुक्रजनक नलिकाएं होती हैं। भाई कितनी होती हैं? तो वो होती हैं 1 से 3, 1 2 3। पता है हमें कि भाई ये जो होती हैं ये कितनी होती हैं, ये होती हैं बेटा जी 1 से 3। तो लीजिए 1 2 3, ये थोड़ा सा आगे बढ़ गया हमारा, ये लीजिए हम जो है आगे पीछे हो गया बेटा जी, ये लीजिए 1 से 3। तो यहां पर इसमें आंसर जो चला जाएगा वो चला जाएगा, क्या चला जाएगा भाई, यहां पर आंसर चला जाएगा 1 2 3, 1 से 3। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, उसको डिस्कस करते हैं अगली स्लाइड के अंदर।
प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है seminiferous tubules contain cells for providing nutrition to sperm cells. शुक्रजनक नलिकाओं में कौन कोशिकाएं, कौन सी कोशिकाएं जो शुक्राणु कोशिकाओं को प्रधान, पोषण प्रदान करती हैं? बेटा पोषण प्रदान करने के लिए तो कौन सी कोशिकाएं, पोषण प्रदान करने के लिए अगर हम बात करें तो सर्टोली कोशिकाएं, जो सर्टोली कोशिकाएं, इन सर्टोली कोशिकाओं को जो है आप क्या बोलते हैं? सर्टोली कोशिकाओं को आप नर्स सेल्स भी बोलते हैं, है ना बेटा। तो ये जो नर्स सेल्स होती हैं, अगर हम बात करें भाई कौन सी सेल्स, नर्स सेल्स, तो ये लीजिए सर्टोली सेल्स कहो चाहे नर्स सेल्स कहो, ये क्या करती हैं, ये जो है शुक्राणु को, अगर हम बात करें कि शुक्राणु को जो है वो पोषण प्रदान करने का कार्य करती है। शुक्राणु इनमें पोषण प्राप्ति के लिए धसे हुए पाए जाते हैं ऐसे बेटा। तो सर्टोली कोशिकाएं यहाँ पर जो है आंसर चला जाएगा। भाई लेडी कोशिकाएं तो क्या करती हैं, लेडी कोशिकाएं तो एंड्रोजन का सिक्रीशन करती हैं। हम ये कहेंगे लेडी कोशिकाओं को इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हैं आप, है ना बेटा। तो इस तरह से जर्म सेल्स, जर्म सेल्स तो पूरे जो है वो सारी की सारी जैसे पीजीसी है वो सारे गैमेट्स बनाने का काम। तो बेटा हम कहेंगे सर्टोली कोशिकाएं ये नर्स सेल्स हैं, न्यूट्रिशन देने का काम करती हैं, नरिशमेंट देने का काम करती हैं, स्पर्म को, शुक्राणु को पोषण देने का काम करती है। जब यहां से शुक्राणु हटेंगे, जब यहां से शुक्राणु जो है हटेंगे तो उसे स्पर्मिएशन कहा जाएगा कि शुक्राणु इससे पोषण प्राप्ति के बाद हट जाएंगे तो स्पर्मिएशन कहेंगे। देखेंगे बेटा आगे, डियर स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं बेटा। हम ये कहेंगे the cells which secrete androgen are, वो कोशिकाएं जो एंड्रोजन स्रावित करती हैं। बेटा एंड्रोजन जो स्रावित करती हैं वो स्रावित करती हैं इंटरस्टिशियल सेल्स। इंटरस्टिशियल सेल्स जिनको लेडिग सेल्स भी कहते हैं, हम, हम देख चुके हैं। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच में जो स्पेस है इंटरस्टिशियल स्पेस, और यहाँ जो कोशिकाएं मिलती हैं उन्हें आप लेडिग सेल्स भी बोलते हैं, इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हैं, और ये सिक्रेट करती है एंड्रोजन। एंड्रोजन हम ये कहेंगे कि एंड्रोजन जो होता है मेल हार्मोन, एंड्रोजन जाता है अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। कैसे जाता है? Higher concentration to lower concentration जो है ये जाता है, और यहां पर इसका इंतजार कर रही है कौन? एबीपी, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन। और एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन एंड्रोजन को बाइंड कर लेगी यहां पर ल्यूमेन ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर। एमबीपी का सिक्रीशन करता है कौन? ये करती है सर्टोली सेल्स। कौन कहता है सर्टोली सेल को कि भाई तुम एबीपी का सिक्रीशन करो? वो एफएसएच इसको स्टिमुलेट करता है। तो ये एबीपी सिक्रेट करेगी जो एंड्रोजन को बाइंड कर लेगी, और एंड्रोजन बाइंड होने से जो प्रोसेस है स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस आप बोलते हो formation of sperm from spermatid, वो प्रोसेस बढ़ेगा। तो ये कहानी बनेगी बेटा। खैर यहां तो सीधा सीधा जाता है कि वो कोशिकाएं जो एंड्रोजन स्रावित करती हैं, तो एंड्रोजन स्रावित कर रही है कौन? अंतराली कोशिकाएं, अंतराली कोशिकाएं, इंटरस्टिशियल सेल्स। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31।
Question number 31, which one of the following is not a male sex accessory gland? बेटा निम्न में से कौन सी एक नर सहायक जनन ग्रंथि नहीं है? बेटा नर सहायक जनन ग्रंथि की हम बात करें तो सेमिनल जो वेसिकल की बात करें तो सेमिनल वेसिकल तो भाई जो है सहायक, ये सेमिनल वेसिकल की बात करें तो सहायक जनन ग्रंथि है। प्रोस्टेट की बात करें तो ये भी सहायक जनन ग्रंथि है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड की बात करें तो ये भी सहायक जनन ग्रंथि है, है ना। ये सब जो है एसेसरी जो है रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स हैं। बट एपिडिडाइमिस की बात करें तो बेटा एपिडिडाइमिस अधिवृषण जो होता है ये जो है एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड नहीं है। तो ये कहानी है इस क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं बेटा, अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है? अगला क्वेश्चन है 32, फाइंड द फॉल्स स्टेटमेंट। गलत जो है कथन चुनिए, गलत कथन इसमें से चुन लेते हैं हम। A pair of seminal vesicle is present in human males. मनुष्य के नर में एक जोड़ी शुक्राशय उपस्थित होते हैं। हाँ भी बिल्कुल होते हैं। ए पेयर ऑफ प्रोस्टेट, ना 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 ना, पेयर नहीं, प्रोस्टेट जो होता है ना बेटा, ये थोड़ा आगे पीछे हो गया। ये अगर हम बात करें प्रोस्टेट जो होता है ना बेटा, ये ये लीजिए मार्कर ले लेता हूं मैं। प्रोस्टेट जो होती है ना बेटा, ये सिंगल ही होती है, पेयर नहीं होती है। तो ये जो है बेटा यहाँ पर फॉल्स जो है हमें ढूंढना था, फॉल्स हमने ढूंढ लिया यहाँ पे कि मनुष्य में एक जोड़ी नहीं, प्रोस्टेट जो होती है वो सिंगल होती है। बाकी तो फिर आप देख ही लोगे। ग्लांस पेनिस जो है वो लूज फोल्ड से कवर्ड कवर्ड होता है, फॉर स्किन बोलते हैं उसको, ठीक है। फेलोपियन ट्यूब जो है 10 से 12 सेंटीमीटर लॉन्ग लॉन्ग ट्यूब होती है, ये भी जो है ठीक है। तो बेटा सारे के सारे सही जो है, ये सारे के सारे जो है स्टेटमेंट जो है वो सही है। हमें गलत स्टेटमेंट ढूंढना है, गलत स्टेटमेंट वो आएगा सेकंड, वो आ जाएगा सेकंड। ये लीजिए ये कहानी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा जी। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? Finger like projection of infundibulum are. ये मैंने बताया था, ये क्या नजर आना चाहिए आपको, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ये क्या है, फेलोपियन ट्यूब। फेलोपियन ट्यूब का ये यहां पर अगर हम बात करें कि यहां पर आगे जो इन्फंडिबुलम के आगे जो है यहाँ पर ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ये क्या होती है, फिम्ब्री। तो बेटा ये फिम्ब्री के बारे में आपसे पूछ रहा है, finger like projection of infundibulum known as, क्या बोला जाता है उन्हें? तो आप कहना अरे इतना सा नहीं जानते हो, उनको फिम्ब्री बोला जाता है। क्या कहोगे, अरे इतना सा नहीं जानते हो, क्या बोला जाता है, फिम्ब्री जो है वो बोला जाता है। तो ये लीजिए बेटा फिम्ब्री आंसर चला जाएगा यहाँ पे। प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है, गर्भाशय का मध्य स्तर जिस मोटी पेशीय परत द्वारा निर्मित होता है वह होती है। बेटा अब मध्य जो स्तर होता है, देखो गर्भाशय में अगर हम गर्भाशय की बात कर रहे हैं बेटा, तो गर्भाशय के अंदर क्या होता है कि गर्भाशय के अंदर तीन लेयर होती हैं। तीन लेयर होती हैं तो सबसे बाहर वाली जो है, सब मिडल वाली और सबसे अंदर वाली, ये सभी जगह बनाओगे, मैं एक ही जगह बना देता हूं। इसको पेरीमेट्रियम, इसको मायोमेट्रियम और इसको बोलते हो एंडोमेट्रियम। बेटा मध्य वाली पूछी गई है इसमें, और मिडिल लेयर अगर पूछी गई है तो मिडिल लेयर जो होती है इसको बोलते हैं मायोमेट्रियम। मायोमेट्रियम अगर बोलते हैं तो मायोमेट्रियम क्यों बोलते हैं भाई? ये मायोमेट्रियम इसलिए बोलते हैं muscles, myo, myo means muscles, myo means होता है बेटा जी, मायो मीन्स मसल्स, मसल्स की बनी होती है। और मसल्स की अगर बनी होती है तो कौन सी मसल्स? ऐसी मसल्स जो कहना नहीं माने। क्यों? अगर ये कहना मानती तो यहीं पे जो है मदर जो है बच्चे को, ओ मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने, पर ऐसे बात नहीं मानती नहीं बच्चों। हम ये कहेंगे बात नहीं मानती तो कौन सी जो है इनवॉल्यूंटरी मसल्स होती हैं, और इनवॉल्यूंटरी मसल्स होती हैं स्मूथ मसल्स होंगी बेटा, चिकनी पेशियां, चिकनी पेशियां कभी बात नहीं मानती है, स्मूथ मसल्स। तो ये जो है बेटा कहानी है यहाँ पर, तो इसमें चला जाएगा स्मूथ मसल्स, इनवॉल्यूंटरी मसल्स। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन हमारा है जो है 35, क्वेश्चन नंबर 35 की अगर हम बात करें तो 35 में क्या कहानी बनेगी भाई? Which layer of uterus undergoes cyclic changes during menstrual cycle? गर्भाशय की कौन सी परत में मासिक चक्र के दौरान चक्रीय परिवर्तन होते हैं? मतलब बार बार मोटी होती है, पतली होती है, मोटी होती है, पतली होती है। तो बेटा अभी हमने देखा था कि भाई ये यूटरस और यूटरस की जो इनरमोस्ट जो लेयर होती है बेटा, उस इनरमोस्ट लेयर को जो है आप क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम, उसको बोलते हैं एंडोमेट्रियम। बेटा जी ये जो एंडोमेट्रियम जिसको बोलते हो ना आप, ये एंडोमेट्रियम जो होती है ना, ये एंडोमेट्रियम जब ये क्या बार बार पूछता हूं मैं, तो ये क्या नजर आता है आपको? फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ओवरी में क्या होता है? ओवरी में ओवा बनता है। और हम ये कहेंगे अगर ओवरी में ओवा बनेगा, हर महीने ओवा बनेगा मेंस्ट्रुअल साइकिल के अंदर, तो यहां पर अगर हम बात करें, यहाँ यूटरस का जो एंडोमेट्रियम वो क्या होता है? थिक होता है, मोटा होता है, कि अगर ओवा आएगा, अगर वो फर्टिलाइज होके आ गया तो उसको इम्प्लांट होना है, तो थिक होगा वहां पे। हालांकि जीवन में जो फर्टिलाइजेशन होता है, जो स्पर्म आता है मेल पार्टनर से, वो जीवन में फर्टिलाइजेशन कितना, हम दो हमारे दो, हम दो हमारा एक, है ना। पढ़ते हो आप रिप्रोडक्टिव हेल्थ में, रिप्रोडक्टिव हेल्थ में क्या पढ़ते हो? पहले स्लोगन था हम दो हमारे दो, है ना, फैमिली प्लानिंग वाला। बाद में जो है आरसीएस ने कर दिया, reproduction and child health care programme ने उसको जो है कर दिया हम दो हमारा एक। तो जीवन में एक या दो बार ही प्रेगनेंसी आती है। ज्यादातर तो क्या होता है कि ये जो ओवा बना है, ये ओवा, ये भी मेंस्ट्रुअल साइकिल में जो है, मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो मेंस्ट्रुअल फेज होती है उसमें बाहर रप्चर ओवा बाहर, और जो एंडोमेट्रियम की लेयर्स भी बाहर, फिर ओवा बनेगा अगले महीने, फिर एंडोमेट्रियम की लेयर मोटी होगी। तो हर महीने एंडोमेट्रियम की लेयर बेटा मोटी पतली होती चली जाएगी मेरे प्यारे बच्चों। पढ़ते हैं क्लास में बड़े इंटरेस्टिंग तरीके से, हम पता है आपको। तो बेटा हम ये कहेंगे कि आ, जो साइक्लिक चेंजेज होते हैं वो किसमें होते हैं? एंडोमेट्रियम के अंदर। कहां है भाई एंडोमेट्रियम? ये रहा एंडोमेट्रियम, तो ये लीजिए, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं बेटा जी, और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा, 36। क्वेश्चन नंबर 36 की अगर हम बात करें तो ये जो है क्लाइटोरिस कहां पर होता है भाई? क्लाइटोरिस जो होता है बेटा, अगर हम बात करें लेबिया जो माइनोरा होता क्या है, वल्वा की अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो वल्वा के अंदर, भग के अंदर, भग की संरचना देखोगे तो वल्वा के अंदर जो है स्किन के जो मोटे फोल्ड होते हैं उनको तो बोलते हैं लेबिया मेजोरा। ये तो लेबिया मेजोरा है, ये तो लेबिया मेजोरा है। और हम ये कहेंगे पतले फोल्ड होते हैं, इनको बोलते हैं, पतले जो फोल्ड होते हैं इनको बोलते हैं आप लेबिया माइनोरा। तो ये लेबिया माइनोरा है। और यहाँ पर ऊपर यहाँ पर जो है ये बटन लाइक जो है स्ट्रक्चर या फिर फिंगर लाइक स्ट्रक्चर जो होता है ये होता है क्या, ये होता है क्लाइटोरिस। तो क्लाइटोरिस की अगर हम बात करें तो ये क्लाइटोरिस है बेटा। तो कहां पर है भाई? जहां लेबिया माइनोरा जुड़ रहे हैं ऊपर, वहां पर क्लाइटोरिस है, तो लेबिया माइनोरा चला जाएगा इसमें, है ना बेटा। उसके जंक्शन पे, लेबिया माइनोरा के जंक्शन पे यहाँ पे क्लाइटोरिस। तो रफली हमने देख लिया बेटा, ये इसका जो आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा, लेबिया माइनोरा, ये चला जाएगा बेटा। अगला हम देख लेते हैं बेटा, अगली क्या कहानी है प्यारे बच्चों। हम बात करते हैं अब किसकी, क्वेश्चन नंबर 37 की बात करें। The terminal structure of the mammary gland through which milk is sucked out in uh, is known as. स्तन ग्रंथियों की अंतस्थ संरचनाएं, क्या हो गया, आगे खिसक गया, कोई बात नहीं, पीछे चला गया, कोई बात नहीं, इसको कर लेते हैं बेटा, येलो वापस आ गया। स्तन ग्रंथियों की अंतस्थ संरचनाएं जिसके द्वारा दुग्ध चूषण होता है कहलाती हैं। भाई बच्चा जो है एक नन्ना सा प्यारा सा बच्चा, माँ जो होती है, माँ को जीवन में बहुत कष्ट सहने पड़ते हैं बेटा। माता पिता जो होते हैं ना, माता पिता ही असली जो हैं भगवान है इस दुनिया में। माँ 9 महीने बच्चे को पेट में रखती है, फिर उसके बाद जो है जो है माँ का अमृत दुग्ध जो है वो बच्चे को प्राप्त होता है। और बच्चा ये जो दुग्ध जो प्राप्त करता है, ये अगर हम बात करें कि जिस नलिका के द्वारा फाइनली ये बाहर आ रहा है, उस नलिका को हम क्या बोल रहे हैं भाई, उस नलिका को फाइनली अगर ये बाहर आता है तो उसे आप लैक्टिफेरस डक्ट बोलते हैं बेटा, लैक्टिफेरस डक्ट। तो स्तन ग्रंथियों की अंतঃ संरचना है जिसके द्वारा दुग्ध जो है वो सक करता है एक बच्चा, तो वो जो है लैक्टिफेरस डक्ट है मेरे प्यारे बेटो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन हम ले तो क्वेश्चन नंबर 38, ये लीजिए 38। स्पर्मियोजेनेसिस, बड़ी आसान कहानी है बेटा। स्पर्मियोजेनेसिस की अगर हम बात करें तो स्पर्मियोजेनेसिस की क्या कहानी है भाई, मार्कर ये आ गया मार्कर।
बच्चों स्पर्मियोजेनेसिस की कहानी यह है कि नॉन मोटाइल स्फेरिकल जो है स्पर्मेटिड जो सेल होती है, वो स्पर्मेटिड जो सेल है वो स्पर्मेटिड सेल मोटाइल जो है स्पर्म के अंदर, वो अगर हम बात करें कि स्पर्म के अंदर जो है वो स्पर्म के अंदर जो है वो चेंज हो जाती है, और स्पर्म के अंदर अगर चेंज हो जाती है तो हम ये कहते हैं इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं कि स्पर्मेटिड से स्पर्म का बनना, स्पर्मेटिड से किसका बनना, स्पर्म का बनना। क्या बोलेंगे इसे? इसे बोलेंगे स्पर्मियोजेनेसिस। तो स्पर्मियोजेनेसिस क्या होता है? Formation of sperm from spermatid, कि स्पर्मेटिड का ट्रांसफॉर्म होना किसमें, स्पर्म में। आप ये कहोगे सर स्पर्मेटिड का बनना पीजीसी से या स्पर्मेटोगोनिया से? अगर स्पर्मेटोगोनिया आपने ले ली या पीजीसी ले ली और वहां से आपने स्पर्म बनाया तो उसे तो जो है स्पर्मेटोसाइटोसिस बोल दोगे, फिर उसे स्पर्मेटोसाइटोसिस बोल दोगे। तो खैर, और पूरे कंप्लीट प्रोसेस को स्पर्मेटोजेनेसिस बोल दोगे। तो स्पर्मेटो जो जेनेसिस है, शुक्र जनन है, उसके दो भागों में बांटते हैं हम। पहला स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटिड का बनना स्पर्मेटोसाइटोसिस, और स्पर्मेटिड से स्पर्म का बनना स्पर्मियोजेनेसिस। तो स्पर्मियोजेनेसिस का पूछा गया है बेटा यहाँ पे, और स्पर्मेट इसको पूछा गया है तो ये लीजिए कि स्पर्मेटिड जो है शुक्राणु पूर्वी शुक्राणु में परिवर्तित होता है। ये लीजिए transformation of spermatid into spermatozoa. Spermatozoa means sperm, spermatozoa sperm को बोलते हैं बेटा। तो आंसर फोर चला जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, और क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन जो आया है इसका सॉल्यूशन जो है वो क्या है? After spermiogenesis the sperm head is embedded in the cells. भाई स्पर्मियोजेनेसिस हो गया, मतलब स्पर्मियोजेनेसिस में स्पर्म तो बन गया। अब स्पर्म तो बन गया और स्पर्म को क्या करना है कि स्पर्म को जो है वो स्पर्म को नरिशमेंट लेना, न्यूट्रिशन लेना है। तो न्यूट्रिशन लेने के लिए किसमें एम्बेडेड होगा? सर्टोली सेल्स के अंदर। जो सर्टोली सेल्स होती हैं, जो नर्व सेल्स होती हैं, उसके अंदर एम्बेडेड हो जाएगा, और ये जो है इन सेल्स के अंदर एम्बेडेड हो जाएगा तो नरिशमेंट लेता रहेगा यहाँ पे। तो देख लो आप जो है सर्टोली सेल्स जो है, अगर हम बात करें कि सर्टोली सेल्स कहाँ पर दे रखा है, ये रही Sertoli cells, nurse cells, Sertoli cells से जो है वो उससे एम्बेडेड होकर और नरिशमेंट जो है वो लेगा बेटा ये आसानी से, ये कहानी बनेगी। बाकी लेडिग सेल और अंतराली सेल को अगर आप कहोगे तो ये तो एंड्रोजन सिक्रीशन का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और अगला जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आएगा फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो है वो क्या कह रहा है आपसे? Luteinizing hormone LH act on cells and stimulates सिंथेसिस, एक सेकंड बेटा जी, ये लीजिए, stimulate synthesis and secretion of luteinizing hormone LH dash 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 कोशिकाओं पर कार्य करता है तथा डैश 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 का निर्माण और स्राव को प्रेरित करता है। भाई हमें पता है कि ये रहा एलएच, इसको एलएच को कहते हैं कि एलएच कहाँ हो, ये एलएच कहता है मैं यहाँ हूं, मैं यहाँ हूं, ये लीजिए मैं पिट्यूटरी ग्लैंड से आया हूं। हमने कहा अच्छा पिट्यूटरी ग्लैंड से आया हो, क्या करने जा रहे हो? कि मैं जो है लेडिग, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच में लेडिग नाम की कोशिकाएं हैं, इंटरस्टिशियल नाम की कोशिकाएं हैं, इनको मैं स्टिमुलेट करने जा रहा हूं। हमने कहा अच्छा उससे क्या होगा कि उससे एंड्रोजन का सिक्रीशन होगा। तो ये लीजिए बच्चों, अगर हम बात करें कि इंटरस्टिशियल सेल्स को, लेडिग सेल्स को स्टिमुलेट करता है और क्या सिक्रेट कराता है, एंड्रोजन। ये लीजिए एंड्रोजन इस ऑप्शन में है, इसलिए यही ऑप्शन सही जाएगा बेटा, यही ऑप्शन सही जाएगा। आपने भी ऐसे ही किया है, बहुत प्यारे बच्चे हो, बहुत शानदार तरीके से करते हो आप पेपर, मुझे पता है। अगला ले लेते हैं बेटा, और अगला अगर हम लेते हैं तो वही अगला क्या कह रहा है, 41 ले लेते हैं। The function of FSH in male is, नर में एफएसएच का क्या कार्य होता है? भाई नर के अंदर एफएसएच का जो कार्य होता है ना बेटा, वो एफएसएच का ये कार्य होता है कि ये एफएसएच कहां से आया, जैसे एलएच आया वैसे एफएसएच आया, एफएसएच भी पिट्यूटरी से आया, एंटीरियर पिट्यूटरी से आया। एफएसएच आया तो एफएसएच ने क्या किया, एफएसएच ने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के, के अंदर जो है, हम ली-, हम ये कहें कि सेमिनिफेरस जो ट्यूब्यूल है उसके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के आउटर लेयर को तो बोलते हैं ट्यूनिका प्रोप्रिया, ओप्रिया नहीं propria, tunica propria is made up of WFCT, और इनर लेयर को हम बोलते हैं जर्मिनल एपिथेलियम। और जो जर्मिनल एपिथेलियम है उसमें कुछ तो बड़ी सेल्स होती हैं जिनको सर्टोली सेल्स बोलते हो, कुछ छोटी सेल्स होती हैं जिनको प्राइमोडियल जर्म सेल बोलते हो, जो डिवाइड होकर स्पर्म बनाती है, और सर्टोली सेल स्पर्म को नरिशमेंट देती है। बेटा हम ये कहेंगे एफएसएच का क्या काम है, एफएसएच का काम है इन सर्टोली सेल्स को स्टिमुलेट करना। और सर्टोली सेल्स अगर स्टिमुलेट होगी तो क्या होगा देख लेते हैं। इसको मैं फिर से बेटा इसको थोड़ा सा जो है ना इसको इरेज करके और मैं क्या करता हूं कि फिर से जो है बना लेता हूं। ये लीजिए, अगर हम बात करें कि ये लीजिए, ये जो है सर्टोली जो है वो सेल्स हैं, और ये जो सर्टोली अगर सेल्स हैं तो इनको एफएसएच ने क्या किया, स्टिमुलेट किया। एफएसएच ने जब इनको स्टिमुलेट किया, रफली लिख रहा हूं बेटा जी मैं यहाँ पे, बढ़ती है हमारी कहानी आगे। सर्टोली सेल्स को जो है स्टिमुलेट किया तो इन्होंने सिक्रेट किया एफबीपी। एफबीपी को बोलते हैं एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन, या फिर सम फैक्टर भी कह सकते हो आप, कह सकते हो सम फैक्टर, कोई बात नहीं, सम फैक्टर कह दो, अच्छी बात है, बिल्कुल एनसीईआरटी का हो जाएगा लाइन।
अब ये जो सम फैक्टर है एबीपी, ये क्या करती हैं कि ये एंड्रोजन को बाइंड करती है। आपको पता है किसको बाइंड करती है? एंड्रोजन को। एंड्रोजन कहां से सिक्रीट होता है भाई? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के बीच में जो है ये इंटरस्टिशियल सेल्स है, लेडिक सेल्स हैं, ये सिक्रीट करती है एंड्रोजन। और एंड्रोजन जो है डिफ्यूजन से चला जाता है अंदर। डिफ्यूजन से जैसे ही अंदर जाता है तो अंदर कौन है? एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन। क्या कहेगी? आ जाओ, मुझे तो तुम्हारा ही इंतजार था। हम्म, क्या कहेगी? आ जाओ, मुझे तुम्हारा ही इंतजार था। तो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन एंड्रोजन को यहां पर बाइंड कर लेगी और उससे क्या होगा? उससे स्पर्मियोजेनेसिस जो प्रोसेस होता है, स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस वो बढ़ जाता है। वो स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस जो है वो बढ़ जाता है। तो हम ये कहते हैं, ये एनसीईआरटी की सीधी सीधी लाइन है कि एफएसएच स्टिमुलेट करेगा सर्टोली सेल को, सर्टोली सेल, फिर से रिपीट कर रहा हूं बेटा, ध्यान दीजिएगा, एफएसएच सर्टोली सेल्स को जो है वो स्टिमुलेट करेगा और सर्टोली सेल्स जो है वो सम फैक्टर बनाएगी और सम फैक्टर जो होता है वो बनने से जो है स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस जो प्रोसेस है वो स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस बढ़ेगा। Spermiogenesis means spermatid converted transform हो जाते हैं किसमें? स्पर्म के अंदर, ये प्रोसेस बढ़ेगा। तो देख लो ये ऑप्शन बेटा, अगर हम बात करें ये ऑप्शन भाई कहां पर है, ये जो ऑप्शन है बेटा अगर हम बात करें, ये लीजिए एक्ट ऑन सर्टोली सेल्स, ठीक है, and stimulate secretion of factor responsible for spermiogenesis. अब यहां पर कुछ बच्चों को डाउट आ सकता है, भाई डाउट कौन सा आ सकता है कि सर सर्टोली सेल पे तो यहां पे भी काम कर रही है और फैक्टर जो है वो भी सिक्रेट करा रही है और स्पर्मेटोजेनेसिस जो है वो क्यों नहीं आया, स्पर्मियोजेनेसिस क्यों आया है? क्योंकि बेटा आएगा वही जो एनसीईआरटी संजीवनी कहेगी, आएगा वही जो संजीवनी कहेगी। यहां पर स्पर्मेटोजेनेसिस है, अगर ये ऑप्शन जो है नहीं आता है तब ये कर सकते थे आप, इसको फिर कर सकते थे भले ही, बट स्पर्मियोजेनेसिस आ गया, लाइन टू लाइन एनसीईआरटी आ गई, तो ये ऑप्शन सबसे करेक्ट है बेटा, यहाँ पे सबसे करेक्ट ऑप्शन ये, ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट। अगर आप जो है बात मानेंगे तो किसकी, अगर आपको एंट्रेंस में सीधा सेलेक्ट होकर जो है वो निकल जाना है तो बात मानेंगे आप संजीवनी की, एनसीईआरटी की बात मानेंगे, ठीक है ना। फिर जो है अगर हम बात करें, फिर आप एनसीईआरटी की एक एक लाइन की जो है एक एक लाइन बढ़िया से अच्छे से कर लेंगे तो उसके बाद ही सारी किस्से कहानियां हैं, फिर सारे उस पर कितनी बड़ी बिल्डिंग बनाओ भले आप। तो बेटा ये मैंने इसीलिए कि आपकी प्रैक्टिस परफेक्ट है कि नहीं चेक करता हूं एक बार, और मैंने चेक कर लिया है कि अगर स्पर्मियोजेनेसिस आपने ध्यान रखा है तो आपका बहुत अच्छा ये क्वेश्चन हो गया है मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं और अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। प्यारे बच्चों, हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की। The middle piece of sperm contain organelles like, शुक्राणु के मध्य भाग में किस प्रकार की कोशिका अंगक उपस्थित होते हैं? बेटा मध्य भाग की बात होती है और मध्य भाग को आप एनर्जी चैम्बर भी बोलते हो। शुक्राणु के मध्य भाग को आप एनर्जी चैम्बर भी बोलते हो और एनर्जी चैम्बर क्यों बोलते हो? क्योंकि वहां पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होते हैं बेटा। माइटोकॉन्ड्रिया में आपको पता है ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन होता है, एटीपी फॉर्मेशन होता है और इसीलिए आप उनको पावर हाउस ऑफ सेल भी बोलते हो, आपको पता है। और मिडिल पीस में प्रेजेंट होता है ये स्पर्म के मिडिल पीस में, इसलिए उसको एनर्जी चैम्बर भी बोलते हैं। स्पर्म के मूवमेंट के लिए जो एनर्जी मिलेगी वो यहीं से मिलेगी बेटा। तो आसान जो है नहीं से आपने कर दिया होगा क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की हम बात करें बेटा कि अगला क्वेश्चन कौन सा है, 43। 43 जो क्वेश्चन है बेटा उसके अंदर जो पूछा गया आपसे वो पूछा गया है ऊजेनेसिस इनिशिएट आफ्टर 8, अंडजनन प्रारंभ होता है। तो अंडजनन बेटा जो होता है ना, अंडजनन की कहानी जो है वो स्टार्ट हो जाती है जब एक फीमेल एम्ब्रियो मदर के वॉर्म के अंदर डेवलप हो रहा है। जब एक माँ के अंदर एक छोटी नन्ही सी परी एक बच्ची जो है डेवलप हो रही है, तभी जो है उस बच्ची के ओवरी के अंदर जो है ओगोनिया बन जाती है, मतलब हम ये कहेंगे कि ऊजेनेसिस वहीं से शुरू हो जाता है। तो बेटा ये कहानी शुरू हो जाती है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट से कि एक नन्ही सी बच्ची, छोटी सी बच्ची जो है माँ के गर्भ के अंदर जो है वो बन रही है, तभी उसमें अंडजनन प्रारंभ हो गया है। हाँ ये जरूर है कि फिर जो है जब आ, वो ऊजेनेसिस जो है आपको पता है कि ऊजेनेसिस जो है वो अरेस्ट हो जाएगा और फिर वो जो है ऊजेनेसिस जब जन्म होगा, जन्म के बाद जो है ऊजेनेसिस जो है अंडजनन जो है रुक जाएगा, अंडजनन जो है वो रुक जाएगा, मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेस फर्स्ट पे जो है रुक जाएगा। फिर यौवन काल आता है, प्यूबर्टी आती है, उसके बाद वो आगे बढ़ता है, तो वो आप जानते हैं। बट यहां पर आ गया बेटा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें बच्चों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन भाई क्या कह रहा है हमारा, अगला क्वेश्चन हमारा जो है बेटा जी वो क्वेश्चन है the tertiary follicle in ovary is characterized by the presence of. तृतीयक फॉलिकल को आप कैसे पहचानोगे भाई? एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर प्राइमरी फॉलिकल को आपको पहचानना है तो बाहर फॉलिकुलर सेल्स इकट्ठी हो जाएंगी, सेकेंडरी फॉलिकल को पहचानना है तो बाहर थीका लेयर्स बन जाएगी, जिसमें से थीका इंटरना जो है वो क्या सिक्रेट करती है, एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करती है, फीमेल हार्मोन। और टर्शी बन जाएगी तो उसमें एंट्रम, उसमें एक कैविटी बन जाएगी, जिस कैविटी को आप एंट्रम बोलते हैं, तो एंट्रम बन गई मतलब टर्शी फॉलिकल है। और टर्शी फॉलिकल फिर mature tertiary follicle Graafian follicle में कन्वर्ट हो जाएगी, तब उसमें अंदर सेकेंडरी oocyte बैठी होगी। तो आप कहोगे सर इसके अंदर कौन बैठी होगी? टर्शी फॉलिकल के अंदर प्राइमरी oocyte बैठी होगी, और जो ग्राफियन फॉलिकल होगी उसमें ग्राफियन फॉलिकल के अंदर जो है सेकेंडरी ओसाइट अंदर बैठी होगी बेटा, ह्यूमन एग, जिसको बाहर कौन लाएगा कि बाहर आ जाओ, वो लाएगा एलएच, आपको पता है, जो ओवुलेशन करवाता है, तो जानते हो। खैर यहां पर जो आंसर जाएगा बेटा वो जाएगा कि टर्शी फॉलिकल कैसे पहचानोगे, एंट्रम से पहचान लोगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। अगला क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है भाई, अगला क्वेश्चन कह रहा है सेलेक्ट द करेक्ट सीक्वेंस, सही सीक्वेंस को चुनते हैं अपन। और सही सीक्वेंस को ये क्वेश्चन जो है मैंने बहुत, ये क्वेश्चन बेटा इसलिए कि आपका पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाता है, इसलिए ये क्वेश्चन रखा गया है। एनसीईआरटी जिस बच्चे ने लाइन टू लाइन बहुत बढ़िया तरीके से, बेहतर तरीके से पढ़ी है, उसको ये पिक्चर क्लियर हो जाती है। अभी थोड़ी देर पहले हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था, स्पर्मियोजेनेसिस वाला जो है क्वेश्चन डिस्कस किया, किया था, जिसमें स्पर्मियोजेनेसिस जो है वो स्पर्मियोजेनेसिस क्या होता है कि स्पर्मेटिड से स्पर्म का बनना, वो स्पर्मियोजेनेसिस। और ये स्पर्मियोजेनेसिस क्यों बढ़ेगा कि एंड्रोजन जो है उसको एंड्रोजन को androgen binding protein some factors ने बिठा लिया है। किसने कहा कि जो है वो आ, ये जो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन सिक्रीट करो, और कौन सिक्रीट करेगा बेटा? एफएसएच ने कहा है सर्टोली को कि तुम एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन बनाओ। तो ये सारी किस्से कहानियां बनी थी अभी प्रीवियस सॉल्यूशन में। यहां पर देखो बेटा, यहां पर मैं क्या बताना चाह रहा हूं आपको, यहां पर मैं बताना चाह रहा हूं आपको कि देखो एक तो काम एलएच का, एक काम एफएसएच, एफएसएच का। एलएच का काम होता है लेडिग सेल्स को स्टिमुलेट करना, एफएसएच का काम होता है सर्टोली सेल को स्टिमुलेट करना। लेडिग सेल स्टिमुलेट होगी तो एंड्रोजन, मेल हार्मोन एंड्रोजन का जो है सिक्रीशन होगा, लेडिग सेल एंड्रोजन का सिक्रीशन करती है। एफएसएच सर्टोली को जो है स्टिमुलेट करेगा तो सम फैक्टर, ये सम फैक्टर को समझ जाओ, सम फैक्टर एबीपी जो है वो सिक्रेट होगी। तो ये कहानी है बेटा। हम ये कहेंगे कि एलएच और एफएसएच दोनों को जीटीएच बोलते हैं, गोनाडोट्रोपिक गोनाडोट्रोपिक हार्मोन बोलते हैं, और गोनाडोट्रोपिक गोनाडोट्रोपिक जो हार्मोन बोलते हैं बेटा जी, जीटीएच बोलते हैं, उन जीटीएच को कौन रिलीज करवाएगा? उनको GnRH, gonadotropic releasing hormone, gonadotropic releasing factor जो है वो सिक्रेट करवाएगा। मींस हाइपोथैलेमस का ये फैक्टर पिट्यूटरी को कहेगा कि तुम ये रिलीज करो, जीटीएच रिलीज करो, और ये दोनों जो है वो अपनी अपनी टारगेट पे काम करेंगे। ये लेडिग सेल पे, ये सर्टोली सेल पे, ये कहेगा तुम एंड्रोजन सिक्रेट करो, ये कहेगा कि तुम सब सब फैक्टर बनाओ। इसको हम जो है डायग्रामेटिक जो है, तो दोनों ऑप्शन तो बेटा इसमें करेक्ट सीक्वेंस तो जो है बोथ आर करेक्ट आ जाएगा। आंसर की अगर आप बात करते हो तो आंसर तो इसमें तो दोनों सही आ जाएगा, बट इसमें कॉन्सेप्ट हम जो है क्लियर कर लेते हैं। ये जो है अगर हम बात करें, ये जो है यहां पर क्या है, यहां पर एलएच, इधर हम बना देते हैं ये एफएसएच। एलएच यहां पर लेडिग सेल्स जो लेडिक सेल्स होती हैं, इंटरस्टिशियल सेल्स होती हैं, उनसे कहता है एंड्रोजन सिक्रेट करो। एफएसएच सर्टोली सेल्स को कहता है कि तुम सम फैक्टर बनाओ, और वो सम फैक्टर हम जानते हैं, सम फैक्टर क्या है, एबीपी, एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन। बेटा हम ये कहेंगे एंड्रोजन अंदर जाएगा, एंड्रोजन अंदर जाएगा ल्यूमेन के अंदर, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की जो ल्यूमेन है, जो कैविटी है उसके अंदर, और एंड्रोजन को अंदर ये सम फैक्टर जो एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन है, ये इसको एंड्रोजन बाइंडिंग प्रोटीन बाइंड कर लेगी, ल्यूमेन के अंदर भर लेगी, ताकि यहां पर एक प्रोसेस होता है और उसको बोलते हैं कौन सा प्रोसेस, यहां पर ये प्रोसेस होता है और वो प्रोसेस होता है स्पर्मियोजेनेसिस, वो स्पर्मियोजेनेसिस प्रोसेस बढ़ जाए। तो बेटा ये पूरा कहानी है, दोनों इसमें सही चले जाएंगे। बट बेटा ये कौन, ये देखो, ये मैं बताऊं आपको, ये मुफ्त के मार्क्स मिल रहे हैं अगर आप जो है ये हार्मोन्स रिलेटेड जो है चीजें कर लेते हो। हार्मोन्स रिलेटेड चीजें आपके यहाँ पर भी आती हैं, क्या कहते हैं अपना रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर भी आती है, आपका जो है एक्सक्रीटरी सिस्टम में भी आता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम में तो मुफ्त के मार्क्स मिलते हैं आपको बेटा। कहाँ पर आप रास पे देखिए क्वेश्चन आते हैं हर साल, रास से रिलेटेड जो है, है ना, रास से रिलेटेड जितने भी हार्मोन्स हैं, एफ, जो एल्डोस्टेरोन है वहां पर, वहां पर एंटीडाययूरेटिक हार्मोन एडीएच है, उस पर क्वेश्चन आता है। एंडोक्राइनोलॉजी में तो सारे हार्मोन आ ही जाते हैं, उस पर क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर भी आप देख रहे हो कि यहाँ पर भी हार्मोन काम में आ रहे हैं, तो इन पे ये हार्मोन्स वाले क्वेश्चन जो है बेटा, चाहे एक्सक्रीशन से वो पूछे, चाहे वो रिप्रोडक्शन में पूछे, चाहे वो एंडोक्राइनोलॉजी से पूछे, बट हार्मोन्स में बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं बेटा जी, वो आते हैं, अच्छे से करो इनको, बढ़िया से पढ़ो, यूं सेलेक्ट हो गए निकल जाओ यार, डॉक्टर बन जाओ मस्त तरीके से। आ गए सर एम्स दिल्ली, कहाँ हो विष्णु सर, ये ऐसे होना चाहिए बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं बेटा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 जो है बड़ा ही आसान है मेरे प्यारे बच्चों। एक्रोसोम इज ए मॉडिफाइड, बेटा एक्रोसोम जो बनेगा ना वो गोल्जी वेसिकल से बनता है, तो गोल्जी वेसिकल बनाती है तो गोल्जी बॉडी जो है इसमें चला जाता है। जब पूरा का पूरा हम स्पर्म बनाते हैं, और स्पर्म जब हम बनाते हैं बेटा जी, तो स्पर्म बनाते हैं तो उसके ऊपर एक bag like and cap like structure होता है। रफली बना रहा हूं बेटा यहाँ तो, तो bag like and cap like structure होता है, उसको बोलते हैं आप जो है क्या बोलते हैं मेरे बच्चों, एक्रोसोम। तो एक्रोसोम जो बनेगा ना, ये bag like and cap like जो स्ट्रक्चर बनेगा, ये एक्रोसोम, ये एक्रोसोम किससे बनेगा, ये गोल्जी बॉडी से बनेगा, गोल्जी काय से बनेगा। नेक्स्ट कहानी क्या है इसके अंदर, अगली जो कहानी है बेटा, और अगली कहानी क्या है भाई, वो है question number 47। The first menstruation which begins begins at puberty is called. मतलब जो शुरुआत होती है फर्स्ट मेंस्ट्रुएशन की, प्रथम मासिक धर्म यौवन काल में जब प्रारंभ होता है तो उसे क्या बोलते हैं, उसे रजोदर्शन बोलते हैं बेटा, कि रजोदर्शन हो गए साहब। हम ये कहेंगे कि भाई जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू हो गया। और मादाओं में अगर हम बात करें यौवन काल कब आता है, मादाओं में लगभग 12 वर्ष की आयु में यौवन काल आता है, तो रजोदर्शन हो जाता है, मतलब और मिनार्की जो है वो होता है, रजोदर्शन होता है, मीन्स मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है, एमसी जो है वो शुरू हो जाती है। मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या है, बड़ा ही आसान है बेटा। मेंस्ट्रुअल साइकिल है कि ओवरी में हर माह ओवा बनता है और वो जो मेहमान बनता है उसके लिए यहाँ पर जो है यूटरस का एंडोमेट्रियम क्या होता है, थिक होता है, ताकि मेहमान अगर फर्टिलाइज होके आ जाए कभी गलती से तो वो रुक जाए। वैसे तो मेहमान जो है वो फर्टिलाइज तो कब होगा, जीवन में एक या दो बार ही होता है फर्टिलाइजेशन, तो बाकी तो हर महीने मेहमान भी बाहर, उसके बिस्तर भी बाहर, एंडोमेट्रियम की लेयर्स भी बाहर, तो ये कहानी बनती है, वो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है मेरे प्यारे बच्चों। तो खैर हम तो बात करें कि भाई ये कहानी एमसी की शुरुआत, मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो है वो शुरुआत, जो कहानी शुरू होती है वो कहाँ से शुरू होती है, वो रजो, वो जो है, जो है उसे रजोदर्शन बोलते हैं बेटा जी, यौवन काल में शुरू हो जाती है। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं भाई कौन सा वाला, ये लीजिए इसके बाद वाला ही लेंगे और तो कौन सा लेंगे बच्चों। हम ये कहेंगे कि भाई इसके अंदर क्या कहानी है, इसके अंदर ये कहानी है कि भाई कितने दिनों का ये जो एमसी होता है, इसके औसत दिन जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है ये कितने दिनों का होता है, तो 28 से 29 दिन का होता है, आपको पता है। एनसीईआरटी, एनसीईआरटी का एक एक डेटा आप पढ़ते हो सारा, तो 28 से 29 दिन का ये साइकिल होता है, जिसमें फोर्टीन्थ डे जो होता है वो ओवुलेटरी डे होता है। उस समय एलएच सर्ज हो जाता है, आपको पता है, ओवरी से ओवा जो होता है ग्राफिन फॉलिकल रप्चर होती है, ओवा बाहर आता है, सेकेंडरी oocyte बाहर आती है। तो ये कहानी है बेटा। अगला हम लेते हैं क्वेश्चन प्यारे बच्चों, अब हम लेते हैं question number 49। If fertilization does not occurs corpus luteum, यदि निषेचन नहीं होता है तो कॉर्पस ल्यूटियम का क्या होता है भाई, कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट हो जाती है, कॉर्पस एल्बिकेंस में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये लीजिए, फर्टिलाइजेशन तो नहीं हुआ है बच्चों। हम ये कहेंगे कि जो है यहाँ पर जो जाएगा आंसर वो डीजनरेट जाएगा, यहाँ पर हासिल होना जाएगा, वो कॉर्पस एल्बिकेंस में बदल जाती है। हाँ, फर्टिलाइजेशन हो जाता तो ये फैक्ट्री कॉर्पस ल्यूटियम नाम की फैक्ट्री लग जाती 9 मंथ के लिए, गेस्टेशन पीरियड के लिए, और प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करती रहती है। तो वो कहानी है, बट यहाँ तो वो फर्टिलाइजेशन तो हुआ नहीं, और फर्टिलाइजेशन जो है वो नहीं हुआ है, तो फिर हम ये कहेंगे डीजनरेट हो जाएगी, हासिल हो जाएगी। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी, और अगला क्वेश्चन जो है वो क्या कह रहा है हमसे, अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है the stage in human female when menstrual cycle cease हो जाएगा कब, एट the age of 50, उसको क्या बोलेंगे? मनुष्य की मादा में वो अवस्था जब 50 वर्ष की उम्र में मासिक चक्र रुक जाता है तो उसे क्या कहेंगे? रजो निवृत्ति, निवृत्त हो गए साहब, रजो दर्शन हुए थे तो, तो शुरुआत हुई थी, रजो निवृत्ति हो गई, निवृत्त हो गए उससे, मतलब खत्म वो जो है फर्टाइल एज खत्म हो गई, ओवा का बनना बंद हो गया, मेंस्ट्रुअल साइकिल मासिक चक्र जो है वो मासिक चक्र जो है बेटा जी वो मासिक चक्र खत्म हो गया, तो ये लीजिए रजो निवृत्ति बोलेंगे, तो ये लीजिए जो है मेनोपॉज उसको बोलेंगे। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों, अगला क्वेश्चन 51 ले लेते हैं। How many ovum Released in one menstruation. एक मासिक धर्म में कितने अंडाणु मुक्त होते हैं भाई? एक ही तो मेहमान बनेगा नॉर्मली तो बायोलॉजी, हालांकि biology is science of exception, लेकिन एक्सेप्शन, एक्सेप्शन कभी कभार होते हैं। नॉर्मल कंडीशन में एक बार में एक ओवा बनेगा, तो एक बार में अगर एक ओवा बनेगा तो ये लीजिए जो है ये वन जो है इसके अंदर बेटा आंसर जो चला जाएगा बेटा जी वो चला जाएगा, फर्स्ट जो है वो चला जाएगा बेटा जी, ये चला जाएगा आंसर। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं प्यारे बच्चों, और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा भाई, 52। Which structure of male reproductive system plays important role in preventing development of Mullerian duct? नर जनन तंत्र की कौन सी संरचना मुलेरियन वाहिनी के विकास को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है? बेटा हम ये कहेंगे नर, अगर हम बात करें मुलेरियन जो है वो वाहिनी, मुलेरियन डक्ट की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं किसकी, हम बात कर रहे हैं मुलेरियन डक्ट। मुलेरियन डक्ट को हटाता है एंटी मुलेरियन हार्मोन। अगर हम बात करें मुलेरियन वाहिनी, मुलेरियन जो है वो डक्ट कहाँ गई भाई, मुलेरियन डक्ट मिल जाओ, ये रही मुलेरियन डक्ट। मुलेरियन डक्ट को हटाने का अगर जो है मुलेरियन डक्ट को हटाने का जो काम करता है वो करता है एंटी मुलेरियन हार्मोन AMH। जब मेल एम्ब्रियो डेवलप होता है तो मेल एम्ब्रियो डेवलप होता है तो उसके अंदर मुलेरियन डक्ट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मेल के रिप्रोडक्टिव जो सिस्टम बनते हैं वो वॉल्फियन डक्ट से बनते हैं। मुलेरियन डक्ट उसमें से हटा दी जाएगी और मुलेरियन डक्ट हटा दी जाएगी, उसको हटाएगा एंटी मुलेरियन हार्मोन। और एंटी मुलेरियन हार्मोन को जो सिक्रेट करता है वो कौन सिक्रेट करती है, सर्टोली सेल्स। सर्टोली सेल्स जो है वो सिक्रेट करती है। और सर्टोली सेल्स के बहुत सारे नाम है बेटा। सर्टोली सेल्स को आप sustentacular cells, subtentacular cells, nurse cells, nutritional cells, बहुत सारे नाम से जानते हो। तो ये लीजिए हम कहेंगे सस्टेंकुलर सेल्स। जो सस्टेंकुलर सेल्स है बेटा, वो सस्टेंकुलर सेल्स जो है वो एम, जो है वो क्या करेगी, इसको सर्टोली सेल्स ही बोलते हैं, एम एच सिक्रेट करेगी और एम एच क्या करेगा, anti Mullerian hormone Mullerian duct को हटाएगा। तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। क्लास में हम इसको बहुत डायग्रामेटिक जो है बहुत डिटेल से हम देख लेते हैं बेटा, यहाँ सॉल्यूशन की बात है, सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ती है कहानी और कहानी को आगे बढ़ाएं और अगला क्वेश्चन हम ले, और वो क्वेश्चन कौन सा ले भाई, वो हम क्वेश्चन ले 53। 53 क्वेश्चन हमें से क्या बोल रहा है, 53 क्वेश्चन हमसे बोल रहा है the outer layer of blastocyst is known as. Blastocyst की बाह्य परत, बेटा वो बाह्य परत जो प्रोटेक्टिव लेयर बनाई थी हमने, उस प्रोटेक्टिव लेयर को हम ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं। ये लीजिए ब्लास्टोसिस्ट का स्ट्रक्चर हो गया। और ब्लास्टोसिस्ट के स्ट्रक्चर में अगर हम बात करें कि ब्लास्टोसिस्ट के स्ट्रक्चर में ये तो inner cell mass embryonal knob है जिससे फीटस एम्ब्रियो डेवलप होगा इससे, और इसके सराउंडिंग जो ट्रोफोब्लास्ट है, ये सराउंडिंग जो ट्रोफोब्लास्ट है, ये सराउंडिंग ट्रोफोब्लास्ट जो है वो क्या करेगी, ये ट्रोफोब्लास्ट जो है ये बनाएगी जो है फिटल मेम्ब्रेन्स, बाद में ही फिटल मेम्ब्रेन्स बनाएगी, तो ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं बेटा। ये आंसर चला गया। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। आपको कॉलम ए और कॉलम बी को जो है मैच कराना है बेटा, और कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है। अगर हम बात करें मेल जर्म सेल की बात करें बेटा, तो मेल जर्म सेल क्या करती है, प्रोड्यूस गैमेट्स, गैमेट्स को प्रोड्यूस करती है, तो ये लीजिए, ये तो हो जाएगा C. Sertoli cell, Sertoli cell जो है वो क्या करती है, सर्टोली सेल जो है वो अगर हम बात करें कि ये न्यूट्रिशन टू स्पर्म, स्पर्म को न्यूट्रिशन देती है, तो इसमें हो जाएगा ए, इसमें हो जाएगा बेटा जी A. Leydig cell, Leydig cell जो है वो क्या करती है कि लेडिक सेल जो है वो sex hormone, Leydig cell androgen secrete करती है, सिक्रेट सेक्स हार्मोन, तो ये लीजिए इसका लेडिक सेल का सिक्रेट करती है क्या, सेक्स हार्मोन, तो लेडिक सेल का जो है वो हो जाएगा बेटा जी बी। और ट्यूनिका एल्बुजीनिया, ये प्रोटेक्शन, टेस्टिस का प्रोटेक्शन करती है, टेस्टिस की लेयर जो होती है उसे W F C T, white fibrous connective tissue की बनी हुई लेयर होती है ट्यूनिका एल्बुजीनिया, तो इसमें हो जाएगा बेटा ये डी। तो हम ये कहेंगे सी ए बी डी, आप निकाल लीजिए सी ए बी डी किसमें है, थर्ड ऑप्शन चला जाएगा सी ए बी डी, ये चला जाएगा बेटा जी इसमें। तो आसान है मेरे प्यारे बच्चों इस तरह से निकालना। प्यारे बच्चों हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 55। आपको कॉलम ए कॉलम बी को मैच करना है। सबसे पहले मेनोपॉज की बात करें बेटा, तो मेनोपॉज जो होता है वो 50 एज की जो है, 50 इयर्स की, अप्रोक्स 50 इयर्स की जो है एज में जो है मेनोपॉज हो जाता है, मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाता है, ओवा का बनना बंद हो जाता है और फर्टिलिटी जो है वो नहीं रहती फीमेल के अंदर। बच्चों अगर हम बात करें मिनार्की, मिनार्की मीन्स मेंस्ट्रुअल साइकिल का शुरू होना, फर्टाइल एज का शुरू होना, रिप्रोडक्टिव एज जो है वो शुरू होना, तो वो जो होती है वो ये कहानी बन जाएगी। तो हम मैच करते जाते हैं, फर्स्ट में तो जो है वो थर्ड आ जाएगा बेटा जी, और सेकंड के बी के अंदर जो आ जाएगा वो फोर्थ आ जाएगा बेटा जी। हम ये कहेंगे ओवुलेशन, ओवुलेशन जो है ओवा का बाहर निकलना, अगर हमें कहेंगे कहाँ से ओवरी, मतलब ओवुलेशन एलएच सर्ज होगा, एलएच सर्ज होगा तो ग्राफियन फॉलिकल को तोड़ के ओवा जो होता है ओवरी से बाहर आएगा ओवुलेशन, तो ये फर्स्ट इसके अंदर हो जाएगा बेटा। एमेनोरिया, एमेनोरिया आपने नाम सुना होगा, लैक्टेशनल एमेनोरिया। लैक्टेशनल एमेनोरिया से माँ जो है बच्चे को दूध पिलाती है, बच्चा जब जन्म लेता है बच्चे को माँ दूध पिलाती है, कंटिन्यूशन में छह महीने तक अगर दूध पिलाया जाए तो उसमें मासिक चक्र, उसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल, उसमें ओवा का बनना शुरू नहीं होता है, है ना। और हम ये कहेंगे जो है एमेनोरिया अगर आप समझते हो तो मेंस्ट्रुएशन एमसी का थोड़े दिन के लिए रुक जाना, तो लैक्टेशनल एमेनोरिया में अगर कंटिन्यू माता जो है बच्चे को दूध पिलाती है तो वो जो है छह महीने तक जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू नहीं होता है, ओवा का बनना शुरू नहीं होता है और वो फिर से प्रेग्नेंट नहीं होगी, फिर से गर्भवती नहीं होगी। ये बेटा एक नेचुरल मेथड है, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में नेचुरल मेथड है वो। बट इसका मीन क्या होता है, एमेनोरिया का मीन क्या होता है? एमेनोरिया का मीन होता है कि टेम्परेरी जो होता है ऋतुस्राव का अस्थायी रूप से रुक जाना। तो ये जो है कहानी है इसके अंदर सेकंड आ जाएगा बेटा जी।
और इस तरह से अगर आप निकाल लोगे third fourth first and second, तो निकाल लीजिए third fourth first and second, मेरे ख्याल से पहला ही आ रहा है इसके अंदर, तो पहला ही जो है वो चला जाएगा बेटा जी। चलिए नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन को हम डिस्कस करें प्यारे बच्चों, अगले क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे अगली स्लाइड के अंदर। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, the significance of fertilization is to, निषेचन का मुख्य महत्व क्या है? रीस्टोर क्रोमोसोम नंबर। बेटा होता क्या है, ये ऑप्शन जो है वो क्यों गया है, क्योंकि स्पर्म, स्पर्म के अंदर एन, ओवा, ओवा के अंदर जो है वो एन, नंबर ऑफ स्पर्म जो है ये हैप्लोइड सेल है, अगुणित कोशिकाएं, और ये दोनों जब मिलती हैं तो द्विगुणित कोशिका बनती है, जिसे बोलते हैं टू एन सेल जो बनती है वो जाइगोट बनता है। तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम वापस क्या हो गए, वापस रीस्टोर हो गए, क्रोमोसोम वापस रीस्टोर हो गए, तो इस वजह से जो है फर्टिलाइजेशन होता है। और स्पर्म एंड ओवा के फ्यूजन को ही तो फर्टिलाइजेशन बोलते हो, तो रिस्टोर ऑफ क्रोमोसोम नंबर हो जाते हैं, गुणसूत्रों की संख्या में पुनर्संग्रहित हो जाता है एन एन मिलकर वापस टू एन, क्योंकि बॉडी की जितनी भी सेल्स है गैमेट्स को छोड़कर जितनी भी सेल्स हैं वो डिप्लॉइड सेल्स होती हैं, आपको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन हम देखें तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर जो 57 है बेटा जी वो क्या कह रहा है हमसे, Which of the following will be true about chromosomes present in secondary oocyte in humans? Human के अगर हम कहें सेकेंडरी oocyte की बात हो रही है बेटा, और सेकेंडरी oocyte की अगर बात हो रही है तो सेकेंडरी oocyte के अंदर ये लीजिए, अगर आप कहोगे सर प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्यारा सा न्यूक्लियस, ये लीजिए cytoplasm, first egg membrane, zona pellucida, acellular layers, second egg membrane, secondary egg membrane, corona radiata, ये सेकेंडरी oocyte आपको पता है ऑलरेडी बेटा, ऑलरेडी आपको पता है। अब इसके अंदर अगर हम बात करें कि जो है ये किस तरह की बनती है, 22 प्लस एक्स, एक ही तरह का तो जो है सेकेंडरी oocyte को ओवम भी बोल सकते हो, तो ओवम जो होता है वो फीमेल के अंदर, ह्यूमन फीमेल के अंदर एक ही तरह का तो बनता है, 22 प्लस एक्स है ना, इसमें 22 प्लस एक्स, ये लीजिए 22 प्लस एक्स। और अगर जो है स्पर्म जो बनते हैं मेल के अंदर वो दो तरह के, gynosperm, androsperm, 22 plus X, 22 plus Y वाले, है ना, एंड्रोस्पर्म 22 प्लस वाई, गाइनोस्पर्म 22 प्लस एक्स, ऐसे। तो सेक्स डिटर्मिनेशन डिपेंड करता है फादर के ऊपर, मेल के ऊपर, तो वो तो एक अलग कहानी है, वो हमने देखी भी है प्रीवियस सॉल्यूशन में। यहां तो अगर हम बात करें कि मानव में द्वितीयक oocyte में उपस्थित गुणसूत्र संख्या के लिए सही जो विकल्प हो गया वो गुणसूत्र संख्या है 22 प्लस एक्स। नेक्स्ट हम देखते हैं बच्चों, अगला है जो क्वेश्चन है वो लीजिए 58, और 58 क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, 58 क्वेश्चन का हमसे कहना है What happens to corpus luteum when fertilization does not occur? जब निषेचन नहीं होता तो कॉर्पस ल्यूटियम का क्या होता है भाई? कॉर्पस ल्यूटियम जो होती है कॉर्पस एल्बिकेंस में कन्वर्ट हो जाती है, change to corpus albicans, corpus albicans में कन्वर्ट हो जाती है और प्रोजेस्ट्रॉन का जो लेवल है वो डिक्रीज हो जाता है। तो ये कहानी है। तो अगला फिर जो है मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जैसे डिक्रीज, डिक्रीज होगा तो अगला जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल की जो है मेंस्ट्रुअल, मेंस्ट्रुअल फेज शुरू हो जाएगी। तो वो कहानी है बेटा। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों। प्यारे बेटा अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 59 की। Which prevent the entry of sperm after penetration of an ovum by one sperm. एक शुक्राणु के अंडाणु में भेदन करने के बाद अन्य शुक्राणु के प्रवेश को कौन रोकता है? दूसरे शुक्राणु के प्रवेश को जो रोकती है वो निषेचन झिल्ली रोकती है, फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन रोकती है। फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन का निर्माण कौन करता है? कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स, कॉर्टिकल रिएक्शंस। ये कहां पर निर्मित होती है फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन? पेरीविटेलाइन जो स्पेस होता है वहां पर निर्मित होती है, space between zona pellucida and plasma membrane, वहां पर। बेटा आपको पता है कि आपको पता है पहली जो प्लाज्मा, पहली जो मेम्ब्रेन होगी सेकेंडरी oocyte में, ओवम में, अंडाणु में, वो प्लाज्मा झिल्ली होगी। फिर जो है आपको ये भी पता है कि जो है जोना पेलुसिडा होगी और असेलुलर लेयर। फिर आपको ये भी पता है कि कोरोना रेडिएटा जो है वो एग मेम्ब्रेन होगी, ये इस प्रकार की कोरोना रेडिएटा जो है वो एग मेम्ब्रेन होगी। ये सब आप पढ़ चुके हैं, ये सब चीजें आप देख चुके हैं। बेटा जो स्पर्म जो आ रहा है वो स्पर्म की bag like and cap like जो स्ट्रक्चर होती है, जो थैली समान टोपी समान संरचना होती है, उसमें स्पर्म लाइसिन्स भरे होते हैं, जैसे हाई एलोरोनिडेज है, प्रोएक्रोजीन है, जोनालाइसिन है। बेटा ये अंड कलाओं को घोलेंगे, एग मेम्ब्रेन्स को घोलेंगे। भाई कौन कौन सी एग मेम्ब्रेन को घोलेंगे? एग मेम्ब्रेन दो हैं। बाहर वाली जो एग मेम्ब्रेन है उस एग मेम्ब्रेन का नाम है, ये लीजिए जो है कोरोना रेडिएटा। इसको डिसॉल्व किया, कोरोना रेडिएटा के हाई एलोरोनिक एसिड को हाई एलोरोनिडेज ने डिसॉल्व कर दिया। बाद में जो है जोनालाइसिन, प्रोएक्रोजीन, जोनालाइसिन जो है प्रोएक्रोजीन तो एक्रोजीन में कन्वर्ट हो जाती है और जोनालाइसिन उनके थ्रू जो है ये स्पर्म जो है वो एंट्री मार गया। कहाँ एंट्री मार गया भाई? अंदर जो है जोना पेलुसिडा से अंदर एंट्री मार गया। प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने पकड़ के जो है वो स्पर्म को अंदर ले लिया बाय फैगोसाइटोसिस, तो एक स्पर्म की एंट्री हो गई। जैसे ही एक मेहमान अंदर आया, ये जो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल होते हैं यहाँ पर, आप कहोगे सर कॉर्टिकल ग्रेन्यूल कहाँ से आ गए? अरे बेटा ये जो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल होते हैं इनका फॉर्मेशन गोल्जी बॉडी करती है ड्यूरिंग ग्रोथ फेज, और ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं ये जब बाहर आते हैं कहाँ पर, Space between zona pellucida and plasma membrane, perivitelline space में आते हैं। यहाँ पर कॉर्टिकल ग्रेन्यूल आकर फट जाते हैं। यहाँ पर फटने से एक लेयर बनती है और इस लेयर को, केमिकल की ये जो लेयर बनती है इसको आप बोलते हैं फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन। और ये जो फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन बनती है ये अदर स्पर्म की एंट्री को रोकेगी। फिर से रिपीट करूं कि अगर ये ओवम है, अंडाणु है, तो एक शुक्राणु के प्रवेश के बाद, एक शुक्राणु के प्रवेश के बाद अन्य शुक्राणु प्रवेश नहीं कर पाएंगे, अन्य शुक्राणु की को प्रवेश नहीं करने देगी। कौन नहीं करने देगी? फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन। किसने बनाई है? एक शुक्राणु अंदर आते ही कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स बाहर गए हैं, उन्होंने बनाई है। कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स को कौन बनाता है? Golgi body. तो ये सब फर्टिलाइजेशन में डिटेल में पढ़ते हैं हम बेटा। तो यहां पर आंसर चला जाता है मेरे प्यारे बच्चों, फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन, निषेचन झिल्ली। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं मेरे प्यारे बेटा। बेटा जी अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की। In which stage of developing ovum of the human female entry of sperm takes place? मनुष्य मादा के विकसित होते हुए अंडाणु की किस प्रवस्था में शुक्राणु प्रविष्ट होता है? तो शुक्राणु प्रविष्ट होता है सेकेंडरी oocyte में। ये सेकेंडरी oocyte, मनुष्य का अंडाणु सेकेंडरी oocyte की अवस्था में होता है, द्वितीयक oocyte की अवस्था में होता है जब उसमें शुक्राणु प्रवेश करेगा। अगर शुक्राणु प्रवेश नहीं करेगा, हम ये कहते हैं कि मेल पार्टनर जो है वो जीवन में आएगा ही नहीं, मेल पार्टनर से ही शुक्राणु आता है, वो जीवन में आएगा ही नहीं। तो हर महीने मासिक चक्र में ये सेकेंडरी oocyte बाहर निकलती चली जाती हैं, मासिक चक्र में ये रप्चर होके खत्म होके बाहर निकलती चली जाती हैं। परंतु होता क्या है कि जब स्पर्म आता है, मेल पार्टनर से जब स्पर्म आता है तो, और अगर वो एंट्री कर जाता है तो वो एंट्री किसमें करेगा? सेकेंडरी oocyte में, और फिर इसमें होगा मियोसिस सेकंड, मियोसिस सेकंड, और उससे रिलीज होगी second polar body, second polar body. तो बेटा कहने का मतलब ये है कि मियोसिस सेकंड और सेकंड पोलर बॉडी का रिलीज होना, ये सब कहानियां after fertile, after entry of sperm बनती है। खैर ये सब तो हम आगे के सॉल्यूशन में भी जानेंगे बेटा। अभी तो हम यहां पर देखें कि स्पर्म की एंट्री किसमें होती है, सेकेंडरी oocyte के अंदर एंट्री होती है। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 की जो कहानी है वो क्या है? Cells which are formed during cleavage called. बेटा क्लीवेज जो होता है ना, इनिशियल डिवीजन ऑफ जाइगोट। अगर मान लीजिए ये जाइगोट है और जाइगोट जो होता है वो जाइगोट की अगर हम बात करें तो जाइगोट क्या है, टू एन सेल है, सिंगल सेल है, बट इससे एम्ब्रियो बनना है तो बहुत सारी सेल्स बननी है। तो क्या होगा इसमें, इनिशियल डिवीजन ऑफ जाइगोट, उनको बोलते हैं आप क्लीवेज, कि इसमें क्लीवेज होंगे और क्लीवेज से सेल्स बनेगी, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, तो इस तरह से सेल्स बनेगी।
तो ये जो सेल्स बनेगी, इन सेल्स को आप ब्लास्टोमियर्स बोलते हैं। सेल्स का नाम है ब्लास्टोमियर्स। ये लीजिए, इनको आप बोलते हैं, जो सेल्स बनती चली जाती हैं, इन सेल्स का आप नाम रखोगे, क्या नाम रखोगे इन सेल्स का? इनका नाम रखोगे आप ब्लास्टोमियर्स। तो आंसर चला जाएगा बेटा ब्लास्टोमियर्स। प्यारे बच्चों, अब हम डिस्कस करते हैं question number 62। How many of the following are haploid structures? इनमें से कितनी अगुणित संरचनाएं हैं? तो अगुणित संरचनाएं एन सेल, हैप्लोइड सेल हमें देखनी है बेटा। और हैप्लोइड सेल अगर हम दिन हमने देखनी है स्पर्मेटोजेनेसिस में, ऊजेनेसिस में, दोनों को मिलाकर बोलते हैं गैमेटोजेनेसिस। तो अगर हम गैमेटोजेनेसिस की बात करें तो गैमेटोजेनेसिस में क्या होता है बेटा कि टू एन सेल होती है जिसको आप पीजीसी प्राइमोर्डियल जन, जर्म सेल बोलते हैं, आद्य जनन कोशिका बोलते हैं बेटा। और इसके अंदर आप जो करवाते हैं वो करवाते हैं माइटोसिस। और आप जो है जब माइटोसिस करवाते हैं, समसूत्री विभाजन करवाते हैं, तो समान कोशिकाएं बनती हैं, उनको आप बोलते हैं गैमेटोगोनिया। ये लीजिए गैमेटोगोनिया बोलते हैं। गैमेटोगोनिया मतलब अगर जो है स्पर्मेटोजेनेसिस होता तो स्पर्मेटोगोनिया, ओजेनेसिस होता तो ऊगोनिया। और अगर हम बात करें कि यहां पर फिर आप उसको ग्रोथ करा के बड़ी करा देते हो ग्रोथ फेज में, मल्टीप्लिकेशन फेज में तो मल्टीपल गैमेटोगोनिया बन जाती है बहुत सारी, और ग्रोथ फेज में जो है वो अगर हम बात करें गैमेटोगोनिया ग्रो करके प्राइमरी गैमेटोसाइट में कन्वर्ट हो जाएगी। ये लीजिए प्राइमरी गैमेटोसाइट। बेटा अगर हम बात करें कि प्राइमरी गैमेटोसाइट को हम जो है स्पर्मेटोजेनेसिस में प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, ऊजेनेसिस में प्राइमरी जो है ऊजेनेसिस में प्राइमरी oocyte बोलेंगे, ऐसा हम बोलेंगे। तो ये ग्रोथ फेज हो जाएगा। और अगर हम बात करें कि इसमें फिर हम कराते हैं मियोसिस वन, जो मियोसिस वन करवाते हैं बेटा इसको हम रिडक्शनल डिवीजन बोलते हैं। रिडक्शनल डिवीजन हम ये कहते हैं कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम रिड्यूस हो जाते हैं, हाफ हो जाते हैं, मैचुरेशन डिवीजन फर्स्ट भी बोलते हैं बेटा इसको। और हम ये कहते हैं कि इससे जो बनती है हैप्लोइड सेल बनती है, और हैप्लोइड सेल को हम बोलते हैं जो है सेकेंडरी गैमेटोसाइट। ये लीजिए सेकेंडरी गैमेटोसाइट बोलते हैं, सेकेंडरी गैमेटोसाइट। बेटा अगर ये स्पर्मेटोजेनेसिस होता तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट और ऊजेनेसिस होता तो सेकेंडरी oocyte, ह्यूमन एग बोल देते हैं उसको हम, ऐसा कर देते हैं हम। बट ऊजेनेसिस में इधर जो है फर्स्ट पोलर बॉडी निकल जाती है बेटा, फर्स्ट पोलर बॉडी निकल जाती है। तो अगर जो है हम ये कहें कि ऊजेनेसिस के केस में तो पोलर बॉडी जो है वो भी निकलती है, पोलर बॉडी जो है वो भी निकलती है, अलग से लिख देते हैं इसको हैश लगा के कि भाई पोलर बॉडी जो है वो निकलती है। तो बेटा हम ये कहेंगे कि भाई यहां पर जो पूछा गया है हैप्लोइड सेल हमको अपन को देखनी है। हैप्लोइड सेल अगर अपन को देखनी है बेटा तो ऊगोनिया, ये जो गोनिया होती है ना, ये गोनिया जो है ये डिप्लोइड सेल होती है, तो ये तो होगा ही नहीं बेटा। हम ये कहेंगे स्पर्मेटिड, स्पर्मेटिड बेटा अगर हम बात करें कि ये जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में जो सेकेंडरी गैमेटोसाइट होती हैं, इसमें हम करवाते हैं क्या, मियोसिस जो है वो, मियोसिस जो है वो हम करवाते हैं टू, इक्वेशनल डिवीजन बोलते हैं इसको, माइटोसिस के इक्वल होता है, नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेम बने रहते हैं और इनको आप बोलते हैं गैमेटिड। ये लीजिए गैमेटिड। अब गैमेटिड को स्पर्मेटोजेनेसिस होता तो स्पर्मेटिड, ओजेनेसिस होता तो ऊटिड। तो हम ये कहेंगे कि यहां पर देखो कि स्पर्मेटिड आया है तो हैप्लोइड सेल है, स्पर्मेटिड तो हैप्लोइड सेल है, तो हाँ ये सही हो गया। बच्चों अगर हम बात करें कि प्राइमरी oocyte, प्राइमरी oocyte की बात करें तो ये लीजिए प्राइमरी जो है गैमेटोसाइट, प्राइमरी गैमेटोसाइट जो है वो डिप्लोइड सेल है, तो ये हैप्लोइड नहीं है। स्पर्मेटोगोनिया की बात करें तो गोनिया, ये लीजिए स्पर्मेटोगोनिया की अगर हम बात करें तो ये भी डिप्लोइड सेल है, ये भी जो है हैप्लोइड नहीं है। बच्चों अगर हम बात करें सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, तो ये लीजिए जो है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी जो स्पर्मेटोसाइट होगी वो हैप्लोइड सेल है, तो हाँ ये हैप्लोइड सेल हो जाएंगे। और ऊजेनेसिस में जो फर्स्ट पोलर बॉडी निकलती है, फर्स्ट पोलर बॉडी जो निकलती है वो बिफोर फर्टिलाइजेशन, और सेकंड पोलर बॉडी निकलती है आफ्टर फर्टिलाइजेशन। तो सेकंड पोलर बॉडी तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन निकलेगी, तो जो तो जीवन में एक या दो बार जो है जब फर्टिलाइजेशन होगा तभी निकलेगी, बाकी तो फर्स्ट पोलर बॉडी निकलती है। खैर तो फर्स्ट पोलर बॉडी कैसी सेल होती है, फर्स्ट पोलर बॉडी जो होती है बेटा ऊजेनेसिस की अगर हम बात करें तो ऊजेनेसिस में फर्स्ट पोलर बॉडी जो है ये भी हैप्लोइड सेल होती है। तो ये लीजिए ये हैप्लोइड सेल, तो तीन जो है यहाँ पर थ्री हैप्लोइड सेल हो जाएंगी। फिर से मैं सीधे सीधे बताऊं कि अगर हमें देखना है अगुणित संरचनाएं, एन सेल देखना है, तो एन सेल हम जो है वो देख सकते हैं। एन, जो एन सेल है, हैप्लोइड सेल है, वो सेकेंडरी के बाद जो शुरू होती है वो हैप्लोइड सेल ही होती है, क्योंकि यहाँ मियोसिस फर्स्ट हो जाता है, रिडक्शनल डिवीजन हो जाता है बेटा जी। तो हम ये कहेंगे कि जो है यहां पर देखो कि कौन सी आ गई है भाई, यहां पर जो है स्पर्मेटिड, यहां पर ये हैप्लोइड सेल आ गई है। हम ये कहेंगे उसके बाद हैप्लोइड सेल क्या आ गई है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, ये हैप्लोइड सेल आ गई है, first polar body haploid cell आ गई है। क्या ओगोनिया? नहीं, ओगोनिया जो है वो डिप्लोइड सेल होती है। क्या प्राइमरी oocyte? ये नहीं, ये भी डिप्लोइड सेल, सेल होती हैं। अगर हम ये कहेंगे स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया नहीं, ये भी डिप्लोइड सेल होती है। तो आंसर चला जाएगा बेटा थ्री, थ्री आंसर चला जाएगा कि थ्री स्ट्रक्चर्स जो हैं इसके अंदर हैप्लोइड हैं। चलिए अब नए जो है अगले क्वेश्चन की हम बात करें बेटा जी, और अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये लीजिए अगला हम ले लेते हैं 63। बेटा 63 क्वेश्चन नंबर जो 63 है उसके अंदर पूछा गया है secondary polar body from through secondary oocyte.
मतलब ये पूछना चाह रहा है द्वितीयक oocyte से द्वितीयक ध्रुवीय काय का निर्माण होता है, कब निर्माण होता है? बेटा अगर हम बात करें सेकेंडरी oocyte जो है वो हमने ले ली, ये लीजिए जो है सेकेंडरी जो है ये एन सेल, अगर हम बात करें कि एन सेल जो है, एन सेल, ये इसको मिटा देता हूं बेटा मैं, और इसको मिटा के और फिर से जो है मैं लिख देता हूं कि अगर हम बात करें कि हमने जो है द्वितीयक oocyte लिखा हुआ है तो हैप्लोइड सेल है, ये हैप्लोइड सेल द्वितीयक oocyte, द्वितीयक oocyte में फर्स्ट मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन, फिर उसके बाद जो है दो जो है एग मेम्ब्रेन जोना पेलुसिडा है ये वाली आपको ऑलरेडी पता है। फिर कौन सी है बेटा, कोरोना रेडिएटा, ये लीजिए ये कोरोना, और ये सेकेंडरी oocyte है। अब बेटा इसमें सेकेंडरी oocyte में हमने क्या भेजना है कि जो है इसमें स्पर्म भेजना है, उसके बाद ही जो है वो क्या निकलेगी, सेकंड जो है अगर हम बात करें सेकंड पोलर बॉडी निकलेगी। तो ये लीजिए स्पर्म हमने भेज दिया, स्पर्म को एंट्री करा दिया, मतलब स्पर्म की एंट्री के बाद ही इसमें होगा मियोसिस जो है वो टू होगा बेटा। तो मियोसिस टू होगा और मियोसिस टू होगा तो सेकंड जो है वो पोलर बॉडी निकल जाएगी मेरे प्यारे बच्चों, और स्पर्म एंट्री मार चुका है। आप कहोगे सर फर्टिलाइजेशन कंप्लीट हो गया क्या? नहीं बेटा, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस एक लंबा प्रोसेस है तो वो कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन स्पर्म ने एंट्री मार ली है। तो हम ये कहेंगे कि सेकंड पोलर बॉडी जो रिलीज होती है वो कब? After entry of sperm but completion of fertilization. Sperm की एंट्री हो गई है, सेकंड पोलर बॉडी रिलीज हो गई है, बट अभी फर्टिलाइजेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इस सेकेंडरी oocyte के अंदर स्पर्म जा चुका है, उसकी तैयारियां, फर्टिलाइजेशन की तैयारियां शुरू हो गई हैं मेरे प्यारे बच्चों। बेटा हम ये कहेंगे कि आपसे क्वेश्चन बनते ही हैं कि मियोसिस सेकंड कब होता है, ये जो है आफ्टर फर्टिलाइजेशन होता है, मतलब स्पर्म की एंट्री के बाद होता है, मतलब फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में ही होता है। सेकंड पोलर बॉडी कब निकलती है, एंट्री ऑफ स्पर्म के बाद जो है निकल रही है। हम ये कहेंगे कि ये सब फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में ही होता है बेटा, ये सब चीजें फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में ही होगी। तो ये कहानी है। अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं प्यारे बच्चों, आपको समझ में आ गया होगा कि द्वितीयक oocyte से द्वितीयक ध्रुवीय काय का निर्माण जो होता है शुक्राणु प्रवेश के बाद, परंतु निषेचन से पूर्ण होने से पहले। अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं बेटा जी, और वो क्वेश्चन नंबर है 64। 64 क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? 64 नंबर का क्वेश्चन हमसे कह रहा है fetal ejection reflex induced mild uterine contraction, this trigger release of from maternal pituitary. गर्भ बहिष्कार प्रतिक्षेप, फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स, मंद गर्भाशयी संकुचन प्रेरित करता है जो माता की पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है? बेटा वो स्रावित होता है, आपको पता है प्रसव का मेन जो हार्मोन है भाई वो कौन सा है? ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन अगर हम ये कहें पीयूष ग्रंथि का हार्मोन है, हम ये कहेंगे कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन है। वैसे इसका फॉर्मेशन तो जो है वो हाइपोथैलेमस में होता है। Hypothalamus is a master of master gland. Hypothalamus pituitary का जो है वो भी पिट्यूटरी ग्लैंड अगर मास्टर ग्लैंड है तो उसका मास्टर कौन है? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस के अंदर हार्मोन बनता है कौन सा? एक तो ये जो है अगर हम बात करें ऑक्सीटोसिन और एक एडीएच, और इन दोनों हार्मोन को रिलीज कौन करती है? Posterior pituitary neurohypophysis pars nervosa. तो बच्चों हम ये कहेंगे कि पिट्यूटरी का ये सब कॉन्सेप्ट आपने पढ़े हुए हैं मेरे प्यारे बच्चों, तो डायरेक्ट हम निकालते हैं। फिर हम निकालते हैं कि भाई ऑक्सीटोसिन जो है वो कहां से रिलीज होगा? मदर की जो है पिट्यूटरी से रिलीज होगा, ये तो ठीक है। हम ये कहेंगे ये क्या करेगा, ये जो है वो हम ये कहेंगे कि जो यूट्रस है उस पार्चुरेशन का मेन हार्मोन है, पार्चुरेशन का मेन हार्मोन है तो यूट्रस में कॉन्ट्रेक्शन करवाएगा, मदर को लेबर पेन आएंगे और उससे जो है वो बेबी जो है न्यूबॉर्न जो है वो मदर के बर्थ केनाल के थ्रू बाहर आएगा। तो ये कहानी बनती है बेटा, और इसे हम कहते हैं फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स। हम ये कहते हैं कि फीटस ये कहता है टिक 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 मुझे बाहर आना है, इंपल्स भेजता है। कहाँ इंपल्स भेजता है? वो इंपल्स भेजता है जो है हाइपोथैलेमस को, और हाइपोथैलेमस में जो है वो फॉर्मेशन होगा किसका? ऑक्सीटोसिन का। वो देगा पोस्टीरियर पिट्यूटरी को कि रिलीज करो भाई इसको। जैसे ही रिलीज होगा तो यूट्रस गर्भाशय के अंदर क्या होगा बेटा? गर्भाशय के अंदर जो है वो वाइब्रेशन होगा, और गर्भाशय में वाइब्रेशन होगा तो जन्मनाल से जो है वो बच्चा बाहर आ जाएगा। तो आसान क्वेश्चन है मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं बेटा जी। हम क्लास में जो है हम पढ़ते हैं इसको बहुत डिटेल से, बहुत एनर्जेटिक तरीके से हम इसको पढ़ते हैं इन सब चीजों को बेटा। अभी तो हमने सॉल्यूशन देखने हैं इनके, तो सॉल्यूशन में नेक्स्ट सॉल्यूशन हम लेते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और वो अगला solution question number 65, question number 65 का सॉल्यूशन हम बना लेते हैं भाई। क्या है इसमें कहानी? Given below is a diagrammatic representation of an embryonic stage during development. परिवर्धन के दौरान बनने वाले भ्रूणीय अवस्था का नीचे चित्र दिया गया है। हाँ, हमने पहचान लिया ये चित्र, ये चित्र ब्लास्टोसिस्ट का चित्र है भाई, ये है ब्लास्टोसिस्ट। हमने जो है ब्लास्टोसिस्ट का जो है वो डायग्राम है। और ब्लास्टोसिस्ट जो है वो कहां पर इंप्लांट रहेगा, कहां पर इंप्लांटेशन होगा? मदर के वोम के अंदर, मदर के यूट्रस, मदर का जो वोम है, यूट्रस है, जो गर्भाशय है, है ना, गर्भाशय का चौड़ा भाग, उसको वोम बोलते हैं, मां की कोख बोलते हैं, उसमें ये इंप्लांट हो जाएगा। ये वो डायग्राम है जब हमारा मदर के वॉम में हम रहते हैं, माँ की कोख में एक बच्चा रहता है बड़ा आराम से, उसका फोटो खींचा जाए, फोटो निकाला जाए, तो ये है मेरे प्यारे बच्चों। अब इसमें क्या कहानी है? इसमें कहानी यह है कि अपन को क्या देखना है भाई, इनकरेक्ट देखना है इसमें।
इनकरेक्ट देखना है तो पहला हम लेते हैं it is solid ball of cells. नहीं, सॉलिड बॉल्स ऑफ सेल्स होता है वो मोरुला कंडीशन होती है। जो मोरुला कंडीशन होती है उसमें बीच में कैविटी नहीं होती है और वो सॉलिड बॉल जो है कि फॉर्म में होता है और वो होती है मोरुला कंडीशन, मोरुला कंडीशन। तो पहला ही स्टेटमेंट इसमें जो है बेटा ये जो है हमको इनकरेक्ट देखना है, तो पहला ही इनकरेक्ट है यहाँ पर, फर्स्ट वाला ही जो है वो यहाँ पर इनकरेक्ट है बेटा। और भी ऑप्शन अगर हम आप देखना चाहते हैं तो इसके अंदर जो है सेंट्रल कैविटी होती है ब्लास्टोसिस्ट, हाँ ये तो होती है भाई। हम ये कहेंगे ये रही ब्लास्टोसिस्ट। हम ये कहेंगे कि आ, ये जो है क्या करेगा कि इसके बाद गैस्ट्रुला स्टेज आती है, हाँ पहले मोरुला देन ब्लास्टुला और उसके बाद जो है गैस्ट्रुला स्टेज ही आती है, वो भी सही है। It is a more advance stage than a morula, हाँ बिल्कुल मोरुला के बाद ही आती है ये, तो मोरुला से एडवांस है तो ये भी सही है। तो तीन स्टेटमेंट सही हो गए, पहला स्टेटमेंट इसके अंदर रॉन्ग हो गया और हमें रॉन्ग ही देखना है बेटा, हमें गलत ही देखना है, तो फिर ये लीजिए इसका ऑप्शन चला जाएगा फर्स्ट। तो ये इसका सॉल्यूशन मेरे प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन देखते हैं कि अगला जो क्वेश्चन हम लेते हैं बेटा वो लेते हैं कौन सा, 66, क्वेश्चन नंबर 66। बेटा जी क्वेश्चन नंबर 66 की अगर हम बात करें, select an incorrect statement for the events represented by following figure. दिए गए चित्र द्वारा प्रदर्शित घटनाओं के लिए गलत कथन का चयन कीजिए। इस जो है के अंदर हमें गलत कथन जो है वो देखना है बेटा। Mitotic division start as the embryo moves through the isthmus of the oviduct towards the uterus. बेटा ये कहना चाहता है कि ये इधर जो है फर्टिलाइजेशन प्लेस तो एम्पुला है और उसके बाद जो है मोरुला कंडीशन और वो जो है आगे जाता है तो उसमें जो है ये माइटोटिक डिवीजन, लेकिन बेटा नहीं, माइटोटिक डिवीजन नहीं, उसको हम बोलते हैं क्लीवेज, कि क्लीवेज होते हैं। इनिशियल डिवीजन ऑफ जाइगोट को प्रारंभिक जाइगोट में युग्मनज में होने वाले प्रारंभिक विभाजनों को विदलन कहा जाता है। तो विदलन कहेंगे न कि विदलन कहेंगे बेटा, हम क्लीवेज कहेंगे न कि माइटोटिक डिवीजन। तो गलत ढूंढना था हमें, गलत कथन, पहला ही गलत कथन मिल गया हमें। माइटोटिक डिवीजन तो होते नहीं है भाई, वो तो क्लीवेज होते हैं। अगला हम देख लेते हैं, embryo with 8 to 16 blastomeres is called morula. Morula कहते हैं उसको, हाँ बिल्कुल साहब मोरुला कहते हैं, ये रहा मोरुला यहाँ पे, तो ये मोरुला कंडीशन है। बच्चों अगर हम बात करें कि ये किसके बीच की कंडीशन है, जाइगोट और ब्लास्टोसिस्ट। बिल्कुल बेटा, ये यहाँ पर स्पर्म एंट्री मार गया तो स्पर्म एंट्री मार गया तो जाइगोट बन जाएगा और जाइगोट बन जाएगा, और इधर जो है अगर हम बात करें कि इम्प्लांटेशन जो है वो होगा तो ब्लास्टोसिस्ट की कंडीशन में यहाँ पर जो है इम्प्लांटेशन होगा, तो ये जो है इनके बीच का जो है वो कंडीशन है।
मोरुला लगातार विभाजन दर्शाती है तथा ब्लास्टोसिस्ट में बदल जाती है। तो ये लीजिए, हाँ बिल्कुल ये ब्लास्टोसिस्ट में जो है ये बदल गया, मोर, मोरुला में जो है वो डिवीजन होगा और डिवीजन कौन से क्लीवेज होंगे और क्लीवेज होकर ये ब्लास्टोसिस्ट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये जो है बेटा ये भी सही है, ये भी सही है। Blastocyst become embedded in the endometrium of the uterus which is called as implantation. कि ये एच वाला जो है, ये एच वाला जो है यहाँ पर देख रहे हो, ये एंडोमेट्रियम के अंदर इम्प्लांट हो गया है बेटा, और इम्प्लांट हो गया है तो उसे इम्प्लांटेशन, ब्लास्टोसिस्ट इम्प्लांट हो गया, इसे इम्प्लांटेशन बोलेंगे बेटा। एंडोमेट्रियम में, यूट्रस के एंडोमेट्रियम में ये इम्प्लांट होता है तो उसे जो है नॉर्मल प्रेगनेंसी बोलते हैं। अगर कहीं और जो है इम्प्लांट होता है ये यहाँ के अलावा तो उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं, वो तो आप जानते ही हो। तीन स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही जो है वो दिए हुए हैं बेटा जी, तीन स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाता है, ये क्लीवेज होना चाहिए था, माइटोटिक डिवीजन नहीं होना चाहिए था, तो गलत ही ढूंढना था हमें, हमें आंसर मिल गया, फर्स्ट आंसर हमें मिल गया प्यारे बच्चों। अगले क्वेश्चन के सॉल्यूशन की तरफ हम बढ़ते हैं बेटा, और अगला क्वेश्चन हमें जो मिलेगा वो मिलेगा 67। बेटा जी अगर हम कहें कि 67 की बात करें हम, तो 67 की भाई क्या कहानी बन रही है? In the later phase of pregnancy a hormone called relaxin is also secreted by, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। गर्भधारण की अंतिम अवस्था में एक हार्मोन जिसे रिलैक्सिन कहते हैं डैश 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 के द्वारा भी स्रावित किया जाता है। भाई किसके द्वारा स्रावित किया जाता है बेटा? अगर हम बात करें कि मेनली हम क्वेश्चन जो आते हैं वो क्या आते हैं बेटा, एनसीईआरटी बेस्ड जो है वो क्वेश्चन आते हैं मेरे प्यारे बच्चों। संजीवनी क्या है? एनसीईआरटी है बेटा। सिलेक्शन जो है वो बिल्कुल स्विमिंग करते हुए सिलेक्शन, बिल्कुल सीधे मंजिल पे पहुंच जाना, किससे होना है? एनसीईआरटी से होना है। फुल मार्क्स लाने एनसीईआरटी से फुल मार्क्स आ जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों। तो हम ये कहेंगे एनसीईआरटी क्या कह रही है? एनसीईआरटी कह रही है कि रिलैक्सिन जो है वो रिलीज करती है प्रेगनेंसी के जो है लास्ट में। प्रेगनेंसी के लास्ट का मतलब होता है कि जब पार्चुरेशन हो, जब बर्थ हो, तो उस समय जो है ओवरी रिलीज करेगी रिलैक्सिन। तो रिलैक्सिन को जो है वो रिलीज करेगी ओवरी। तो अंडाशय जो होता है, इस अंडाशय के द्वारा, अंडाशय के द्वारा जो है हम ये कहेंगे कि रिलैक्सिन स्रावित होता है गर्भधारण की अंतिम अवस्था में, जब जन्म होता है उस समय रिलैक्सिन जो है वो स्रावित करता है अंडाशय। ये कहानी है। आपने ये भी सुना होगा कि भाई टूटता हुआ प्लेसेंटा रिलैक्सिन जो है रिलीज करता है, लेकिन आप लोग बेटा मेन जो है कहानी क्या बनती है, कहानी एनसीईआरटी बेस्ड कहानी बनती है बेटा। एक जो है कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन पहले जो है आया हुआ है NEET के अंदर, आईसीएसआई और एआई पर क्वेश्चन आया हुआ है कि स्पर्म की काउंटिंग जो है कम है मेल पार्टनर के अंदर, तो कौन से मेथड यूज में लेते हैं? दोनों यूज में ले लेते हैं, यूज में लेने को तो क्या है उसमें, आईसीएसआई भी यूज में ले सकते हैं, एआई भी यूज में ले सकते हैं, लेकिन उसका आंसर जो गया था वो एनसीईआरटी बेस्ड आंसर गया था AI, artificial insemination. Easy method पहले यूज में ले लेंगे ना बेटा, पहले ऐसा जो है बहुत बड़ा मेथड क्यों यूज में लेंगे कि ओवा लें फिर उसमें स्पर्म को इंजेक्ट कराएं और ऐसा वैसा। तो हम ये कहेंगे कि एनसीईआरटी, एनसीईआरटी ने लिख दिया कि लेस काउंटिंग ऑफ स्पर्म है अगर मेल पार्टनर के अंदर तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन जो है वो करा सकते हैं, है ना। मेल पार्टनर से स्पर्म लिए और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करा सकते हैं, उनको दूर तक पहुंचा सकते हैं ताकि वो फर्टिलाइज कर दें ओवा को। तो बेटा कहने का मीन ये है कि आपका जो है क्वेश्चन जो का आंसर आपको देना है तो एनसीईआरटी बेस देना है, उसी को सही माना जाता है। हम ये कहेंगे बेटा यहां पर कि भाई रिलैक्सिन को कौन सिक्रीट कर रही है, ओवरी सिक्रीट कर रही है। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं, question number 68, how many statements are correct regarding an ideal contraceptive. Ideal जो कॉन्ट्रासेप्टिव होती है, आदर्श जो गर्भ निरोधक होती है बेटा, उस आदर्श गर्भ निरोधक के लिए हमें कौन से कथन जो है वो सत्य है वो देखने हैं। बेटा आदर्श गर्भ निरोधक ऐसी होनी चाहिए जो यूजर फ्रेंडली हो, मतलब अगर कोई यूजर उसको यूज कर रहा है तो उसके लिए वो मैत्रीपूर्ण होनी चाहिए। वो उसका जो सेक्सुअल जो इंटरकोर्स होता है, अगर हम बात करें सेक्सुअल जो एक्ट होती है उसमें किसी तरह की कोई जो है वो दुविधा नहीं करना चाहिए। मतलब अगर जो है मेल फीमेल पार्टनर के अंदर अगर संभोग हो रहा है तो संभोग में किसी तरह की कोई समस्या उनको नहीं होनी चाहिए। बेटा हम ये कहेंगे कि उसका जो है साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो साइड इफेक्ट बिल्कुल अगर हम बात करें साइड इफेक्ट जो है वो कम होने चाहिए, उसके कम से कम जो है साइड इफेक्ट हो ना हो। बच्चों अगर हम बात करें कि हाँ रिवर्सिबल होना चाहिए, रिवर्सिबल होना चाहिए क्यों? क्योंकि इरिवर्सिबल हो गया तो वो तो क्या है, इरिवर्सिबल हो गया तो वो तो एक तरह से स्टरलाइजेशन मेथड है, उनको उसके बाद तो संतान ही नहीं चाहिए, है ना। तो वो एक कहानी है इसके अंदर। तो अगर हम बात करें बहुत सारे जो है मेथड होते हैं बेटा, नेचुरल मेथड होते हैं, हमने पढ़ा है नेचुरल जो मेथड होते हैं उस नेचुरल मेथड के अंदर क्या कहानी बनती है कि भाई नेचुरल मेथड के अंदर मेल जो पार्टनर होता है वो अपने एक्सटर्नल जेनिटेलिया पेनिस को जो है वो बाहर ले लेता है, स्पर्म को सीमन को बाहर छोड़ देता है, तो उसको हम जो बोल देते हैं कोइटस इंटरप्टस। भाई कोइटस हो रहा है, कॉपुलेशन हो रहा है, मैथुनी प्रक्रिया हो रही है और मेल पार्टनर ने एक्सटर्नल जेनिटेलिया को बाहर ले लिया, स्पर्म को बाहर छोड़ दिया, तो वो जो है एक नेचुरल मेथड हो गया कोइटस इंटरप्टस। हम ये कहेंगे लैक्टेशनल एमेनोरिया कि भाई जो है जो माँ, जो गर्भवती महिला एक बार बच्चे को जन्म दे देती है और वो बच्चे को जो है वो आ, क्या करे कि भाई वो उसको जो है दूध पिलाती है माँ जो है कंटिन्यूशन में, तो उसमें ओवा बनना शुरू नहीं होता है और ओवा बनना शुरू नहीं होता तो वो फिर से प्रेग्नेंट नहीं होगी, तो वो कहानी बनती है लैक्टेशनल एमेनोरिया में। उसके अलावा अगर हम बात करें कि जो है एक होता है पीरियोडिक एब्स्टिनेंस। पीरियोडिक एब्स्टिनेंस की बात करें तो दसवें से सत्रहवां दिन मेंस्ट्रुअल साइकिल का, दसवें से सत्रहवां दिन, उसमें फोर्टीन डे आता है बीच वाला, तो ओवुलेटरी डे आता है उसमें बीच वाला। अगर इस बीच में दसवें से सत्रहवें दिन ten to seventeen days male female partner में कोइटस कॉपुलेशन नहीं होगा तो हम ये कहेंगे प्रेगनेंसी नहीं आएगी, तो वो जो है मेथड हो गया, है ना, वो जो है कौन सा वाला हो गया, पीरियोडिक एब्स्टिनेंस वाला मेथड हो गया बेटा। तो ये तो हो गए नेचुरल मेथड जो बहुत ही प्यारे रहते हैं, आइडियल मेथड रहते हैं, खुद अपने हिसाब से जो है वो यूज कर सकता है, यूजर अपने हिसाब से यूज कर सकता है, हाँ, और इसमें कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते, बट फेल होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। इंडियन वीमेन जो पसंद करती हैं बच्चों में गैप वगैरह रखने के लिए, और बहुत अच्छा मेथड उनको जो लगता है वो आईयूडीज लगती हैं। आईयूडीज में इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेज में आप पढ़ते हो कॉपर रिलीजिंग वाली होती है, copper T, copper seven, multi loaded three seven five. अगर हम बात करें हार्मोन रिलीजिंग होती है L N G twenty, Progestasert. अगर हम बात करें उसमें जो है नॉन मेडिकेटेड होती है, वो होती है आपका लिपेस लूप। तो इस तरह की होती है बेटा। इम्प्लांटेबल मेथड भी होते हैं, पिल्स भी जो है वो होती हैं, है ना, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का मिक्सर यूज करते हैं उसमें। तो ये सब मेथड होते हैं। हाँ, स्टेरिलाइजेशन मेथड एक फाइनली वासेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी ऐसा होता है जो रिवर्सिबल नहीं होता, उनको संतान मैक्सिमम रिवर्सिबल नहीं होता, क्योंकि अगर जो है बांध के फैलोपियन ट्यूब फीमेल के अंदर और मेल के अंदर जो है वास डिफरेंस को बांध के कट कर दिया, कट कर दिया तो इरिवर्सिबल हो गया, कट कर दिया तो फिर क्या है, फिर तो हम ये कहेंगे कि भाई वो जो है संतान नहीं चाहिए तब यूज में लेते हैं, तो वो तो फिर है ना, वो तो, तो हम ये कहेंगे कि अब हम इन्हीं चीजों को लेते हुए हम, हम देखते हैं बेटा यहाँ पर कि भाई कौन सा जो है आइडियल कॉन्ट्रासेप्टिव के लिए जो है क्या-क्या चीजें जो है वो आदर्श गर्भ निरोधक के लिए कौन से कथन सत्य हैं। यूजर फ्रेंडली बिल्कुल साहब होना चाहिए, यूजर फ्रेंडली। इजीली अवेलेबल बिल्कुल होना चाहिए, इजीली अवेलेबल। हम ये कहें इफेक्टिव नॉन रिवर्सिबल, रिवर्सिबल तो होना चाहिए, नॉन रिवर्सिबल हो गया मतलब संतान ही नहीं चाहिए फिर तो उनको, फिर तो वो तो स्टेरिलाइजेशन मेथड हो गया, तो ये हम नहीं लेंगे बेटा इसको। हम ये कहेंगे it does, ये जो है ये सेक्सुअल एक्ट में किसी तरह का कोई इंटरफेयर ना करे, कि वो जो है अपने उसकी जो लैंगिक प्रक्रियाएं हैं, नर मादा पार्टनर जो भी उनकी लैंगिक प्रक्रियाएं कर रहे हैं उनमें किसी तरह का जो है हस्तक्षेप ना करे, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं करे, तो ऐसा होना चाहिए। हाँ बिल्कुल होना चाहिए। तो ये तीन स्टेटमेंट सही हो जाते हैं और तीन स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ सही हो जाते हैं, तो इसमें चला जाएगा बेटा आंसर फर्स्ट। तो मेरे ख्याल से आपको ये सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे बच्चों। अगले क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन बनाते हैं और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं कौन सा भाई, वो लेते हैं 69। The main purpose of MTP is, MTP होती है बेटा मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, कि मेडिकली जो है वो प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर दिया जाए। अब उसका जो है कब उसकी परमिशन मिल सकती है, उसकी परमिशन मिलेगी कि भाई अगर कोई, अ, बच्चे के अंदर, बेबी के अंदर कोई ऐसा जो है, एम्ब्रियो के अंदर कोई ऐसा जो है जेनेटिकल डिसऑर्डर है या इस तरह की डिसऑर्डर है, इस तरह की बीमारी है कि वो ठीक नहीं हो सकती, डॉक्टर ने कहा ठीक नहीं होगी साहब, तो फिर उसका एबॉर्शन का, एमटीपी का परमिशन मिल जाती है। कोई क्राइम केस हो जाए, कोई जो है अगर हम बात करें कि रेप केसेस वगैरह, उसमें जो है परमिशन मिल जाती है। कोई कहे कि साहब मेरे तो घर में जो है ना पहले से जो है वो टीम है और मेरा तो कोई टीम मतलब पहले से ही उसके संतान है और उसका कोई मेथड फेल हो गया है, उनका कोई मेथड जो है वो फेल हो गया है, तो मेथड अगर जो है वो फेल हो गया है कोई, तो उसको भी परमिशन दी जा सकती है। तो हालांकि उसमें एम्ब्रियो को, फीटस को जो है वो डिस्ट्रॉय करना हो गया एक तरह से बेटा। तो एमटीपी का लेक, तो इस तरह से अगर हम जाएंगे तो मेन पर्पस तो क्या निकलेगा, अगर हम बात करें बेटा कि जो मेन पर्पस है एमटीपी का, वो मेन पर्पस क्या निकलेगा? मेन पर्पस ये निकलेगा मेरे बच्चों कि अनवांटेड जो है प्रेगनेंसी नहीं होनी चाहिए। और हम ये कहेंगे कि जो है जो जो कुछ केसेस होते हैं, कुछ कुछ तो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड फेल हो जाते हैं, तो फेल्यूर ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड उसमें भी दी जा सकती है। और रेप केसेस में मैंने आपको बताया कि एक तो किसमें कि भाई वो कहे कि मेरे घर पे बहुत सारी टीम है डॉक्टर साहब, है ना, और वो परमिशन मांगे हेल्थ जो है वो हॉस्पिटल से जो है परमिशन मांगे कि भाई मेरे को तो एमटीपी करवानी पड़ेगी, घर में पहले से टीम है, तो वो मिल जाएगी परमिशन उसको। रेप केसेस में गवर्नमेंट जो है रेप केसेस वगैरह जो होते हैं उसमें अगर प्रेगनेंसी आ जाती है तो उसमें परमिशन देती है। कुछ इस तरह का डिसऑर्डर है वो, तो वहां पे परमिशन मिल जाती है। तो बेटा ये हमारा फोर चला जाएगा, आपको समझ में आ गया होगा। बाकी और देखो तो जनसंख्या का आकार बढ़ाने के लिए, जनसंख्या का आकार घटाने के लिए नहीं, अवांछित मादा बच्चे से कानूनी तौर पे छुटकारा पाने के लिए, ये सब जो है वो गलत हो जाएंगे और ये जो है फोर्थ ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से आपको ये सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं हम प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं और वो लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। सेवेंटी की अगर हम बात करें तो हमें कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को बेटा मैच करना है और कुछ भी नहीं, बड़ा ही आसान है। इसमें पहले जो है उसमें बोला गया है कि गैमेट्स को कलेक्ट कीजिए और जाइगोट बनाइए, स्पर्म और ओवा को कलेक्ट कीजिए और आप जो है क्या करेंगे कि जाइगोट बनाएंगे कहां पर, लेबोरेटरी के अंदर। इसको स्पर्म को ओवा, स्पर्म को एंटर करवाएंगे किसमें, ओवम के अंदर। तो इसको क्या बोलेंगे, इसको आईवीएफ बोलते हैं बेटा। इसको जो है अगर हम बात करें कि आईवीएफ जो है टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम जिसे आप बोलते हो, आईवीएफ जो है वो बोला जाता है। In vitro fertilization, in vitro full form उसका होगा आईवीएफ का, वो होगा इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, वो आप बोलते हैं। तो ये लीजिए, इसमें जो चला जाएगा फर्स्ट वाले में सी चला जाएगा भाई। नेक्स्ट हम देखें बेटा जाइगोट और अर्ली एम्ब्रियोन, अर्ली एम्ब्रियो जो एट ब्लास्टोमियर्स कंडीशन तक है, हम ये कहेंगे कि जाइगोट है, जाइगोट मीन्स इसमें जो है जब ओवा के अंदर स्पर्म जो है वो चला गया है तो वो क्या बन गया है, टू एन सेल जाइगोट बन गया है। या फिर उसमें क्लीवेज शुरू होने के बाद वो आठ जो है ब्लास्टोमियर्स की कंडीशन तक ही है, एट ब्लास्टोमियर्स की कंडीशन तक ही है, तब उसको क्या किया जा सकता है बेटा, उसको फैलोपियन ट्यूब में रख रख, रख सकते हैं। उसको कहां रख सकते हैं, फैलोपियन ट्यूब के अंदर जो है वो रख सकते हैं। तो इसे बोलते हैं जिफ्ट, इसे बोलते हैं GIFT, zygote intra fallopian transfer. Zygote हो या एट ब्लास्टोमियर्स तक की जो है वो कंडीशन हो एम्ब्रियो की, तो उसको कहां रखा जा सकता है, ओविडक्ट फैलोपियन ट्यूब के अंदर रखा जा सकता है और उसे बोलते हैं जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। तो ये लीजिए सेकंड के अंदर चला जाएगा बेटा ए। अगर हम बात करें कि zygote with more than eight blastomeres, अगर आठ ब्लास्टोमियर्स से ज्यादा हो गए जाइगोट में तो क्या करेंगे, उसको फिर फैलोपियन ट्यूब में नहीं रखेंगे, उसको फिर रखेंगे यूटेरस में, तो उसे कहेंगे IUET, intra uterine embryo transfer कहेंगे, IUET intra uterine embryo transfer या फिर उसे एम्ब्रियो ट्रांसफर कहेंगे। तो ये लीजिए इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर आईयूटी, है ना, आप आईयूईटी भी बोल सकते हैं, इंट्रा यूटेराइन एम्ब्रियो ट्रांसफर भी बोल सकते हैं, आईयूटी भी बोल सकते हैं, इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर भी बोल सकते हैं, है ना, यूटी भी बोल सकते हैं, यूटेराइन ट्रांसफर भी बोल सकते हैं। तो ये जो है कहानी बनेगी बेटा, इसके अंदर आ जाएगा B. Fusion of gamete within the female, female की बॉडी में, फीमेल की जो बॉडी है उस फीमेल की बॉडी के अंदर अगर जो है स्पर्म और ओवा का फर्टिलाइजेशन हो तो उसे हम बोलते हैं इन वीवो, इन वीवो जो है फर्टिलाइजेशन बोलते हैं बेटा, इन वीवो फर्टिलाइजेशन। तो इसमें आ जाएगा डी, इन वीवो फर्टिलाइजेशन। भाई टेस्ट ट्यूब के अंदर हो, लेबोरेटरी के अंदर हो, तो हम जो है इन विट्रो बोलते हैं भाई, इन विट्रो जो है अगर हम बात करें इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, और मदर के अंदर हो तो उसे इन वीवो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो ये कहानी है बेटा, हमने निकाल लिया इसका सॉल्यूशन सी ए बी और डी। तो ये लीजिए C A B D, first ही इसमें चला जाएगा बेटा सी ए बी डी। तो इसका सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा बेटा। अगला जो है क्वेश्चन का हम सॉल्यूशन करते हैं और वो हम लेते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 71। 71 हमसे क्या कह रहा है, बड़ा प्यारा handmade question, which of the following birth control method have maximum failure rate. अभी अभी हमने जो है पहले वाले सॉल्यूशन में देखे बेटा, जो प्रीवियस सॉल्यूशन किए हमने उन सॉल्यूशंस के अंदर हम देख चुके हैं कि असफलता की दर किसमें होती है सबसे ज्यादा, तो वो नेचुरल मेथड में होती है। वो जो होती है बेटा जी वो कौन से मेथड में होती है, वो नेचुरल मेथड के अंदर होती है। अब आप कहोगे सर नेचुरल मेथड, मैं बता चुका हूं आपको नेचुरल प्रीवियस सॉल्यूशन में मैं बता चुका हूं आपको कि नेचुरल मेथड के अंदर चाहे वो लैक्टेशनल एमेनोरिया हो, चाहे वो पीरियोडिक एब्स्टिनेंस हो, चाहे वो कोइटस इंटरप्टस हो, तो ये जो मेथड होते हैं नेचुरल मेथड होते हैं वो अच्छे मेथड होते हैं।
आइडियल और अच्छे मेथड होते हैं, उनमें जो है साइड इफेक्ट नहीं होता है, बट एक कहानी है और वो कहानी क्या कि उनमें फेल होने की रेट जो है वो ज्यादा होती है, फेल्योर रेट ज्यादा होती है। तो इसमें चला जाएगा बेटा प्राकृतिक विधि, नेचुरल मेथड। समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अगला जो है सॉल्यूशन हम देखते हैं और अगला सॉल्यूशन हम बढ़े किस तरफ, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर 72। बेटा क्वेश्चन नंबर 72 जो है वो अगर हम बात करें, which of the following is hormone releasing IUD. बेटा एक बात बताऊं मैं आपको, ये आईयूडी और एआरटी इंट्रायूटेराइन डिवाइसेस जो हैं और जो एआरटी हैं असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज, बेटा इतने भरमार क्वेश्चन आते हैं ना, बार बार रिपीट होते हैं, मुफ्त के मार्क्स हैं, याद कर लो इन टेक्निक्स को बहुत अच्छा सा। आप एआरटी असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज को अच्छे से याद कर लो, जिनमें गिफ्ट जिफ्ट वगैरह ये सब चीजें आती है। और आप जो है एक जो, आ, जो आईयूडीज होती हैं जिसमें हार्मोन रिलीजिंग है, कॉपर रिलीजिंग है, जिसके अंदर जो है मेडिसिनल जो है वो लेस है, मतलब नॉन मेडिकेटेड है, तो ये अच्छे से कर लो बेटा, इन्हीं पे क्वेश्चन बहुत बार बार पूछे जाते हैं। यहां पूछा गया है जो है कौन सी वाली भाई, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी, कौन सी हार्मोन मोचक आईयूडी है, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी है। तो हार्मोन जो है वो रिलीज करती है भाई कौन सी हार्मोन जो है वो रिलीज करती है एलएनजी ट्वेंटी, प्रोजेस्टासर्ट हो गई, एलएनजी ट्वेंटी हो गई। ये बेटा क्वेश्चन पूछा, पहले भी पूछा गया है, NEET के अंदर पहले भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो which of the following is hormone releasing IUD, सीधे सीधे कहेंगे अरे ये भी नहीं पता, ये तो बड़ा आसान है, ये तो है एलएनजी ट्वेंटी। चलिए अगला सॉल्यूशन लेते हैं बेटा जी हम, और अगला सॉल्यूशन हम लेंगे कौन सा वाला भाई, question number 73। Question number 73 की बात करें बेटा, full form of ICSI. ICSI ART में से असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज का जो है मेथड है, और आईसीएसआई को आप बोलते हैं intracytoplasmic sperm injection, intracytoplasmic sperm injection बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। और अगर आप जो है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन लेते हैं तो देख लेते हैं इसकी फुल फॉर्म कौन सी, कहां पे लिखी हुई है सही फुल फॉर्म। ये लीजिए, अगर हम बात करें कि इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, ये जो है आंसर इसमें चला जाएगा कि ओवा के साइटोप्लाज्म में स्पर्म को इंजेक्ट करा दिया, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। अगला हम लेते हैं बेटा, तो सेकंड ऑप्शन चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर हम लेते हैं बेटा 74। क्वेश्चन नंबर 74 जो है वो क्या कहना चाह रहा है हमसे, which feature is correctly associated with the given figure. दिए गए चित्र के लिए कौन सा सही विकल्प है।
तो बेटा सही विकल्प की अगर हम बात करें तो ये हमें तो नजर आ रहा है भाई कौन सा कॉन्डम, फीमेल कॉन्डम नजर आ रहा है तो। और ये अगर फीमेल कॉन्डम जो है नजर आ, अगर आ रहा है तो ये जो फीमेल कॉन्डम है ये कॉन्डम किससे बचाते हैं? कॉन्डम सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज से तो बचाते ही हैं, एसटीडी से तो बचाते ही हैं, स्पर्म और ओवा को नहीं मिलने देते वो तो बात है ही, फर्टिलाइजेशन नहीं होने देते वो तो बात है ही, बट हम ये कहेंगे एसटीडी से भी बचाते हैं, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड जो डिजीज होती हैं उनसे भी बचाते हैं। तो देखिए कहां पर लिखा हुआ है ये, अगर हम बात करें कि भाई फीमेल कॉन्डम बिल्कुल ठीक है, फीमेल कॉन्डम है साहब। ये लीजिए बेटा फिर से वापस वही क्वेश्चन, ये लीजिए जो है अगर हम बात करें कि भाई क्या है फीमेल, ये जो है कौन सा कॉन्डम है, कॉन्डम फॉर फीमेल। और अगर हम बात करें प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन फ्रॉम एसटीडी, तो महिलाओं के लिए कॉन्डम है जो एसटीडी के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान करता है, ये चला जाएगा। पुरुष का है ही नहीं, एसटीडी के विरुद्ध सुरक्षा प्रदान नहीं करता, नहीं करता है। आईयूडी नहीं, तो सारे जो है वो गलत हैं, जो सही है वो है सेकंड, सेकंड ऑप्शन, ये फीमेल कॉन्डम है और एसटीडी से सुरक्षा करता है। चलिए अगला सॉल्यूशन देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों, और अगला सॉल्यूशन जो है वो आ गया क्वेश्चन नंबर 75। भाई क्वेश्चन नंबर अगर 75 अगर आ गया है तो क्वेश्चन नंबर 75 क्या कहना चाह रहा है? The given figure show one of the element releasing intrauterine devices, select the option which show the correct identification of the device and its feature. दिए गए चित्र में एक तत्व को स्रावित करने वाला अंतर्गर्भाशयी यंत्र को दिखाया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा इस यंत्र के लिए सही पहचान तथा उसका लक्षण है? पहचान लो रे बेटा, कॉपर टी है रे बेटा, क्या नजर आ रहा है आपको? पढ़ा है आपने एनसीईआरटी में, कॉपर टी नजर आ रहा है बेटा। और कॉपर टी जो है वो क्या करता है, ये स्पर्म की मोटिलिटी को डिक्रीज करता है, और स्पर्म की मोटिलिटी को डिक्रीज करेगा, अगर स्पर्म को दौड़ने नहीं देगा तो कहां से फर्टिलाइजेशन करेंगे वो, कहां से निषेचन करेंगे? तो ये जो है बेटा अगर हम बात करें कॉपर टी है, बिल्कुल सप्रेस करेगा स्पर्म की मोटिलिटी को कम करेगा, उसकी फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी को जो है वो कम करेगा। तो पहला ही ऑप्शन चला जाएगा कि ये कॉपर टी है, और कॉपर टी क्या करता है, शुक्राणु की गतिशीलता और निषेचन क्षमता को घटाता है। बाकी तो और तो है ही नहीं, और तो, तो कॉपर सेवन है, लिपेस लूप है, एल एन जी ट्वेंटी है, तो ये तो, तो होंगे नहीं, कॉपर टी है तो, तो बेटा ये चला जाएगा सी यू टी, कॉपर टी, ये लीजिए। और क्या करेगा, स्पर्म की मोटिलिटी को डिक्रीज करेगा। आगे बढ़ती है हमारी कहानी मेरे प्यारे बच्चों, और आगे जो है हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 हमने लिया, Identify the most popular contraceptive, जो क्या करेगा भाई, जो है सबसे प्रचलित गर्भ निरोधक को पहचानिए जिसके लक्षण नीचे दिए गए हैं। हम्म, ठीक है, पढ़ लेते हैं। ये सहवास में अवरोध उत्पन्न नहीं करते हैं। They does not interfere the act of coitus, ठीक है। They are effective barriers for insemination, ये वीर्य सेचन के लिए प्रभाव, प्रभावी अवरोध हैं। They are effective barrier for insemination, insemination नहीं होने देंगे। दे प्रिवेंट द एसटीडी, ये एसटीडी को रोकते हैं, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज को रोकते हैं। हाँ भाई रोकते हैं, बिल्कुल सही है। और पॉपुलर भी तो हैं, सबसे बड़ी बात पॉपुलर भी हैं, तो पॉपुलर जो है वो अपन को निकालना है। तो बेटा पॉपुलर में तो आपकी एनसीईआरटी ने, हम इसको एनसी, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग करेंगे। अगर हम बात करें किसके अकॉर्डिंग करेंगे, इसको एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग करेंगे बेटा। और एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही करेंगे तो हम ये कहेंगे कि सबसे फेमस कॉन्डम, सबसे फेमस पॉपुलर जो कॉन्डम है, सबसे पहले हम यहाँ पे गए प्रचलित पे गए, सबसे पॉपुलर पे गए, और पॉपुलर कौन सा, निरोध। तो निरोध के बारे में देख, देखें कि निरोध क्या सहवास में कोई अवरोध करता है, क्या अवरोध करता है? पतली सी परत होती है वो तो, लेटेक्स की या रबर की पतली सी परत होती है, क्या अवरोध करेगा उसमें, तो कुछ नहीं। और डिफरेंट टाइप्स के कॉन्डम आते हैं। और निरोध तो जो है वो बड़ा फेमस है, ये तो निरोध तो जो है वो गवर्नमेंट जो है वो आ, इस, इसको जो है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में मिलते भी हैं, इजीली अवेलेबल होते हैं। इफेक्टिव है बैरियर मेथड जो इंसेमिनेशन को रोकेंगे। हाँ बीच में ये अगर परत आ गई तो ये स्पर्म जा रहा है, ओवा से नहीं मिलने देगा, बिल्कुल इफेक्टिव तो है। They prevent the STD, sexual transmitted disease. अगर जो है एक्सटर्नल जेनाइटेलिया पे कॉन्डम अगर है तो वो कॉन्डम क्या होता है, एसटीडी से बचाता है। सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज जो है, एसटीडी से बचने का जो तरीका होता है वो होता है जीवन में एक ही जो है वो सेक्सुअल पार्टनर होना चाहिए और कॉन्डम्स का या फिर कॉन्डम्स का यूज होना चाहिए। तो बेटा ये जो है एसटीडी से तो बचाता ही है, तो ये निरोध आ गया बेटा। हालांकि आप कहोगे सर यहाँ पे और भी तो ये फीमेल कॉन्डम जो डायफ्राम है, वोल्ट है, सर्वाइकल के है, ये सब फीमेल कॉन्डम है, ये फीमेल कॉन्डम भी तो जो है ये सब चीजें जो है वो कर रहे हैं बेटा, ये सब तो कर रहे हैं। लेकिन जो पॉपुलर की बात आती है तो पॉपुलर कौन सा है, तो मेल कॉन्डम निरोध बड़ा पॉपुलर है। ये निरोध जो है बड़ा पॉपुलर है बेटा, है ना। जितना इनका यूज है, जिनका इतना यूज है, सबसे ज्यादा तो निरोध का यूज होता है बेटा। खैर आगे बढ़ते हैं, सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं हम और आगे जो कहानी है भाई, कहानी कौन सी है, 77 पर आ गए हैं अपन बेटा। 77 पर आ गए हैं तो 77 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी एसटीडीज के विरुद्ध रोकथाम के लिए सही विधि है? Which of the following may be the preventive method against the STD? अच्छा, एसटीडी को प्रिवेंट करना भाई, एसटीडी को रोकना है और उसके लिए जो है सबसे अच्छा जो है क्या करना चाहिए, अनजान साथी के साथ लैंगिक संपर्क की उपेक्षा करनी चाहिए। क्यों? अनजान साथी के साथ तो बिल्कुल नहीं भाई, अवॉइडिंग करना चाहिए सेक्सुअल कॉन्टेक्ट किसके साथ? अननोन पार्टनर। अननोन पार्टनर के साथ सेक्सुअल जो है वो कॉन्टेक्ट वो नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही है साहब ये भी। बेटा हम ये कहेंगे कि लाइफ में एक ही जो है सेक्सुअल पार्टनर होना चाहिए। आगे कहानी क्या पड़ती है? Use of condom during coitus, सहवास के समय कॉन्डम का उपयोग हो। अगर हम बात करें कि कॉन्डम का अगर उपयोग होगा तो आपको पता है कॉन्डम से जो है वो स्टडी से बचा जा सकता है, बिल्कुल बचा जा सकता है, तो ये भी हो गया इसके अंदर। In case of infection improper treatment, संक्रमण हो जाने के बाद अनुपयुक्त चिकित्सा। अरे भाई इम्प्रॉपर क्यों, प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, तो ये तो गलत हो जाएगा, है ना बेटा। तो इसमें जो आंसर हो गया वो हो गया बोथ वन एंड टू। आंसर जो हो गया बेटा वो हो गया both one and two. One and two जो है इसमें आंसर चला जाएगा। बड़ा आसान है, आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बच्चों। अगली कहानी की तरफ बढ़े। अगली कहानी है क्वेश्चन नंबर 78। बेटा जी क्वेश्चन नंबर 78 की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 78 भाई ये लीजिए, आ जाइए 78। बेटा जी अगर हम बात करें 78 की तो इसमें क्या कहानी है मेरे प्यारे बच्चों। Gift is a suitable ART which is used for those female which, बेटा गिफ्ट क्या है? गिफ्ट गिफ्ट ही है। जिस फीमेल के अंदर ओवा नहीं बन रहा है उसको किसी दूसरी फीमेल से ओवा गिफ्ट कर दिया जाता है, उसकी फैलोपियन ट्यूब में रख दिया जाता है, वो गिफ्ट कर दिया। गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, इसको बोलते हैं gamete intrafallopian transfer. Intrafallopian transfer तो आ रहा है, फैलोपियन ट्यूब के अंदर रखा जाता है। किसको? गैमेट को। गैमेट कौन सा? ओवा, ओवम। अगर फीमेल के अंदर जो है ओवम नहीं बन रहा है, फीमेल के अंदर क्या नहीं बन रहा, ओवम नहीं बन रहा है, तो दूसरी फीमेल से ओवम लेके रख देंगे उसमें, तो वो गिफ्ट हो जाएगा बेटा। तो देखो निकाल लेते हैं हम। अगर हम बात करें कि इसमें कौन सा वही चला जाएगा, पहला हम देखते हैं शरीर में निषेचन, शरीर में निषेचन के लिए उपयुक्त वातावरण नहीं रखती है, नहीं है, गलत हो जाएगा। अंडाणु को उत्पन्न करने में अक्षम है, हाँ ये सही है कि are unable to produce ovum, ovum को प्रोड्यूस नहीं कर सकती वो, और इसीलिए उसको जो है गिफ्ट किया जा रहा है उस दूसरी फीमेल से गैमीट, दूसरे फीमेल से ओवम लेकर गैमीट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर जो है वो गिफ्ट किया जा रहा है। तो ये बच्चों कहानी है, है ना। बाकी तो जो है वो गलत हो ही जाएंगे बेटा। ये भ्रूण के आरोपित होने के लिए अनुपयुक्त है, नहीं। वृद्धि कर रहे भ्रूण को पोषण प्रदान करने के लिए अक्षम है, नहीं। बेटा इसके अंदर जो है सीधी सीधी आप बात ध्यान रखना आप तो, कि अगर ओवम नहीं बन रहा है फीमेल के अंदर तो दूसरी फीमेल से ओवम लेकर और उसके फेलोपियन ट्यूब के अंदर रखना, ये गिफ्ट कहलाता है। तो आंसर सीधा सीधा चला जाता है सेकंड। अगले सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अगला सॉल्यूशन है 79, क्वेश्चन नंबर 79 का। Most of the sexual transmitted disease are completely curable if detected early and treated properly. Which one is, which one is related to above statement?
ज्यादातर जो होती है, अगर हम बात करें कि इसमें इस क्वेश्चन में बोला गया है कि भाई ज्यादातर जो, अ, एसटीडीज होती हैं, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज होती हैं, वो अगर प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट किया जाए तो वो ठीक हो जाती हैं। प्रॉपर ट्रीटमेंट किया जाए तो क्या हो जाती हैं, ठीक हो जाती हैं। हालांकि ऐसी भी है जो ठीक नहीं होती है। कौन सी ठीक नहीं होती भाई? एड्स जो है वो ठीक नहीं होता है, हेपेटाइटिस बी जो है वो ठीक नहीं होता है, जेनाइटल हर्पीज वो ठीक नहीं होता है, नॉर्मल हर्पीज हो जाता है, जेनाइटल हर्पीज नहीं होता। तो अगर हम बात करें कि बच्चों यहां पर क्या आंसर जाने वाला है, हेपेटाइटिस बी ठीक नहीं होती है साहब, जेनाइटल हर्पीज नॉर्मल हर्पीज हो जाती है, जेनाइटल हर्पीज ठीक नहीं होती है, एचआईवी इन्फेक्शन एड्स वो ठीक नहीं होता है, हाँ गोनोरिया ठीक हो जाएगा, गोनोरिया ठीक हो जाएगा, तो फोर्थ पे चला जाएगा। अधिकांश लैंगिक रूप से स्थानांतरित रोग आरंभिक अवस्था में पहचान लिए जाने तथा समुचित उपचार के द्वारा उपचारित किए जा सकते हैं, उपरोक्त कथन से संबंधित है। उपचार से उपचारित किया जा सकता है किसको? गोनोरिया को। तो आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बेटा। आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे बच्चों, आगे हम बढ़े क्वेश्चन नंबर जो है 80 की तरफ बढ़े और क्वेश्चन नंबर 80 जो है वो हमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है which is wrong about oogenesis, अंडजनन के बारे में कौन सा गलत है। बेटा अंडजनन के बारे में कौन सा गलत है निकाल लेते हैं एक एक। Multiplication division completed during embryonic stage, गुणन अवस्था भ्रूणी अवस्था के दौरान ही पूर्ण हो जाती है। ठीक है भाई, ये तो जो है अगर हम बात करें ये बात सही है। अगर हम बात करें रॉन्ग ढूंढना है ना अपन को, हम्म, रॉन्ग ढूंढना है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। हम ये कहेंगे arrested at prophase first of meiosis first before puberty. अगर यौवन काल आएगा उससे पहले वो कहां पे अरेस्ट रहता है, वो अरेस्ट रहता है मियोसिस फर्स्ट के प्रोफेज फर्स्ट पर अरेस्ट रहता है ऊजेनेसिस, ठीक है ना। प्यूबर्टी आने के बाद, यौवन काल आने के बाद वो आगे बढ़ता है, बट वहां पे वो अरेस्ट रहता है, तो ये वाला भी बेटा सही हो जाता है। It has multiplication, growth and maturation first before of entry of sperm. इसमें मल्टीप्लिकेशन फेज होता है, ठीक है, ग्रोथ फेज होता है, ठीक है, मैचुरेशन फर्स्ट भी होता है, अगर स्पर्म की एंट्री नहीं हो उससे पहले मैचुरेशन फर्स्ट भी होता है, वो भी ठीक है। स्पर्म की एंट्री होने के बाद सेकंड होता है, इसलिए मैचुरेशन फर्स्ट है यहाँ पे। तो ये सारी चीजें भी जो है वो सही हो जाती हैं। नेक्स्ट बेटा, maturation division second occurs before fertilization. भाई बिफोर फर्टिलाइजेशन लिखो या एंट्री ऑफ स्पर्म लिखो, तो बच्चों अगर हम कहेंगे maturation division second occurs before fertilization, नहीं, फर्टिलाइजेशन का जो प्रोसेस है उसी में मैच्योरेशन डिवीजन सेकंड होता है। जो फर्टिलाइजेशन स्पर्म की एंट्री हो जाती है और स्पर्म की एंट्री हो जाती है उसके बाद जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस शुरू हो गया, मतलब उसकी तैयारियां शुरू हो गई फर्टिलाइजेशन की, हालांकि कंप्लीट नहीं हुआ है बट फर्टिलाइजेशन शुरू हो गया, तो फर्टिलाइजेशन में ही क्या होगा, मैच्योरेशन डिवीजन सेकंड होगा, बिफोर नहीं। तो बेटा ये जो है अगर हम बात करें ये गलत हो जाता है। तो बेटा हमें रॉन्ग ही ढूंढना है, तो रॉन्ग जो है ये कहानी बन गई यहाँ पे, ये फोर जो है ऑप्शन चला गया। तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों।
अगला क्वेश्चन हम लेते हैं और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 की बच्चों बात करो तो देखो ध्यान से क्या कहानी है। Which feature of embryonic development occurs before other three? भ्रूणीय परिवर्धन का कौन सा लक्षण अन्य तीन से पहले होता है? बेटा सबसे पहला अगर आप देखो कि सबसे पहले महीने में सबसे पहला जो है जो काम जो होता है फर्स्ट मंथ में वो कौन सा होता है? फॉर्मेशन ऑफ हार्ट, ये धक धक मशीन धक धक करने लगा। तो हम ये कहेंगे बेटा कि भ्रूणीय परिवर्तन में ये तीन से पहले अगर कोई होगा तो कौन सा होगा? हृदय का बनना। हम ये कहेंगे इन तीनों ऑप्शन से पहले जो होगा वो होगा फॉर्मेशन ऑफ हार्ट। तो ये कहानी शुरू होती है बेटा पहले महीने में ये कहानी शुरू हो जाती है। इन सबसे पहले ये जो है फॉर्मेशन ऑफ हार्ट की फर्स्ट ट्राइमेस्टर मतलब, तो वहां पे जो है फॉर्मेशन ऑफ हार्ट जो है वो बच्चों कहानी बन जाएगी। नेक्स्ट हम लेते हैं इसके अंदर और वो लेते हैं हम कौन सा क्वेश्चन नंबर जो है अगर हम ले लेते हैं कौन सा वाला, नेक्स्ट वाला भाई कौन सा है, 82। बेटा क्वेश्चन नंबर 82 अगर हम लें तो क्वेश्चन नंबर 82 हमें क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 82 हमें कह रहा है कि फर्स्ट और सेकंड को जो है वो मिलान कीजिए आप, स्तंभ कहते हैं भाई, कॉलम, स्तंभों का मिलान करते हैं भाई। और स्तंभों का अगर हम मिलान करें तो सबसे पहले पिल्स, भाई पिल्स क्या करेगी? पिल्स जो है अगर हम बात करें कि भाई ये जो है प्रिवेंट्स ओवुलेशन, वासेक्टोमी तो सेकंड हो जाएगा यहाँ पे। अगर हम बात करें कॉन्डम, कॉन्डम क्या करेगा भाई? कॉन्डम की अगर हम बात करें तो प्रिवेंट स्पर्म रीचिंग सर्विक्स, वहां तक जो है नहीं जाने देगा, तो इसमें थर्ड हो जाएगा। अगर हम बात करें इसके अंदर जो है वासेक्टोमी, वासेक्टोमी जो है वो क्या होगा कि वासेक्टोमी होने के बाद सीमन के अंदर स्पर्म नहीं होंगे, क्योंकि वास डिफरेंस को बांध के कट कर दिया जाता है। तो जो अगर हम कहें कि भाई जो एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड से जो सेमिनल प्लाज्मा जो सीमन जो आ रहा है उसके अंदर सीमन तो आ रहा है बट उसमें स्पर्म नहीं है। वास डिफरेंस को बांध के कट कर दिया ना, जो टेस्टिस से जो है स्पर्म लाता है उसको बांध के कट कर दिया तो स्पर्म नहीं आ रहे। हाँ, एसेसरी ग्लैंड्स का जो फ्लूइड आ रहा है उसे सीमन तो बोल ही सकते हो बट सीमन के अंदर स्पर्म नहीं होंगे। तो ये जो है बेटा कहानी वासेक्टोमी के अंदर जो है बन जाएगी, फोर्थ ऑप्शन चला जाएगा। और अगर हम बात करें सीयूटी कॉपर टी, तो कॉपर टी क्या है? कॉपर टी बेटा आईयूडी है, इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस है। तो इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस जो है वो आईयूडी है, तो ये लीजिए जो है फोर्थ। तो ये जो है बेटा सॉल्यूशन इसका बना है second, third, fourth and first. ये लीजिए कौन सा आ गया, ये वाला आ गया मेरे ख्याल से सेकंड, थर्ड और फोर्थ और फर्स्ट। तो इसका आंसर चला जाएगा बेटा जी सेकंड, सेकंड आंसर चला जाएगा। फिर से बता देता हूं बेटा जी, आपको कॉलम मैच करना है तो कॉलम मैच करना है तो कॉपर टी आईयूडी है, यह लीजिए कॉपर टी जो है वो आईयूडी है। फर्स्ट के अंदर अगर हम बात करें तो फर्स्ट के अंदर जो है वो क्या आ गया, ये लीजिए जो है अगर डी के अंदर क्या आ गया, डी के अंदर जो है वो फर्स्ट आ गया है। अगर हम बात करें वासेक्टोमी, तो वासेक्टोमी जो है वो क्या है, वासेक्टोमी जो है होने के बाद जो है स्पर्म नहीं रहेंगे किसमें, सीमन के अंदर स्पर्म नहीं रहेंगे, तो सी के अंदर जो है वो फोर्थ आ गया, तो सी के अंदर ये फोर्थ आ गया, ठीक है। कॉन्डम क्या करेगा, condom prevent sperm reaching cervix, cervix तक जो है वो विजाइना में जब हम ये कहते हैं कि मेल फीमेल में कोइटस हो रहा है, कॉपुलेशन हो रहा है और मेल ने स्पर्म छोड़े, तो स्पर्म जो छोड़ता है वो विजाइना सर्विक्स वहीं पर जो छोड़े स्पर्म जाएंगे, वो कैसे जाएंगे, वो अगर बीच में कोई लेटेक्स की जो है वो रबर की परत है अगर कोई चढ़ी उस पर जो है एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के ऊपर, तो जा नहीं पाएंगे। तो कॉन्डम अगर है तो कॉन्डम में ही रह जाएंगे, वो जा नहीं पाएंगे। तो हम ये कहेंगे बेटा ये जो है इसमें थर्ड आ गया, किसके अंदर, बी के अंदर जो है वो थर्ड आ गया। फर्स्ट के अंदर अगर हम बात करें कि अगर ए के अंदर आप पिल्स के अंदर अगर आप देखो तो प्रिवेंट करेगा ओवुलेशन को, तो ये जो है कहानी है बेटा, और ये आपका सॉल्यूशन बन जाता है, इसमें आंसर आ जाता है सेकंड। अगले सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं बेटा, और अगले सॉल्यूशन की तरफ बेटा ये सब चीजें हम क्लास में फिर से बता रहा हूँ, ये सब चीजें क्लास में बहुत एनर्जेटिक फॉर्म में पढ़ते हैं। अभी हम सिंपली यहाँ पे सॉल्यूशन देख रहे हैं, सॉल्यूशन बना रहे हैं, तो मेरे ख्याल से आपको पूरा सभी सॉल्यूशन समझ में आ रहे होंगे प्यारे बच्चों। अगले सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं हम, और वो आता है कौन सा भाई, 83। क्वेश्चन नंबर 83 की बात करें बच्चों, which of the following is not the function of placenta. भाई प्लेसेंटा अपरा का जो है कार्य कौन सा नहीं है। अपरा की बात करें, ये यह भ्रूण में से कार्बन डाइऑक्साइड तथा व्यर्थ पदार्थों को बाहर निकालने में सहायता करता है। It facilitate removal of carbon dioxide and waste material from embryo. ठीक है साहब, यहां पे क्या ढूंढना है अपन को, which of the following is not the function, not लिखा हुआ है बेटा, तो ये तो सही है। The secrete oxytocin, अरे भाई ड्यूरिंग पार्चुरेशन ऑक्सीटोसिन कहां सिक्रेट करता है भाई? ऑक्सीटोसिन तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी का जो है वो हार्मोन है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी सिक्रेट करती है, और वैसे उसको बना के कौन देता है, बना के उसको देता है हाइपोथैलेमस। तो बेटा ये तो जो है वो गलत हो जाएगा। अगला भी पढ़ लेते हैं हम। It facilitate supply of oxygen and nutrients to embryo, embryo तक ऑक्सीजन की न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता है, ऑक्सीजन और पोषक उपलब्ध कराता है भ्रूण को, बिल्कुल सही है, उपलब्ध कराता है। It secrete oestrogen, हाँ बेटा अगर हम बात करें प्लेसेंटल हार्मोन में आप देखते हो तो प्लेसेंटल हार्मोन में एचसीजी है, एचपीएल है, हम्म, उसके अलावा जो है अगर हम बात करें कि भाई उसके अलावा क्या है कि उसके अलावा अगर हम बात करें रिलैक्सिन तो मेनली ओवरी, मेनली एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ओवरी। अगर हम बात करें कि भाई और कौन सा और जो है एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन भी ये कर देता है, तो ये लीजिए बच्चों हम ये कहेंगे कि ये भी सही हो जाएगा।
यहां पर जो रॉन्ग हमें जो है गलत जो ढूंढना है बेटा, और वो गलत ढूंढना है कि अपरा का कार्य नहीं है, नहीं ढूंढना है, तो वो है ये वाला अपरा का कार्य नहीं है, ये वाला it secrete oxytocin, नहीं ऑक्सीटोसिन सिक्रेट नहीं करता है। तो आपको समझ में आ गया होगा बड़ा आसानी से बेटा। अगले जो है वो सॉल्यूशन की तरफ बढ़े और वो आएगा क्वेश्चन नंबर 84। 84 क्या कह रहा है, ectopic pregnancies are referred to as. अब ये जो ऐसी सगर्भता जो आ, मतलब जहां पर होनी चाहिए थी वहां पर नहीं हुई है, तो उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी। एक्टोपिक प्रेगनेंसी होती है कि जहां पर इम्प्लांटेशन, इसको सही शब्दों में अगर हम बात करें तो इम्प्लांटेशन कहां होता है, एम्ब्रियो, अगर हम बात करें मदर के वॉम में, मां की कोख में जो है एंडो, उसके एंडोमेट्रियम के अंदर होता है, तो वहां तो आप जो है बोल सकते हो कि प्रेगनेंसी हो गई। बट उसके अलावा अगर कहीं और हो गया, कहीं और, कहीं पे भी आपको सर फेलोपियन ट्यूब में, हाँ कहीं और भी जो है वो हो गया, एक्टोपिक प्रेगनेंसी है वो। तो एक्टोपिक प्रेगनेंसी जो है वो बात, बात करते हैं हम कैसे हो जाती है भाई, biology is a science of exceptions, अपवादों का विज्ञान है बायोलॉजी, तो बेटा उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहेंगे। तो अगर हम बात करें कि भाई इसके अंदर क्या कहानी जो है वो बन रही है कि इसके अंदर जो ऑप्शन जा रहा है वो जा रहा है कि इम्प्लांटेशन जो हो गया है, बेटा एक सेकंड वापस ले आता हूं मैं इसको। इम्प्लांटेशन हो गया है वो कहां पर होगा, implantation of embryo, implantation of embryo at site other than uterus, कि यूटरस के अलावा कहीं पर भी हो गया, गर्भाशय के अतिरिक्त भ्रूण का किसी अन्य स्थान पर अंतरोपण, जो आरोपण हुआ है वो गर्भाशय में न हो और कहीं हो जाए तो उसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोल सकते हो। तो ये कहानी आपको ध्यान रखनी है बेटा इसके अंदर, ये इसका सॉल्यूशन है। अगली कहानी की तरफ हम बढ़ते हैं आगे, और अगली कहानी हमारा है क्वेश्चन नंबर आ गया 85। क्वेश्चन नंबर 85 क्या कह रहा है भाई हमसे, which of the following following is seen in pregnancy test, निम्न में से कौन सा सगर्भता परीक्षण में देखा जाता है। बेटा होता क्या है मेरे प्यारे बच्चों कि प्लेसेंटा का जो है हार्मोन एचसीजी भी होता है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिक हार्मोन, और वो क्या करता है कि वो जो है गोनाड्स का डेवलपमेंट कराता है एम्ब्रियो के अंदर, एम्ब्रियो के अंदर गोनाड्स का डेवलपमेंट कराता है। मेल एम्ब्रियो बन रहा है तो मेल गोनाड बनाएगा, फीमेल एम्ब्रियो बन रहा है तो फीमेल गोनाड बनाएगा, जनदों का विकास करवाता है। तो बच्चों हम ये कहेंगे लेकिन इसकी एक्सेस क्वांटिटी, इसकी ज्यादा जो मात्रा होती है वो गर्भवती महिला के मूत्र में आ जाती है, प्रेग्नेंट वुमेन के जो है यूरिन के अंदर वो आ जाती है। तो उसी से किया जाता है क्या, एचसीजी टेस्ट, उसी से किया जाता है प्रेगनेंसी टेस्ट। अगर यूरिन में एचसीजी है, प्लेसेंटल हार्मोन एचसीजी है, प्रेग्नेंट वीमेन में, है ना, मदर के अंदर, तो हम ये कहेंगे वो प्रेग्नेंट है। तो ये लीजिए जो है, अगर हम बात करेंगे एचसीजी इन यूरिन, सीधा सीधा जो है वो चला जाता है बेटा इसमें कि मूत्र में अगर एचसीजी है, एचसीजी इन यूरिन है तो प्रेगनेंसी टेस्ट हो गया, एचसीजी टेस्ट हो गया, वो जो मादा है वो गर्भवती है, वो जो है फीमेल जो है वो प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट है। इसे इस प्रेगनेंसी टेस्ट को चाहे एचसीजी टेस्ट को, बात एक ही है। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करें। Which of the following method of contraception is highly effective but has poor reversibility? गर्भ निरोधक की कौन सी विधि बहुत ही प्रभावशाली है पर इनमें पूर्व स्थिति लाने के लिए संभावना बहुत ही कम होती है? बेटा प्रभावशाली, सबसे प्रभावशाली पे ध्यान दें हम यहाँ पर, हम ये कहेंगे हाईली इफेक्टिव पे ध्यान दें हम यहाँ पर। बेटा हाईली जो इफेक्टिव है वो है स्टरलाइजेशन। स्टरलाइजेशन की अगर हम बात करें, ये लीजिए, अगर हम बात करें स्टरलाइजेशन की, अगर हम बात करें तो स्टरलाइजेशन जो मेथड है बेटा ये बंध्यकरण मेथड है। इसमें क्या होता है कि बंध्यता उत्पन्न हो जाती है। हम ये कहेंगे यहां पर आप ये कहोगे सर पुअर रिवर्सिबिलिटी क्यों लिखा हुआ है, इरिवर्सिबल क्यों नहीं लिखा हुआ? बेटा हम ये क्या करते हैं, इसमें स्टरलाइजेशन मेथड में दो मेथड है आपके। मेल के अंदर जो होता है वो होता है कि वास डिफरेंस को बांध के कट कर देना, वासेक्टोमी। फीमेल के अंदर होता है फेलोपियन ट्यूब को बांध के कट कर देना, ट्यूबेक्टोमी। अगर बांध दिया, कट नहीं किया, खुल जाए कभी, पुअर रिवर्सिबल। हम ये कहेंगे बांध के कट कर देंगे, कंप्लीटली इरिवर्सिबल हो जाएगा। तो बेटा हम ये कहेंगे डिपेंड करता है कि भाई अगर जरूरत हुई कभी जो है, पहले के टाइम पे होता था कि जरूरत हुई कभी कभी खुलवाने की, तो वो बात अलग है कि वो उसको बांध के जो है वो बांध के और छोड़ दिया है ना बेटा, और बांध के अगर कट कर देंगे तो इरिवर्स, फिर तो इरिवर्सिबल ही हो जाएगा। तो बेटा कहने का मतलब यह है कि पुरुष नसबंदी और मादा नसबंदी इसको हम कहते हैं, ये स्टरलाइजेशन मेथड होता है, ये जो है बंदेकरण मेथड होता है। नर भी बंदे हो जाता है इस विधि के द्वारा, मादा भी बंदे हो जाती है, आगे जनन क्षमता नहीं रहती है, आगे वो जो है अपनी संतति उत्पन्न नहीं कर पाते हैं। तो यहां पर सबसे प्रभावशाली मेथड, प्रभावशाली कौन सा है भाई? प्रभावशाली तो बंदेकरण मेथड है, जिसके बाद जो है बहुत कम संभावना है, संभावना ही नहीं रहती है, और संभावना बस इतनी रहती है कि कभी अगर कट नहीं किया तो खुल जाए तो वो, अभी तो ऐसा नहीं होता बेटा, अभी तो अच्छे से अच्छी सर्जरी जो है वो बढ़िया से हो जाती है। तो हम ये कहेंगे कि ये कहानी है कि इसके अंदर स्टरलाइजेशन मेथड हो जाएगा बेटा जी। प्यारे बच्चों हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 87, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। यहाँ पर बेटा थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ती है। पता है कैलकुलेटिव क्वेश्चन आपके कितने आते हैं जूलॉजी में, किस तरह के आते हैं?
कभी कभी कभार अगर आए तो सिर्फ प्लस माइनस करना होता है और कुछ नहीं, नथिंग। अरे बड़ी बड़ी कैलकुलेशन फिजिक्स में करवाएंगे ना, यहाँ थोड़ी करवाएंगे। यहाँ तो छोटी मोटी कैलकुलेशन आती है बेटा, है ना। कभी कभार एक आध कोई क्वेश्चन आ जाए कैलकुलेटिव तो वो प्लस माइनस करना होता है आपको, और कुछ नहीं है। हमेशा सेट करके रखें माइंड में। बेटा यहां पर अगर हम बात करें कि हंड्रेड जो है वो सेकेंडरी oocyte दिया हुआ है, कितने ओवा बनेंगे भाई इससे जो है अगर हम बात करेंगे कि आपसे पूछा गया है कि भाई इससे जो ओवा बनेंगे वो कितने जो है ओवा बनेंगे, कितने ओवा बनेंगे। और अगर हम बात करें सेकेंडरी जो है वो स्पर्मेटोसाइट दिया हुआ है तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से कितने जो है वो स्पर्म बनेंगे, ये आपसे पूछा गया है। बेटा ओवा जो होता है ना, वो ओवा चाहे प्राइमरी oocyte से आपसे पूछा जाए, चाहे आपसे जो है सेकेंडरी oocyte से पूछा जाए, चाहे आपसे ऊटिड से पूछा जाए, कुछ भी पूछा जाए, ओवा जो बनता है एक बार में एक ही ओवा बनता है, हर महीने एक ओवा बनता है। तो आपको कुछ नहीं करना, एक से ही मल्टीप्लाई करना होता है। प्राइमरी कितनी ही प्राइमरी से पूछे वो, कितनी ही सेकेंडरी से पूछे वो, कितने ही ऊटिड से पूछे वो, हमेशा वन से मल्टीप्लाई करना होता है। तो आंसर एज it is आएगा। हंड्रेड सेकेंडरी oocyte है तो हंड्रेड ओवा बनेंगे साहब। ये लीजिए, खत्म कहानी। बच्चों अगर हम बात करें वो स्पर्मेटोजेनेसिस में पूछे आपसे, तो देखो स्पर्मेटोजेनेसिस में ये कहानी होती है बेटा कि प्राइमरी जो स्पर्मेटोसाइट होती है ना, वो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है उससे तो बनते हैं जो है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से तो चार जो है स्पर्म बनते हैं। कितने स्पर्म बनते हैं भाई, आप ध्यान रखिएगा कि चार जो है वो स्पर्म प्राइमरी है तो उसको मल्टीप्लाई करना है आपको चार से। और अगर जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, तो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बेटा पूरा का पूरा मैं स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस भी लिख सकता हूं यहाँ पे, लेकिन ऑलरेडी आपको पता होगा। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट जो होती है वो हैप्लोइड सेल होती है, ये तो ये तो टू एन सेल होती है, ये हैप्लोइड सेल होती है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। और इसको आपसे आपको मल्टीप्लाई करना होता है दो से। क्यों? क्योंकि एक सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट से दो स्पर्म बनते हैं तो दो से मल्टीप्लाई करना होता है। जितने भी नंबर्स दे, प्राइमरी दे तो चार से मल्टीप्लाई कीजिए, सेकेंडरी दे तो दो से मल्टीप्लाई कीजिए। और अगर वो आपको जो है स्पर्मेटिड दे, क्या दे भाई आपको, स्पर्मेटिड दे, तो स्पर्मेटिड को आपको मल्टीप्लाई करना होता है वन से। तो ये कहानी है बेटा, अब देख लो, निकाल लो आप इसमें। अगर प्राइमरी दिया हुआ है तब तो आप चार से मल्टीप्लाई करोगे, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट दिया हुआ है तो दो से मल्टीप्लाई करोगे। यहां पर क्या दिया हुआ है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है तो जितनी दिए हुए हैं उनको दो से मल्टीप्लाई कर दो। हंड्रेड जो है वो दिए हुए हैं तो दो से मल्टीप्लाई कर दो, टू हंड्रेड आ जाएगा। तो देखो दो, दो सौ स्पर्म और सौ ओवा कहाँ दे रखे हैं, तो दो सौ स्पर्म और सौ ओवा ये दे रखे हैं, ये लीजिए सेकंड चला जाएगा इसमें आंसर। तो ये कहानी है बेटा, इससे इस तरह से आप आसानी से निकाल सकते हो। ऊजेनेसिस में तो कुछ नहीं करना, एक से मल्टीप्लाई।
स्पर्मेटोजेनेसिस में आपको प्राइमरी है तो चार से मल्टीप्लाई, सेकेंडरी है तो दो से मल्टीप्लाई, बस और कुछ नहीं। रिवर्स पूछ ले तो रिवर्स पूछ ले तो अगर हम ये कहें कि भाग देना है तो भाग देना है तो यहां तो वही आंसर आएगा एक से ही, और यहां पर भाग देना है तो आप भाग दोगे किसका, कि आपसे उल्टा पूछ लिया जाए भाई इतने स्पर्म है कितने जो है वो कि, कितनी जो है सेल से बनेंगे, तो आप जो है भाग दे दीजिए दो का और चार का। तो ये इस तरह से बेटा सॉल्यूशन है। मेरे ख्याल से आप लोग जो है मैथमेटिकल कैलकुलेशन तो छोटी मोटी चिन्नी मिन्नी तो बड़े आसानी से कर लेते हो, है ना। तो ये इसका सॉल्यूशन। नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर हम देखते हैं बेटा, अगला क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा भाई? Question number 88, double eight, which of the following is not non steroid preparation. निम्न में से कौन सा नॉन स्टेरॉइडल जो है उससे निर्मित नहीं है, बनावट नहीं है। तो नॉन स्टीरॉइड प्रिपरेशन की अगर हम बात करें बेटा, एक सेकंड रे बेटा, 88 क्वेश्चन है, ये लीजिए 88 क्वेश्चन बेटा। वो है कौन सी? सहेली। बेटा सहेली जो है वो डेवलप की किसने? CDRI Lucknow, central drug research institute Lucknow ने। और ये जो है आपकी संजीवनी जो है वो सीधे सीधे लिखती है कि नॉन स्टेरॉइड जो है कॉन्ट्रासेप्टिव पिल है, और वो है बेटा सहेली। तो इसका आंसर जो जाता है वो जाता है सहेली। अगला क्वेश्चन लेते हैं बच्चों, और अगला क्वेश्चन हम ले 89, which of the following can be used as emergency contraceptive in some cases. निम्नलिखित में से किसको कुछ परिस्थितियों में आपातकालीन गर्भ निरोधक के रूप में उपयोग में लाया जा सकता है? बेटा यहां जो ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहां ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग एक ही जाता है, वो जाता है, और वो कौन सा जाता है भाई? वो जाता है इंजेक्शन किसका? प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन के मिक्सर का। ये लीजिए injection of progesterone and estrogen, ये जाता है यहाँ पे, तो बस Best ऑप्शन यही है, इसके अलावा तो कुछ है नहीं यहाँ पे। तो ये लीजिए इमरजेंसी में आप जो है कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड में एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन का इंजेक्शन भी दे सकते हैं इमरजेंसी में, वो जो है प्रोजेस्ट्रॉन प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन ऑप्शन चला जाएगा। अगला जो है सॉल्यूशन देखते हैं बेटा हम, और अगला solution question number 90, which human embryonic stage is without a cavity. भाई जिसमें ऐसा एम्ब्रियोनिक स्टेज जिसमें कैविटी नहीं है, और ऐसा एम्ब्रियोनिक स्टेज जिसमें कैविटी नहीं है वो कौन सा है? सॉलिड बॉल ऑफ ब्लास्टोमियर्स क्या होती है भाई? मोरुला होती है। तो ये लीजिए जो है बच्चों, अगर हम बात करें कि आप कहोगे कि ब्लास्टोमियर्स की बनी हुई एक ठोस गेंद के रूप में, ब्लास्टोमियर्स की बनी हुई एक ठोस गेंद के रूप में जो पाई जाती है जिसमें बीच में कोई कैविटी नहीं है, जिसमें बीच में कोई कैविटी नहीं है, वो कौन सी है? वो है बेटा मोरुला। ये लीजिए आंसर चला जाएगा इसमें मोरुला, है ना। ब्लास्टुला में तो ब्लास्टोसील कैविटी होती है, मनुष्य के ब्लास्टुला को ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं, है ना। ये तो कोई ऑप्शन इस प्रकार की कोई प्रवस्था निर्मित नहीं होती है, तो वही से गलत। तो ये तीनों ऑप्शन जो है वो तो गलत हो जाते हैं, सही चला जाएगा मोरुला। सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा बेटा, बड़ा आसान। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अंदर अगला क्वेश्चन हम लेते हैं बच्चों, और अगला क्वेश्चन हम लेते हैं 91। बेटा जी 91 अगर हम क्वेश्चन लें तो 91 क्वेश्चन हमें क्या कहना चाह रहा है? 91 क्वेश्चन हमें ये कहना चाह रहा है कि भाई ये एबीसीडी जो ग्राफ में जो एबीसीडी हैं उन एबीसीडी को आप जो है पहचानिए वो कौन से हार्मोन हैं, तो पहचान लेंगे हम तो क्या है। ये लीजिए यहां पर जो है मिलान कर लेंगे। ए अगर हम बात करें, ए की बात करें तो एल एच सर्ज होता है, आपको पता है। ये लीजिए बेटा, अगर हम बात करें एल एच सर्ज होता है किसके अंदर, मेंस्ट्रुअल साइकिल का जो है वो डायग्राम दिया हुआ है ये, और मेंस्ट्रुअल साइकिल का अगर ये डायग्राम दिया हुआ है तो यहाँ पर एल एच सर्ज होता है, और एल एच अगर यहाँ पर सर्ज होता है तो ये लीजिए A, A for L H, A for क्या है, एल एच है। बच्चों हम ये कहेंगे एल एच के साथ में एफ एस एच जो है वो भी यहाँ पर बट एल एच से कम रह जाता है, बट ये एफ एस एच जो है बी फोर क्या है यहाँ पर एफ एस एच, दोनों को मिलाकर आप एंटीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन है ये, एफ एस एच और एल एच को मिलाकर जी टी एच भी बोलते हैं। तो ये एफ एस एच और एल एच, ए तो हो गया एफ एस एच, बी हो गया यहाँ, बी हो गया यहाँ पर एल एच। बेटा सी की बात करें तो थीका इंटरना जो फॉलिकल्स डेवलप हो रही है, इन फॉलिकल्स के अंदर जो इनर लेयर होती है थीका इंटरना, वो इनर लेयर जो होती है थीका इंटरना, वो इनर लेयर जो है वो क्या सिक्रेट करती है, वो सिक्रेट करती है एस्ट्रोजन। तो अगर हम बात करें वो एस्ट्रोजन अगर सिक्रेट करती है तो एस्ट्रोजन जो है वो हो जाएगा सी। तो ये लीजिए एस्ट्रोजन, क्यों? क्योंकि फॉलिकल्स जब तक बन रही है, फॉलिकल्स में जब तक थीका इंटरना है, थीका इंटरना है तो ये ग्राफ यहां तक बढ़ता जाएगा। तो ये लीजिए एस्ट्रोजन। और जैसे ही कॉर्पस ल्यूटियम सिक्रेट हो, कॉर्पस ल्यूटियम बनेगी, ओवुलेशन हो जाएगा। ओवुलेशन के बाद ओवुलेशन क्यों हो जाएगा, एलएच सर्ज की वजह से ओवुलेशन हो जाएगा। और ओवुलेशन के बाद जो है जो बनती है वो कॉर्पस ल्यूटियम बनती है, जो किसका सिक्रेशन करती है, प्रोजेस्ट्रॉन का। और प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट होगा तो प्रोजेस्ट्रॉन का ग्राफ बढ़ गया यहाँ पे, तो ये डी फोर क्या हो जाएगा, डी फोर प्रोजेस्ट्रॉन हो जाएगा। तो आप जो है इसमें निकाल सकते हैं बेटा, आप जो है निकाल सकते हैं कि ए अगर आ रहा है तो वो ए क्या आ रहा है, एल एच, बी जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, एफ एस एच आ रहा है। तो अगर हम बात करें कि अगर हम बात करें इसके अंदर जो है कौन सा हो जाएगा, अगर आंसर की बात करें, और अगर इसके अंदर जो है सी आ रहा है तो एस्ट्रोजन आ रहा है, और डी आ रहा है तो इसमें प्रोजेस्ट्रॉन जो है इसके अंदर आ रहा है। तो अगर हम बात करें बेटा इसके अंदर जो है देखते हैं हम ए, ए, ए में भाई एल एच आ रहा है, तो ए के अंदर यहाँ एल एच आ रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है, ये लीजिए यहाँ पे भी नहीं आ रहा है और यहाँ पर भी नहीं आ रहा है। तो पहले ही हो जाएगा मेरे ख्याल से, ए फोर एल एच हो गया, A four L H, B four क्या हो गया, एफ एस एच हो गया, सी फोर क्या हो गया, एस्ट्रोजन हो गया, बिल्कुल ठीक है, और डी फोर क्या हो गया, प्रोजेस्ट्रॉन हो गया, डी फोर प्रोजेस्ट्रॉन हो गया, बिल्कुल सही है। तो पहले ही आंसर आ गया बेटा इसमें, तो पहले ही आंसर है। तो ये कहानी है, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा सब बच्चों को।
ये इसका सॉल्यूशन है प्यारे बच्चों, और बहुत ही प्यारा डायग्राम है ये। मेंस्ट्रुअल साइकिल का इतना प्यारा डायग्राम है ना एनसीईआरटी का कि पूछो ही मत, सब कुछ समझ में आ रहा, सब कुछ दे रखा है बेटा यहाँ पे। प्राइमरी फॉलिकल, सेकेंडरी फॉलिकल, मतलब सेकेंडरी, टर्शरी, ग्राफियन फॉलिकल, सब कुछ यहाँ पे, theca interna, theca externa, antrum, सब दिए हुए हैं बेटा जी इसमें। बहुत प्यारा डायग्राम है। जैसे ही जो है Graafian follicle mature tertiary follicle को निकल निकाले निक, जो है तोड़ेगा, ये ओवा बाहर आएगा, सेकेंडरी साइट ओवुलेशन होगा, पीछे क्या छूट जाएगा, पीछा जो है, पीछे जो है थीका इंटरना एक्सटर्ना लेयर छूट जाएंगी। हम्म, कुछ तो है, हम्म, वो दया कुछ तो है, वो नहीं बेटा, मतलब प्यारा डायग्राम है। कुल मिलाकर एनसीईआरटी तो संजीवनी है बेटा, एनसीईआरटी के तो चीजें ऐसी हैं कि मजेदार। खैर अगर हम बात करें बेटा कि ये जो है कॉर्पस ल्यूटियम बन गया, तो ये लीजिए पीछे प्रोजेस्ट्रॉन जो है वो छोड़ेगा एक एक चीज को। अगर कॉर्पस ल्यूटियम अगर जो है वो क्या हो गया कि भाई जो है कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट हो जाती है, प्रेगनेंसी आ गई तो बनी रहती है, बाकी तो डीजनरेट हो जाती है, एल्बिकेंस में कन्वर्ट हो जाती है, प्रोजेस्ट्रॉन का ये लेवल जो है वो कम हो जाएगा। तो ये बच्चा बड़ा ही प्यारा डायग्राम है, और एनसीईआरटी के तो सारे डायग्राम आपको करने हैं एक एक। कोई कहे सर एनसीईआरटी की कौन सी लाइन है जो मैं छोड़ सकता हूँ, कुछ भी नहीं, हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। कोई कहे कि सर एनसीईआरटी में एनसीईआरटी का जो है कौन सा सिंगल वर्ड मैं छोड़ सकता हूँ, कुछ नहीं, एनसीईआरटी का एक एक सिंगल वर्ड इंपॉर्टेंट है। कोई कहे कि सर एनसीईआरटी का जो है कौन सा डायग्राम मुझे जो है वो करना है, बेटा सारे डायग्राम करने हैं, एक कॉपी बनानी है, उस कॉपी के अंदर सारे डायग्राम लिखने हैं। अगर सारे डायग्राम बना लिए, लिख लिए, याद कर लिए तो आपका फिफ्टी परसेंट काम तो वैसे हो गया है ना। और एक एक लाइन भी निकाल ली, सिंगल वर्ड निकाल लिया, तो यूज स्विमिंग करते हुए निकल जाओगे आप। तो समझ में आ गया होगा बेटा ये कहानी। नेक्स्ट सॉल्यूशन हम देखते हैं। अगला सॉल्यूशन जो है वो हम देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर 92 जो है वो हमसे क्या कह रहा है, fertilised egg develop in a definite जो है सीक्वेंस, करेक्टली सीक्वेंस देखनी है हमको। निषेचित अंडे का विकास निश्चित क्रम में हो रहा है और वही क्रम हमें देखना है। तो क्या होता है बेटा, सबसे पहले स्पर्म ओवा को मिलते हैं तो फिर जाइगोट बनता है, आपको पता है। और जाइगोट बनता है तो उसमें इनिशियल डिवीजन ऑफ जाइगोट, प्रारंभिक विभाजन होते हैं अगर युग्मनज में, तो उनको विदलन कहा जाता है। विदलन के फलस्वरूप जो है वो बनती है मोरुला, मोरुला के बाद जो है वो बनती है ब्लास्टुला अवस्था, ब्लास्टोसिस्ट है मनुष्य का ब्लास्टुला। फिर उसका होता है आरोपण, इम्प्लांटेशन। फिर आरोपण के बाद क्या होता है भाई, आरोपण के बाद जो है पूरी तरह से गैस्ट्रुला अवस्था, पूरा भ्रूण विकसित हो जाता है। गर्भावधि जब चलती है पूरा भ्रूण डेवलप हो जाता है, तो जो है फिर न्यूबॉर्न मदर की बॉडी से बाहर आ जाता है, तो वो बर्थ होता है, पार्चुरेशन होता है। निकाल लेंगे हम ये तो युग्मनज इसमें जो दिया हुआ है वो एम्ब्रियोनिक स्टेज दे रखी है, क्लीवेज दे रखा है और जाइगोट दे रखा है। तो सबसे पहले तो आप जो है जाइगोट ले लेंगे, देन उसके बाद क्लीवेज ले लेंगे, क्लीवेज के बाद जो है मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्टुला। तो मेरे ख्याल से बेटा इसके अंदर ये हो जाएगा जाइगोट, क्लीवेज, मोरुला, ब्लास्टुला और गैस्टुला, थर्ड ऑप्शन से हो जाएगा इसके अंदर।
देख लो, बाकी तो और ऑप्शन में तो क्या है, यहाँ पर तो अगर हम बात करें कि जो है, अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर गैस्टुला बीच में फंस गया है ये। हम्म यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्लीवेज को इधर कर दिया है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है वो क्या हुआ है, यहाँ पर जो है गैस्टुला पहले दे दिया है। यही सही है, सबसे Best ऑप्शन यही है। जाइगोट क्लीवेज, जाइगोट में क्या होगा, ये टू एन सेल जाइगोट, इसमें क्या होगा, क्लीवेज होगा। क्लीवेज से जो ठोस बॉल, ठोस बॉल बनेगी किसकी, ब्लास्टोमियर्स की सॉलिड बॉल बनेगी, मोरुला। फिर उसमें कोएसाइन शुरू हो जाएगा, बीच में कैविटी फॉर्म हो जाएगी, और कैविटी फॉर्म हो जाएगी ब्लास्टोसील कैविटी फॉर्म हो जाएगी, तो ब्लास्टोसील कैविटी फॉर्म हो जाएगी, तो ये ब्लास्टुला, और मनुष्य के ब्लास्टुला को ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं। और फिर उसके बाद जो है गैस्ट्रुला स्टेज होगी, ये जो है ब्लास्टोसील कैविटी फिल होकर अंदर से बाहर एक नई कैविटी बनेगी, आर्केंट्रॉन बनेगी, तो गैस्ट्रुला स्टेज हो जाएगा। तो आंसर चला जाएगा बेटा थर्ड। नेक्स्ट सॉल्यूशन हम देखते हैं बेटा, और अगला सॉल्यूशन जो है वो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 93 का देख लेते हैं बेटा। 93 का अगर हम देखें तो in which of the following method natural fertilization takes place in vivo, निम्नलिखित में से किस विधि में निषेचन की प्रक्रिया प्राकृतिक रूप से शरीर में संपन्न होती है? भाई शरीर में जो संपन्न होती है ना, वो कौन सी संपन्न होती है? पहली वाली तो टेस्ट ट्यूब भी बेबी प्रोग्राम है, तो ये तो टेस्ट ट्यूब ही आ गया, ये तो इनविट्रो फर्टिलाइजेशन है। अगर हम बात करें आईसीएसआई की बात करें, इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, तो जो ओवा का जो साइटोप्लाज्म है उसमें स्पर्म का इंजेक्शन दिया, मतलब उसमें इंजेक्ट करवाया स्पर्म को, तो ये भी बाहर करवाएंगे, तो ये भी बाहर हो गया। अगर हम कहेंगे GIFT, GIFT zygote intrafallopian transfer, तो जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर पहले जाइगोट बनाएंगे, स्पर्म ओवा को फ्यूज करा के जाइगोट बनाएंगे, फिर फेलोपियन ट्यूब में उसको रखेंगे, तो ये भी बाहर करा के फिर रखते हैं। हाँ, गिफ्ट की अगर हम बात करें, ये गिफ्ट जो देते हैं, ये गिफ्ट की अगर हम बात करें तो गिफ्ट में तो क्या करते हैं कि जिस फीमेल में गैमेट ओवम नहीं बन रहा है, दूसरी फीमेल से ओवा उठा के उसको दे दिया, उसकी बॉडी में वो गिफ्ट दे दिया उसको। बाद में उसका फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर ही होना है, फीमेल की बॉडी के अंदर ही होना है फर्टिलाइजेशन, और बॉडी के अंदर ही होना है, तो हम ये कहेंगे कि भाई जो है इन विवो ही होना है, मतलब प्राकृतिक रूप से शरीर में ही होना है, और प्राकृतिक रूप से शरीर में होना है तो वो है बेटा गिफ्ट। तो आंसर चला जाएगा यहाँ पे गिफ्ट। मेरे ख्याल से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा बेटा कि गिफ्ट में क्या करते हैं कि ओवम को, ओवम नहीं बन रहा है फीमेल में, दूसरी फीमेल से ओवम को लेके फेलोपियन ट्यूब में रख देते हैं, और उसका जो निषेचन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, बॉडी के अंदर ही होगा, शरीर के अंदर ही होगा, और प्राकृतिक रूप से शरीर के अंदर ही संपन्न होता है, तो किसमें, गिफ्ट में। क्लियर? चलिए आगे नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं बेटा, और अगला सॉल्यूशन जो है वो क्वेश्चन नंबर लेते हैं 94।
94 की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर 94 की, animals which possess cleidoic eggs exhibits, जंतु जो क्लीडोइक अंडे उत्पन्न करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। भाई क्लीडोइक एग क्या होते हैं? जिनमें शैल मिलता है। अगर हम बात करें क्लीडोइक एग जो होते हैं उनमें बाहर क्या मिलता है? बाहर जो है वो शेल प्रेजेंट होता है और बाहर कवच जो है वो होता है बेटा। और बाहर अगर कवच होता है तो ऑलरेडी जैसे बर्ड्स के एग हैं, पक्षियों के हैं, रेप्टाइल्स के हैं, है ना, तो हम ये कहेंगे कि इनके अंदर वाटर है, न्यूट्रिएंट्स हैं सब, और या योक है, है ना, योक जो होता है पीतक भरा होता है, पीतक होता है, योक होता है, आ, उसके अलावा जो है न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उसके अलावा जो है जो भी चीजें वाटर वगैरह वो सब चीजें इनमें ज्यादा मिलेगी, क्योंकि इनको मदर से तो न्यूट्रिशन मिल नहीं रहा, बाद में इसमें एम्ब्रियो एम्ब्रियो डेवलप होगा तो मदर से तो न्यूट्रिशन जो है वो डबल न्यूट्रिशन मिल नहीं रहा, तो इनमें सारी चीजें ज्यादा होगी। बेटा इनमें शेल भी है, इनका फर्टिलाइजेशन बाद में नहीं हो सकता, शेल प्रेजेंट है, फर्टिलाइजेशन बाद में नहीं हो सकता, तो पहले ही फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, मतलब मदर की बॉडी के अंदर ही जब रहेंगे ये, एनिमल के अंदर ही रहेंगे जब ये, तो वहीं पर इनका फर्टिलाइजेशन हो जाता है, तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होगा, तो फर्टिलाइजेशन तो आ जाएगा इंटरनल फर्टिलाइजेशन। और हम ये कहेंगे कि इनमें एम्ब्रियो का डेवलपमेंट जब होगा, जब ये एग या तो जो है बर्ड्स क्या करते हैं, बाहर अंडे देते हैं, बाहर देते हैं, और जो रेप्टाइल से बाहर अंडे देते हैं तो धरती पे घोंसले में इनमें एम्ब्रियो जो है बनता है, डेवलपमेंट बाहर ही होता है, मदर की बॉडी से बाहर ही होता है, तो उसे एक्सटर्नल डेवलपमेंट जो है वो बोल देते हैं, बाह्य परिवर्धन बोल देते हैं। तो ये लीजिए फर्टिलाइजेशन तो इंटरनल हो जाएगा, एक्सटर्नल डेवलपमेंट हो जाएगा, आंतरिक निषेचन हो जाएगा और बाह्य परिवर्धन हो जाएगा। बेटा समझ गए होंगे आप, फिर से कॉन्सेप्ट समझा देता हूं कि अगर अंडे जो है वो कवची हैं, कवची अंडे हैं जिनपे कवच पाया जाता है, उनमें शुक्राणु बाद में नहीं जा सकता, इसलिए आंतरिक निषेचन हो गया, अच्छी बात है। और परिवर्धन, भ्रूण का परिवर्धन जो होता है, भ्रूण जो बनता है, एम्ब्रियो जो बनता है, वो जब बन रहा है जब एक मदर की बॉडी से बाहर है, बाह्य परिवर्धन हो रहा है, एक्सटर्नल डेवलपमेंट हो रहा है। तो ये जो है कहानी है बेटा, एक्सटर्नल डेवलपमेंट होता है। हाँ, अगर हम बात करें डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट की, ये बेटा एक्सटर्नल डेवलपमेंट है यहाँ पे। अगर हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट डेवलपमेंट की बात करें, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष परिवर्धन, आप मुझसे पूछना चाहें कि सर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट क्या होता है, तो जहां पर लार्वा कंडीशन होती है उसे इनडायरेक्ट जो है वो डेवलपमेंट बोलते हैं, और जहां पर लार्वा अवस्था होती है, लार्वा कंडीशन होती है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं। और अदरवाइज मदर की, मदर से जो है बच्चे का जन्म होना, वो भी डायरेक्ट डेवलपमेंट। और अगर हम बात करेंगे प्रत्यक्ष परिवर्धन, और उसके अलावा हम बात करें कि अंडा फूटा चूजा निकला, हैचिंग होना, वो जो है वो भी डायरेक्ट डेवलपमेंट। अंडा फूटा चूजा निकला वो भी डायरेक्ट डेवलपमेंट, मदर से बच्चे का जन्म हुआ वो भी डायरेक्ट डेवलपमेंट, लार्वा कंडीशन हुई तो इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। तो वहां पर जो है वो कंडीशन होती है वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट डेवलपमेंट की बात है, वो प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष परिवर्धन की बात है। ये तो बात है एक्सटर्नल और इंटरनल डेवलपमेंट की बात है बेटा। तो हम ये कहेंगे बॉडी से बाहर जो है एक्सटर्नल जो डेवलपमेंट है वो इनके अंदर क्लिडोइक एग के अंदर, और फर्टिलाइजेशन इसलिए पहले हो जाएगा क्योंकि शेल है तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन। मेरे ख्याल से पूरा कंप्लीट आपको समझ में आ गया होगा बेटा। अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं, और अगली कहानी की तरफ अगर हम बढ़े तो क्वेश्चन नंबर 95 लेते हैं भैया। 94 हमारा हो गया, 95 जो है वो हम ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 भाई क्या कह रहा है हमसे? क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है test tube baby means a baby born when. परखनली शिशु का क्या मतलब है भाई? परखनली शिशु का मतलब ये तो है नहीं कि भाई परखनली में जो है परखनली में पूरा शिशु बन जाएगा, नहीं। अरे वहां तो फर्टिलाइजेशन वगैरह करा रहे हैं बाहर तो, बाकी तो जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होना है वो तो मदर के अंदर ही होना है, है ना, वो तो फीमेल के अंदर ही होना है, है ना, चाहे वो उसी मदर के अंदर हो चाहे जो है वो सेरोगेसी हो, बट परखनली शिशु का जो है वो मीन जो है वो निकालते हैं यहाँ पर। परखनली में विकसित होता है, it is develop in a test tube, नहीं, it is developed through tissue culture method, ऊतक संवर्धन विधि से इसका विकास होता है। नहीं भाई, ऊतक संवर्धन से बनाने लग गए अगर हाँ बेबी को तो बहुत सारे बनाने लग जाएंगे ऐसे तो, है ना, फिर तो संतानहीनता, संतान की कमी किसी को रहेगी नहीं। The ovum is fertilized externally in vitro and therefore implanted in the uterus. अंडाणु के कृत्रिम माध्यम में निषेचित होकर गर्भाशय में स्थानांतरित करने से विकसित होता है। बिल्कुल सही है। अगर हम बात करें परखनली शिशु का मतलब ही यही है कि फर्टिलाइजेशन बाहर करा दिया और मदर की बॉडी में यूटरस में इंप्लांट करा दिया। देखिए बेटा फिर से बता रहा हूं कि ओवम को बाहर फर्टिलाइज करा दिया, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करा दिया और उसके बाद जो है इंप्लांट करा दिया मदर के यूटरस में, अंडाणु का कृत्रिम माध्यम में निषेचित करवा दिया हम ये कहेंगे, और उसको फिर मार्क में जो है स्थानांतरित कर दिया। तो ये थर्ड ऑप्शन जो है ये जाता है किसके लिए, टेस्ट ट्यूब बेबी के लिए। और हम जाते हैं, हम कहते हैं लास्ट वाला देख लेते हैं, it develop from a non fertile ovum. अरे नॉन फर्टाइल ओवम से बनना नहीं, ये तो गलत हो गया, कोई पार्थेनोजेनेसिस थोड़ी पढ़ रहे हैं अपन। तो मेरे ख्याल से जो है आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बेटा। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 96। बेटा मेथड एक ट्रेडिशनल मेथड है, एक नेचुरल मेथड है, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, जिसको हम बोलते हैं लैक्टेशनल एमेनोरिया।
और लैक्टेशनल एमेनोरिया में हमें पता है कि मदर जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग जो है वो कराती है, बच्चे को जो है वो दूध पिलाती है माँ, और बच्चे को दूध पिलाती है तो वो फिर से गर्भवती नहीं होती है, है ना, बहुत कम संभावना होती है उसमें गर्भवती होने की। अगर रेगुलर दूध पिला रही है तो गर्भवती नहीं होगी। हाँ, दूध पिलाना छोड़ दिया तो बात अलग है। तो हम ये कहेंगे बेटा ये किसकी कारण से होता है कि वो फिर से गर्भवती नहीं हो रही, क्योंकि उसमें जो दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन है वो दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन का स्राव अधिक हो रहा है। और दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन कौन सा है, वो है high level of prolactin. Prolactin का प्रोलैक्टिन जो अगर हम बात करें पीआरएल, जो पीयूष ग्रंथि का जो है जो हार्मोन है प्रोलैक्टिन पीआरएल, ये क्या करता है, दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन है और इसका हाई लेवल बना रहेगा, बच्चा दूध पीता रहेगा, इसका हाई लेवल बना रहेगा। और उससे क्या होगा कि भी जो मदर है उसके अंदर ओवा का बनना शुरू नहीं होगा, मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो शुरू नहीं होगा। जब मेंस्ट्रुअल साइकिल ही शुरू नहीं हो रहा, मासिक चक्र फिर से, और मतलब छह महीने तक ये विधि कारगर कारगर होती है, छह महीने तक तो जो है फिक्स है कि भाई छह महीने तक तो ऐसा होना है। रेगुलर दूध पिलाने पर माँ में बच्चा जो है वो वो गर्भवती नहीं होगी। तो ये कहानी है बेटा, फिर से बता देता हूं, चलो अगर कोई कंफ्यूजन है तो। बेटा हम ये कहेंगे कि जो है छह महीने तक अगर कोई माँ जो है वो बच्चे को दूध पिलाए तो उसमें अंडे का बनना प्रारंभ नहीं होता है। किसकी वजह से? प्रोलैक्टिन के अधिक स्राव की वजह से। और हम ये कहेंगे अगर अंडा ही नहीं बनेगा, मासिक चक्र ही शुरू नहीं होगा, तो फिर से वो गर्भवती नहीं होगी। लेकिन ये छह महीने तक ही कारगर रहती है ये विधि बेटा, छह महीने तक कारगर रहती है। और एक खास बात कि निरंतर दूध पिलाना जरूरी है। अगर दूध नहीं पिलाया बच्चे को और इसका स्तर अगर कम हो गया तो कब से अंडा बन जाएगा, कब वो गर्भवती हो जाएगी पता भी नहीं चलेगा। तो इसलिए जो है बेटा ये कहानी है। अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि लैक्टेशनल एमेनोरिया में माँ दूध पिलाती रहेगी बच्चे को और उसमें इसका प्रोलैक्टिन का स्तर ज्यादा बना रहेगा, अंडा नहीं बनेगा, मासिक चक्र शुरू नहीं होगा, वो गर्भवती नहीं होगी। समझ में आ गया बेटा सॉल्यूशन? शाबाश मेरे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, और अगला जो क्वेश्चन है वो है भाई कौन सा, 97। क्वेश्चन नंबर 97 की बात करें, in India family planning programme was started in, Bharat में परिवार नियोजन जो कार्यक्रम शुरू हुआ, ये परिवार नियोजन कार्यक्रम की शुरुआत जो हुई वो हुई 1951 के अंदर। अगर हम बात करें 19, ये एनसीईआरटी का डायरेक्ट क्वेश्चन 19 क्वेश्चन बेटा आपने देखा है एनसीईआरटी बेस्ड ही है क्वेश्चन। तो है ना। और आती है एनसीईआरटी, उसमें क्या करें यार अपन, आती है एनसीईआरटी तो एनसीईआरटी तो पढ़ेंगे ना, जो आएगा वही तो पढ़ेंगे, अननेसेसरी की चीजें क्यों पढ़ेंगे हम, है ना। एक बात बताओ, जमाना था कौन सा, आरपीएमटी के टाइम पे खूब अथासागर आता था, अथासागर पढ़ते थे, उसमें क्या दिक्कत है। अभी वापस आने लग जाए अथासागर, हम फिर से अथासागर पढ़ना शुरू कर देंगे, उसमें प्रॉब्लम क्या है। बट अभी आई एनसीईआरटी रही है तो एनसीईआरटी पढ़ना जरूरी है ही सही। फिर तो लीजिए 1951 के अंदर जो है वो शुरू हुआ, कब क्या शुरू हुआ, वो फैमिली प्लानिंग जो है प्रोग्राम शुरू हुआ, जिसमें स्लोगन दिया गया था हम दो हमारे दो। बाद में वो फिर कन्वर्ट हो गया था किसमें, RCH reproduction and child health care programme में, जिसमें स्लोगन आया था हम दो हमारा एक। जानते हो बेटा आप लोग। चलो नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं बेटा हम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98। कॉलम को मैच करना है मेरे प्यारे बच्चों, और कॉलम को अगर आपको मैच करना है तो मैच कर दीजिए, उसमें क्या है। अगर हम बात करें जोनालाइसिन, जोनालाइसिन जो है वो क्या करेगी भाई, जोनालाइसिन जो होते हैं वो स्पर्म लाइसिन्स होते हैं। स्पर्म लाइसिन जो स्पर्म के जो है वो एक्रोसोम में भरे होते हैं। टोपी, अगर हम कहें कि bag like and cap like structure, टोपी समान और थैली समान संरचना होती है शुक्राणु के सिर के ऊपर, उसे बोलते हैं एक्रोसोम। उसमें भरे होते हैं स्पर्म लाइसिन्स। कौन कौन से होते हैं? हाई एलुरोनी, हाई एलुरोनिडेज होता है जो कोरोना रेडिएटा के अंडकला के हाई एलुरोनिक एसिड को घोल देता है, उसको तोड़ने के लिए, उस, उसको पेनेट्रेट करने के लिए। बच्चों अगर हम बात करें उसके अलावा जो है एक्रोजीन जो है प्रोएक्रोजीन होता है जो बाद में एक्रोजीन में कन्वर्ट होता है, और जोनालाइसिन होता है। तो ये क्या करते हैं कि जोना पेलुसिडा से अंदर एंट्री करवाते हैं स्पर्म की। तो बेटा हम ये कहेंगे कि ये क्या कर रहे हैं, ये एक्रोसोमल रिएक्शन। जोनालाइसिन क्या है, ये स्पर्म लाइसिन है। स्पर्म लाइसिन जो क्या करेगा, स्पर्म लाइसिन जो है वो स्पर्म लाइसिन जो है वो निकलते हैं, और स्पर्म लाइसिन जो निकलते हैं वो एग मेम्ब्रेन को क्या करते हैं, एग मेम्ब्रेन को डिसॉल्व करते हैं। तो एक्रोसोमल रिएक्शन होती है, एक्रोसोम में से निकले और जो है डिसॉल्व करते हैं। जोना लाइसिन जो होता है वो जोना पेलुसिडा जो होती है उससे भी आगे स्पर्म को ले जाता है, तो एक्रोसोमल रिएक्शन देंगे। फर्स्ट इसमें चला जाएगा बेटा जी, इसमें इसमें तो फर्स्ट ही चला जाएगा, यही वाला चला जाएगा। कॉर्पस ल्यूटियम, भाई कॉर्पस ल्यूटियम की अगर हम बात करें तो कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो क्या करेगी, प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रीशन करेगी। फैक्ट्री है तो कॉर्पस ल्यूटियम किसकी, प्रोजेस्ट्रॉन की फैक्ट्री है, तो इसमें थर्ड चला जाएगा, इसमें फर्स्ट गया था, इसमें थर्ड जो है वो चला जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन की फैक्ट्री आपको पता है। गैस्ट्रुलेशन, गैस्ट्रुलेशन की अगर हम बात करें तो गैस्ट्रुला, गैस्ट्रुलेशन जो है एम्ब्रियोनिक, लास्ट एम्ब्रियोनिक स्टेज है बेटा, और ये जो लास्ट एम्ब्रियोनिक स्टेज है इसमें होता है मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट होता है, संरचनात्मक विकास गतियां होती है, और संरचनात्मक विकास गतियों से जो है संरचनाओं का निर्माण होता है। Ectoderm, mesoderm, endoderm germ layers बनती है, और उन तीनों जर्म लेयर से हमारे सारे बॉडी ऑर्गन्स और बॉडी सिस्टम जो है वो बनते हैं। तो ये कहानियां होती है बेटा। तो और संरचनात्मक विकास गतियों में फिर हम पढ़ते हैं एपिबोली, एम्बोली, वो बेटा एम्ब्रियोलॉजी का बहुत लंबा चौड़ा पार्ट है, आजकल उसमें से कुछ भी नहीं आते, है ना, कुछ भी नहीं आते, जो नहीं आते नहीं आते बेटा, उसमें क्या है। बट अगर हम बात करें कि गैस्ट्रुलेशन की बात करें तो गैस्ट्रुलेशन में क्या होगा, मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट, तो मेरे ख्याल इसमें सेकंड जो है मैच कर देंगे हम। चलिए कैपेसिटेशन। अब बेटा कभी-कभी जो क्वेश्चन जो कभी कभार ही एक आध कोई क्वेश्चन बाहर से आता है तो उसके लिए इतनी सारी तैयारियां करते हैं हम, इतनी सारी चीजें पढ़ते हैं, इतने सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, हम्म, इतन-, तो वो सब चीजें उसमें काम आ जाती है बेटा। अब जैसे कैपेसिटेशन ही है, योग्यता अर्जन है, शुक्राणु में निषेचन की क्षमता का जाना, वो तेज तर्रार बन जाना, ये सबसे ज्यादा जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में होता है। ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, हालांकि थोड़ा सा योग्यता अर्जन जो है वो एपिडिडाइमिस अधिवृषण में भी होता है। तो अब अगर हम बात करें कैपेसिटेशन का मतलब है कि स्पर्म का एक्टिवेशन होना, स्पर्म का एक्टिवेशन होना वो कैपेसिटेशन है, मतलब इसमें फिफ्थ जो है वो चला जाएगा। कोलोस्ट्रम की अगर हम बात करें बेटा तो कोलोस्ट्रम जो है वो क्या होता है, कोलोस्ट्रम जो होता है वो माता का दुग्ध जो पहले लगभग तीन दिन तक जो है स्रावित होता है तो वो येलो कलर का होता है, विस्कस होता है, गाढ़ा पीला होता है, उसमें हाई आईजीए इम्यूनोग्लोबुलिन ए पाई जाती है बेटा। तो वो जो है अगर हम बात करें कि कोलोस्ट्रम जो होता है वो कोलोस्ट्रम कहाँ से सिक्रेट हो रहा है, मेमोरी ग्लैंड से ना, स्तन ग्रंथियों से ना, तो इसमें फोर्थ जो है वो मैच कर जाएगा। तो देख लो आंसर, फिर आंसर जो है अगर हम ये कहें कि इसमें first, first, third, second, fifth, तो ये लीजिए जो है अगर हम बात करें ये लीजिए फर्स्ट हो गया, फिर थर्ड हो गया, फिर उसके बाद जो है सेकंड हो गया, फिर उसके बाद जो है फिफ्थ हो गया, उसके बाद फोर्थ हो गया। तो मेरे ख्याल से इसमें आंसर चला जाता है बेटा, वो चला जाएगा सेकंड, सेकंड इसका आंसर चला जाएगा। तो ये कहानी है मेरे प्यारे बच्चों, फिर से देख लेते हैं। जोनालाइसिन, जोनालाइसिन के अंदर अगर हम बात करें कि जोनालाइसिन एक्रोसोमल रिएक्शन में ये स्पर्म लाइसिन काम में आ रहा है, तो इसके अंदर ए के अंदर जो है वो फर्स्ट चला गया, ये लीजिए ए के अंदर first. Corpus luteum, corpus luteum भी क्या करती है, प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करती है, तो थर्ड चला जाएगा, बी के अंदर थर्ड जो है वो चला जाएगा। बच्चों अगर हम बात करें कि गैस्ट्रुलेशन में मॉर्फोजेनेटिक जो है वो मूवमेंट होता है, तो सेकंड जो है वो चला जाएगा, ये लीजिए सेकंड। और हम ये कहेंगे बेटा कि जो है ये लीजिए गैस्ट्रुलेशन, गैस्ट्रुलेशन की अगर ये तो हो ही गया बेटा मॉर्फोजेनेटिक मूवमेंट। कैपेसिटेशन की हम बात करें तो कैपेसिटेशन जो है योग्यतार्जन, स्पर्म का एक्टिवेशन, हम ये कहेंगे कैपेसिटेशन योग्यतार्जन क्या है, स्पर्म का एक्टिवेशन है, स्पर्म के अंदर फर्टिलाइजेशन की पावर का आ जाना, तो वो जो है वो है बेटा, तो फिफ्थ जो है उसके अंदर चला जाएगा। तो ये लीजिए जो है इसके योग्यतार्जन के अंदर जो है वो अगर हम बात करें कि शुक्राणु का सक्रियण जो है वो फिफ्थ जो है वो चला गया। और भाई ई कोलेस्ट्रम है, तो कोलेस्ट्रम के अंदर अगर हम बात करें तो कोलेस्ट्रम स्तन ग्रंथियों से स्रावित होता है, जो है दुग्ध है, शुरुआत का माता का जो अमृत है वो है ये, तो ये फोर्थ जो है वो चला गया इसके अंदर। तो मेरे ख्याल से आपको ये सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बेटा। अगले सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे बच्चों।
अगला सॉल्यूशन है question number 99, in the vas deferens of a man is surgically disconnected. यदि मनुष्य में शुक्रवाहक को काट कर हटा दिया जाए, भाई वास डिफरेंस जो है वो वास डिफरेंस वह ट्यूब है जो शुक्राणु को लेकर जाती है। जब वृषण में शुक्राणु बन जाते हैं, वृषण से वो जब अधिवृषण तक पहुंच जाते हैं, फिर अधिवृषण से जब बाहर निकलते हैं तो वास डिफरेंस उसको लेके जाती है। तो वास डिफरेंस जब लेके जाती है, फिर सेमिनल वेसिकल की डक्ट उससे आके मिलती है वास डिफरेंस से, तो इजैकुलेटरी डक्ट स्खलन नलिका बनती है। तो हम ये कहेंगे कि क्या किया, वास डिफरेंस को जो है वो सर्जिकल रिमूव कर दिया। अब हम ये कहेंगे वास डिफरेंस का जो है सर्जिकल रिमूव तो कर दिया, वास डिफरेंस को बांध के कट कर दिया। अरे बेटा अब बांध के कट कर दिया तो आपको पता है कि सीमन तो आएगा, पहले भी देख देख चुके हैं सॉल्यूशन में, सीमन तो आएगा बट उसमें स्पर्म नहीं रहेंगे। तो ये लीजिए जो है सीमन जो है वो आएगा और उसमें स्पर्म नहीं रहेंगे, वीर्य में शुक्राणु नहीं रहेंगे। ये लीजिए semen will be without sperm. अगर हम बात करें जो सीमन होगा वीर्य में शुक्राणु नहीं होंगे, तो सेकंड चला जाएगा। ये कहानी है बेटा, और तो बाकी जो है कुछ ऑप्शन जो है वो आप भी देख सकते हो कि कोई खास है नहीं। तो ये कहानी है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आ रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड की बात करें तो इसके सॉल्यूशन में sequence of hormones during menstrual cycle is, मासिक चक्र के दौरान हार्मोन्स का क्रम क्या होता है? भाई मासिक चक्र के दौरान हार्मोन्स का क्रम अगर हम बहुत सिंपल वे में साधारण तरीके से अगर हम देखें तो फॉलिकल्स का जो है वो डेवलपमेंट होता है। भाई फॉलिकल्स के रूप में तो ओवा बनता है, जब ओवा बनेगा फॉलिकल्स की फॉर्म में बनेगा तो फॉलिकल्स का डेवलपमेंट कौन कराता है? एफएसएच, फॉलिकुलर एफएसएच करवाता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन पीयूष का। फिर उसके बाद बात करें हम फॉलिकल्स बनती है तो उसमें थीका इंटरना बनती है, और थीका इंटरना सिक्रेट करती है भाई किसको? एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करती है। तो हम ये कहेंगे जो है कि एस्ट्रोजन, अगर हम बात करें एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करेगी कौन? Theca interna. बच्चों हम ये कहेंगे भाई क्या होगा कि भाई उसके बाद जो है अंडोत्सर्ग जब अगर हो जाता है, ओवुलेशन हो जाता है, तो पीछे जो है corpus luteum, theca interna externa की लेयर्स छूट जाती हैं और ब्लड के जो है वो उसके साथ मिलकर और थक्के के साथ मिलकर और क्या बनाती है बेटा, वो जो है बनाती है corpus luteum, act as a endocrine gland जो प्रोजेस्ट्रॉन का सिक्रेशन करती है, तो प्रोजेस्ट्रॉन आ जाएगा। तो अगर हम बात करेंगे कि ये लीजिए जो है प्रोजेस्ट्रॉन जो है प्रोजेस्ट्रॉन आ जाएगा। तो खैर बच्चों अगर हम बात करें आंसर यहाँ पर जो चला जाएगा वो चला जाएगा वही एफएसएच, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, ये आ रहा है इसमें एफएसएच, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, ये लीजिए, ये इसके अंदर मासिक चक्र के दौरान हार्मोन्स का क्रम अगर इसके अंदर देखें तो इसके अंदर यही कहानी है बेटा। प्यारे बच्चों बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Onset of menstruation is due to, मासिक स्राव के आरंभ होने का क्या कारण है? अरे वाह, बहुत बढ़िया बच्चों। अगर हम बात करें मेंस्ट्रुएशन शुरू हो रहा है, मासिक स्राव आरंभ हो रहा है, मासिक स्राव आरंभ हो रहा है मतलब नेक्स्ट जो है एक एमसी जो है वो खत्म, एक मेंस्ट्रुअल साइकिल खत्म जो 28 से 29 दिन का होता है ये खत्म, और नेक्स्ट जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल शुरू हो रहा है, क्योंकि नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल में पहली जो फेज है वो मासिक स्राव। अगर हम ये कहेंगे, अब हम ये कहेंगे कि ऐसा क्यों हुआ कि एक मेंस्ट्रुअल साइकिल खत्म और अगले महीने में अगला मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो शुरू। बेटा क्यों? क्योंकि जो है कॉर्पस जो ल्यूटियम होती है वो कॉर्पस एल्बिकेंस में बदल जाती है और उसकी वजह से जो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल होता है वो डिक्रीज हो जाता है, और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल जैसे डिक्रीज हुआ तो एंडोमेट्रियम की जो लेयर्स होती हैं वो हट जाती हैं, जो रप्चर सेकेंडरी oocyte है, जो रप्चर जो है, जो खराब हो गया सेकेंडरी oocyte वो भी बाहर, और उसकी जो है एंडोमेट्रियम की लेयर्स भी बाहर, कुछ ब्लीडिंग के साथ निकलती है ब्लीडिंग फेज, तो नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल का मासिक स्राव जो है ब्लीडिंग फेज शुरू हो जाती है बेटा। मासिक स्राव जिसे आप मेंस्ट्रुएशन भी बोल सकते हैं, ब्लीडिंग फेज भी बोल सकते हैं, वो शुरू हो जाती है। तो क्यों? क्योंकि पहले वाले जो है एमसी में क्या हुआ, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल कम हो गया है। तो ये लीजिए प्रोजेस्ट्रॉन का स्तर गिरना, प्रोजेस्ट्रॉन के स्तर का कम होना। मेरे ख्याल से आपको सॉल्यूशन परफेक्टली समझ में आ गया होगा बेटा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है question number, question number 102। The activated spermatozoa undergo acrosomal reaction and release various chemical, which one is meant to digest egg membranes. ये कहना चाह रहा है कि भाई जो है स्पर्म के, आपको पता है कि स्पर्म के एक्रोसोम के अंदर जो है स्पर्म लाइसेंस तो भरे ही होते हैं, ऑलरेडी हमने देखा है, हाई एलुरोनिडेज हो, एक्रोजीन हो, है ना, या फिर जो है जोनालाइसिन हो, ये सब स्पर्म लाइसेंस होते हैं जो क्या करते हैं, एग मेम्ब्रेन को डिसोल्व करने के काम में आते हैं, अंडकलाओं को घोलने के काम में आते हैं। अगर शुद्ध हिंदी वाले बच्चे जानना चाहें तो स्पर्म लाइसेंस जितने भी होते हैं वो अंडकलाओं को जो है घोलते हैं, और अंडकलाओं को घोलते हैं तभी स्पर्म अंदर जाएगा। हम्म, तो वो एक्रोसोम में से फटके निकलेंगे तभी आप एक्रोसोमल रिएक्शन बोलते हो। तो बेटा हम ये कहेंगे क्या क्या हो गया, वो सारे आ गए यहाँ, तो एक्रोजीन भी आ गया, जोनालाइसिन भी आ गया, हाइलोनिडेज भी आ गया, ऑल ऑफ these आ गए यहाँ। तो, तो हम ये कहेंगे अंडकलाओं का पाचन कौन कौन करता है, अंडकलाओं का पाचन जो है, अंडकलाओं का पाचन डाइजेस्ट करेगा, एक मेम्ब्रेन को तोड़ेगा, वो कौन तोड़ेगा, सबसे कोरोना रेडिएटा को तो तोड़ता है हाई एलोनिडेज, क्योंकि उसके हाई एलोनिक एसिड को डिसॉल्व करता है। हम ये कहेंगे एक्रोजीन एंड जोनालाइसिन, ये जो है जोना पेलुसिडा को जो है, जोना पेलुसिडा को जो है वो उससे पेनेट्रेट करवाते हैं, स्पर्म को अंदर ले जाने में हेल्प करेंगे। तो ये कहानी उपरोक्त सभी आ जाएगा बेटा, मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। अगली कहानी की तरफ हम बढ़ते हैं और अगली कहानी आती है क्वेश्चन नंबर 103। बेटा 103 की अगर हम बात करें तो इसके अंदर पूछा गया है which hormone is not secreted by ovary.
कौन सा हार्मोन अंडाशय द्वारा स्रावित नहीं होता है? हम ये कहेंगे कि बेटा यहां पर अंडाशय के द्वारा जो स्रावित नहीं होता है वो है एचपीएल, ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन। ये स्रावित होता है प्लेसेंटा के द्वारा। अंडाशय जो है एस्ट्रोजन थीका इंटरना, एस्ट्रोजन अंडाशय में थीका इंटरना, फॉलिकल्स की थीका इंटरना एस्ट्रोजन स्रावित करती है। कॉर्पस ल्यूटियम प्रोजेस्ट्रोन स्रावित करती है। अंडाशय जब पार्चुरेशन होता है, प्रसव होता है, उस दौरान रिलैक्सिन का जो है वो स्राव करती है। तो हम ये कहेंगे एचपीएल ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, इसका स्राव अंडाशय नहीं करता, इसका स्राव जो है ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन जो मिल्क फॉर्मेशन करवाएगा मैमरी ग्लैंड में, इसको जो है ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन का स्राव करवाता है प्लेसेंटा। तो ये कहानी बन जाएगी बेटा, नॉट सिक्रेटेड एचपीएल। अगली जो कहानी है वो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 104। बेटा 104 की जो कहानी है वो क्या है? One of the following layer is acellular. बेटा जो एसेलुलर लेयर होती है, देखो ये सेकेंडरी oocyte है, ह्यूमन, ह्यूमन जो है वो एग है, ह्यूमन का ओवम है, अंडाणु है मनुष्य का, सेकेंडरी oocyte है। इसमें ये वाली मेम्ब्रेन जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्यारा सा न्यूक्लियस, ये लीजिए जो है, अगर हम बात करें कि ये लीजिए साइटोप्लाज्म है ना, साइटोप्लाज्म है। योक जो है बहुत कम होता है बेटा, इनमें योक बहुत कम होता है इन एक के अंदर, है ना, नेग्लिजिबल अमाउंट ऑफ योक होता है, क्योंकि मदर से न्यूट्रिशन मिल जाता है ना एम्ब्रियो को। बेटा टू एग मेम्ब्रेन होती है, outer egg membrane zona pellucida, inner egg membrane zona pellucida, ये वाली, ये वाली जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर है बट अंदर वाली एग मेम्ब्रेन है बेटा। और आउटर एग मेम्ब्रेन जो होती है वो होती है कोरोना रेडिएटा, जो हाई एलुरोनिक एसिड से चिपकती है उसकी सेल्स, और कोरोना रेडिएटा ये बन जाती है। तो ये कहानी होती है बेटा। अब इसमें जो जोना पेलुसिडा है वो असेलुलर लेयर बोलते हैं हम उसको। Zona pellucida is a acellular layer, this is acellular layer, ये होती है असेलुलर लेयर। ये जो बाहर वाली है, अच्छा जोना पेलुसिडा जो होती है वो प्राइमरी एग मेम्ब्रेन होती है, उसका सिक्रीशन कौन करता है? उसका सिक्रीशन जो है वो ओवा खुद कर लेता है। तो primary egg membrane, primary egg membrane जितनी भी होती है उनका सिक्रीशन ओवा करता है। ये वाली जो है कोरोना रेडिएटा वो सेकेंडरी एग मेम्ब्रेन होती है। सेकेंडरी जो एग मेम्ब्रेन होती है उनका फॉर्मेशन करती है ओवरी। कैसे? कि ओवरी की फॉलिकुलर सेल्स जो है वो हाई हाइलुरोनिक एसिड से चिपक जाएंगी और उसका फॉर्मेशन कर लेंगी। तो ये तो सेलुलर लेयर हो गई थी का, ये जो है ये तो सेलुलर लेयर हो गई, कौन सी? Corona radiata. Zona pellucida acellular layer होती है। थोड़ा डिटेल में चला गया बेटा मैं, लेकिन आपको मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा। अगर कोई बच्चा ये पूछे कि सर सीधे सीधे बताओ आप तो कि इसमें कौन सी जो है एसेलुलर लेयर है, तो मैं कहूंगा बेटा एसेलुलर लेयर जोना पेलुसिडा है। और कोई ये कहे सर जोना पेलुसिडा की थोड़ी सी तारीफ और कर दो, तो zona pellucida primary egg membrane है, इसका सिक्रेशन ओवा खुद करेगा।
और हम ये कहेंगे कि this is a cellular layer. तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बेटा। क्लास में ये सब चीजें बहुत एनर्जी के साथ पढ़ते हैं बेटा हम, आपको पता है ऑलरेडी। यहां पर हम सॉल्यूशन बना रहे हैं, सॉल्यूशन बना रहे हैं, तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा आपको। आगे की जो कहानी है वो कहानी क्या है, question number 105, sugar fructose is present in the secretion of. Fructose किसमें मिलती है? अरे भाई फ्रक्टोज ऐसी होती है जो ताकत देती है स्पर्म को दौड़ने में। हम्म, जो स्पर्म दौड़ रहे हैं ना, 200 से 300 मिलियन इजेकुलेट हुए हैं, इंसेमिनेट होते हैं किसके अंदर, फीमेल विजाइना में दौड़ लगा रहे हैं, तो वो साथ में हाँ, फ्रक्टोज लेके चलते हैं, एनर्जी ड्रिंक होता है उनका फ्रक्टोज। और वो फ्रक्टोज का जो है कौन से फ्लूइड में मिलता है, वो सेमिनल फ्लूइड, जो सेमिनल वेसिकल का जो फ्लूइड होता है, शुक्रा शुक्र द्रव होता है शुक्राशय का, उसमें मिलता है। तो ये लीजिए बेटा, यहां पर जो है आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा कि भाई शुक्राशय का जो द्रव होता है उसमें फ्रक्टोज प्रेजेंट होती है। हम ये कहेंगे सेमिनल वेसिकल, शुक्र द्रव जो होता है, सेमिनल फ्लूइड होता है, उसके अंदर प्रेजेंट होती है फ्रक्टोज, जो स्पर्म को एनर्जी प्रोवाइड करती है। क्लियर हो गया होगा बच्चों आपको। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 106 की तरफ बढ़ते हैं। Meaning of oligospermia, oligo means less, oligo means होता है बेटा जी लेस। अगर हम डायरेक्ट सॉल्यूशन पे जाएं, ओलिगो मीन्स होता है, एक सेकेंड बेटा, ये जो है इसको हम क्या करते हैं थोड़ा सा, हाँ वापस आ गया ये। कहानी क्या है बेटा इसमें, कहानी ये है ओलिगो मीन्स लेस, कम। ये लीजिए, ये तो हो गया कम। स्पर्मिया स्पर्म, सीमन के अंदर स्पर्म की काउंटिंग कम होती है तो उसे बोलते हैं ओलिगोस्पर्मिया। हम ये कहते हैं बेटा कि भाई ओलिगोस्पर्मिया के अंदर करीब जो है 20 मिलियन से भी कम हो जाते हैं। स्पर्म की काउंटिंग जो है 1 एम एल सीमन के अंदर 20 मिलियन से भी कम स्पर्म हो जाते हैं, तो हम ये ओलिगोस्पर्मिया के नाम से उसको जानते हैं। तो क्या यहां पर देख लो आप, less number of sperm in semen, ये आ जाएगा, less number of sperm of semen, ये आ जाएगा बेटा। सीमन में, वीर्य में शुक्राणु की संख्या का कम होना ओलिगोस्पर्मिया कहलाता है। आप ये कहोगे सर सामान्य जो है मात्रा कितनी होती है शुक्राणु की, तो बेटा 200 से 300 मिलियन जो है वो शुक्राणु एट ए टाइम बाहर निकलते हैं। 203 एम एल सीमन बाहर निकलता है नर के शरीर से, तो एक एम एल में लगभग कितने हो गए, 100 मिलियन हो गए, इतने सामान्य संख्या है। हम ये कहते हैं कि भाई उसमें अगर जो है सीमन में शुक्राणु नहीं हो, एजोस्पर्मिया। शुक्राणु जो है वो अगर हम बात करें कि डेड इनएक्टिव शुक्राणु हो, नेक्रोस्पर्मिया। हम ये कहते हैं लेस काउंटिंग ऑफ स्पर्म हो, ओलिगोस्पर्मिया। तो यहां पर यही पूछा गया है कि वीर्य में शुक्राणु की संख्या का कम होना वो है ओलिगोस्पर्मिया। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा बेटा ये सॉल्यूशन। प्यारे बच्चों हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 107।
गैमेटोजेनेसिस रिक्वायर्स, युग्मक जनन हेतु आवश्यक है। बेटा युग्मक जनन के लिए जो आवश्यक है वो क्या क्या आवश्यक है भाई? युग्मक जनन के लिए अगर हम बात करें कि युग्मक जनन, नर में शुक्र जनन और मादा में अंड जनन, spermatogenesis in male and oogenesis in female, क्या जरूरी है? एक तो जरूरी है पीयूष का एफएसएच, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो प्रेरित करता है, स्टिमुलेट करता है गैमेटोजेनेसिस को। एक जरूरी है vitamin A and vitamin E. बेटा विटामिन ए और ई ये दोनों बहुत आवश्यक हैं गैमेटोजेनेसिस के लिए। आप कहोगे सर दोनों के लिए, स्पर्मेटोजेनेसिस oogenesis दोनों के लिए? बिल्कुल दोनों के लिए बेटा। विटामिन ए की अगर डेफिशिएंसी हो जाएगी, कमी हो जाएगी, तो मेल के अंदर weak and weak and inactive gamete बनेंगे, हम ये कहेंगे कमजोर अक्रिय शुक्राणु बनेंगे। और अगर हम बात करें मादा के अंदर जो अंडाणु बनेंगे वो भी कमजोर अक्रिय बनेंगे। तो युग्मक जो बनेंगे वो कमजोर अक्रिय बनेंगे। ई कम हो जाएगा तो शुक, ना शुक्राणु बनेगा ना अंडाणु बनेगा, कुछ नहीं बनेगा। और जंतु जो होता है वो स्टेराइल हो जाता है, वो बंदे हो जाता है बेटा जी, बंदे हो जाता है, बंदेता आ जाती है। तो अगर हम ये कहेंगे बंदेता अगर आ जाती है, उसमें प्रजनन की क्षमता नहीं रहती है। तो आपसे कोई ये कहे कि सर, आपसे कोई ये कहे कि बेटा बताओ कि जो है फर्टिलिटी जो है वो फर्टिलिटी जो है वो विटामिन कौन सा है, तो आप कहोगे फर्टिलिटी विटामिन ई है। ए जो है फर्टाइल होने के लिए, नर में शुक्राणु और मादा में अंडाणु बनने के लिए अति आवश्यक है विटामिन ई। निकाल लेते हैं बेटा यहां पर। उसके अलावा अगर शुक्रजनन के लिए पर्टिकुलर आप अकेले शुक्रजनन के लिए देखना चाहते हैं, ये दोनों तो अंडजनन शुक्रजनन दोनों के लिए, अगर आप कहना चाहते हैं कि जो शुक्रजनन के लिए और क्या चीजें हैं, शुक्रजनन के लिए तो वैसे लो टेम्परेचर भी जरूरी है, जिंक भी, जड़न भी जरूरी है जो उसके केमिकल कंपोजिशन में काम में आता है, तो वो शुक्रजनन की कहानी है। बट ये दोनों जो है वो शुक्रजनन और अंडजनन मतलब गैमेटोजेनेसिस के लिए रिक्वायर्ड है। अब यहां पर हम देख, देख लेते हैं कहानी क्या है। कहानी है गैमेटोजेनेसिस रिक्वायर्स, युग्मक जनन हेतु आवश्यक हैं। तो आप देख लो विटामिन ई एंड एफएसएच, ये जा रहा है यहां पर Best ऑप्शन। तो ये लीजिए हमने चुन लिया है थर्ड। अगली जो कहानी है बेटा जी वो क्या कहानी है भाई, क्वेश्चन नंबर 108 की कहानी है बेटा जी। 108 की अगर कहानी है, seminal plasma contain the secretion of, seminal plasma के अंदर किस किस का सिक्रेशन होता है? अरे भाई सेमिनल प्लाज्मा जो होता है ना वो एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स जो होती है ना, सहायक जनन ग्रंथियां, उनके स्राव को बोलते हैं। और सहायक जनन ग्रंथियों के अगर स्राव को बोलते हैं तो सहायक जनन ग्रंथियां कौन कौन सी होती है? क्या सेमिनल वेसिकल सहायक जनन ग्रंथि है? हाँ बिल्कुल है, दो होती हैं। प्रोस्टेट ग्लैंड, एक सिंगल प्रोस्टेट ग्लैंड होती है, वो भी सहायक जनन ग्रंथि है। काउपर्स ग्लैंड जिसको आप बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड भी बोलते हैं, ये भी सहायक जनन ग्रंथि है। ये सब एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स हैं। और ये सारी की सारी अगर एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स है तो इनके जो स्राव होते हैं, इसका स्त्राव सेमिनल फ्लूइड, इसका स्त्राव प्रोस्टेट फ्लूइड, इसका स्त्राव कॉपर फ्लूइड, ये तीनों मिलकर जो है, तीनों फ्लूइड मिलकर बनाते हैं सेमिनल प्लाज्मा। सेमिनल प्लाज्मा तीनों ग्रंथियों के स्त्राव को मिलाकर सेमिनल प्लाज्मा बोला जाता है। उसमें शुक्राणु को भी मिला दोगे तो आप जो है वीर्य बना दोगे, सेमन बना दोगे। तो मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों। आगे की कहानी हम देखें, आगे जो कहानी है वो है question number 109, birth canal is formed by. हम ये कहेंगे जन्मनाल किसकी बनी होती है? अरे भाई आसान कहानी है। अगर हम बात करें कि भाई हमारी संजीवनी कहती है, हमारी एनसीईआरटी कहती है, क्या कहती है हमारी एनसीईआरटी कि ये जो है गर्भाशय का जो निचला जो है सर्विक्स है, निचला सकरा भाग सर्विक्स, इसकी जो कैनाल है, ये कैनाल कौन सी है? सर्वाइकल कैनाल। ये सर्वाइकल कैनाल है साहब। हम ये कहते हैं कि ये जो है किसमें खुलती है? ये एक ट्यूब में खुलती है, एक मस्कुलर ट्यूब में खुलती है, जिसे क्या बोलते हैं? वेजाइना बोलते हैं साहब, ये वेजाइना बोलते हैं। तो सर्वाइकल कैनाल और वेजाइना, आंसर चला जाएगा थर्ड कि सर्वाइकल कैनाल, ये लीजिए ग्रीवानाल और योनि, ग्रीवानाल, ये वाली ग्रीवानाल और ये वाली योनि, इन दोनों को मिलाकर जन्मनाल बोलते हैं, जन्मनाल बोलते हैं। वह जन्मनाल, वह बर्थ कैनाल जिससे न्यूबॉर्न, न्यू, नवजात शिशु माँ की जो है वो माँ के जो है उस कोख से बाहर आता है, जहां पर वो नौ माह आराम से मजे कर रहा था, डेवलप हो रहा था, वहां से वो बाहर आएगा जन्मनाल के द्वारा। तो सर्वाइकल कैनाल प्लस विजाइना दोनों को मिलाकर बर्थ कैनाल, बर्थ कैनाल बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो ये कहानी है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। थर्ड आंसर चला जाएगा यहाँ पे। बेटा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 110 की बात करें, which of the following function is not performed by Sertoli cells, sustentacular cells, subtentacular cells, nurse cells. कौन सा कार्य सर्टोली कोशिका का नहीं है? भाई सर्टोली कोशिका को नर्स कोशिका कहते हैं और नर्स कोशिका कहते हैं तो पहला जो काम है वो तो पोषण देने का तो हो ही जाएगा कि स्पर्मेटोजोआ मतलब शुक्राणु, स्पर्मेटोजोआ को शुक्राणु भी कहते हैं, स्पर्म भी कहते हैं, उनको पोषण देना, बिल्कुल ये काम है साहब। सिक्रेशन ऑफ एफएसएच, अरे एफएसएच का कब से सिक्रेशन करने लग गए भाई? एफएसएच का सिक्रेशन जो होता है वो एफएसएच का सिक्रेशन तो पिट्यूटरी करती है, पीयूष करती है। तो ये जो है बेटा, ये अगर हम बात करें हमें क्या ढूंढना है, हमें ढूंढना है जो इसका काम नहीं है वही ढूंढना है। तो इसका काम नहीं है तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका चला जाएगा बेटा। चलो अगर अगला ऑप्शन देखें हम, इनहिबी inhibition of Mullerian duct by secreting AMH. हाँ बिल्कुल, एएमएच को बोलते हैं anti Mullerian hormone. Anti Mullerian hormone Mullerian नलिकाओं को जो है हटाता है और मतलब नर भ्रूण जब विकसित होता है तो नर भ्रूण में मुलेरियन नलिकाओं को हटाना बहुत जरूरी है, क्योंकि नर भ्रूण में नर के प्रजनन अंग विकसित होने चाहिए जिनको विकसित करती है वॉल्फियन नलिकाएं। मुलेरियन नलिकाओं का कोई काम नहीं है, हटा दो इनको। कौन हटाएगा? एंटी मुलेरियन हार्मोन। और एंटी मुलेरियन हार्मोन को स्रावित कौन करेगी? ये सर्टोली कोशिकाएं स्रावित करेंगी। तो ये भी जो है अगर हम बात करें, ये भी बात जो है वो सही है बेटा। अगर हम बात करें सिक्रीशन ऑफ इनिबिन, इनिबिन का स्राव करती हैं सर्टोली कोशिकाएं। हाँ बिल्कुल, सर्टोली कोशिकाएं इनिबिन का स्राव करती हैं। इनिबिन इनिबिट कर देता है, संदमन कर देता है। किसका संदमन कर देता है? एफएसएच का जो है वो संदमन करने के का है काम, काम में आता है। तो हम ये कहते हैं बेटा कि जो है ये भी स्रावित करती है कौन? सर्टोली कोशिकाएं। तो सर्टोली कोशिकाओं के पहला ये वाला काम हो गया, ये वाला काम हो गया, ये वाला काम हो गया। हमें देखना है जो सर्टोली कोशिका का काम नहीं है, ये वाला जो है वो काम नहीं है, सिक्रेशन ऑफ एफएसएच, ये पीयूष ग्रंथि का काम है और ये पीयूष ग्रंथि का काम है। तो हमारा जो यहाँ पर आंसर जो चला जाएगा कि आंसर चला जाएगा वो चला जाएगा सेकंड। आंसर जो चला जाएगा मेरे प्यारे बच्चों वो सेकंड चला जाएगा। सेकंड इसलिए चला जाएगा, क्या पूछा गया है? Not performed by Sertoli cell, FSH का स्राव नहीं करती है। अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं बेटा। मेरे ख्याल से सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया होगा। बोलिए बजरंग बली की जय। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन आ रहा है कौन सा? वन वन वन। ये लीजिए, इसको हटाया और ये आ गया one one one. Select a mismatching pair of structure of female reproductive system and, and related function information. मादा जनन तंत्र की रचनाओं और उनसे संबंधित कार्य सूचनाओं के असुमेलित जोड़े का चयन कीजिए। असुमेलित जोड़ा, भाई असुमेलित जोड़े को अगर हम चयन करें तो देखते हैं फिम्ब्री कलेक्शन ऑफ ओवम। अगर हम बात करें फिम्ब्री जो है वो क्या करेगी कि फिम्ब्री जो है वो सहायता करती है क्या? फिम्ब्री जो होता है ओवम को, ओवम जो अंडाशय से ओवा, ओवरी से ओवा रिलीज होगा तो फिम्ब्री अंदर लेने में, फेलोपियन ट्यूब के में अंदर लेने में हेल्प करेगी क्या? हाँ हेल्प करेगी ना साहब, क्यों नहीं करेगी? तो फिम्ब्री जो होती है कलेक्शन ऑफ ओवम में हेल्प करेगी। Ampulla of oviduct site of fertilization, हाँ बिल्कुल, ये तो ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर राज और सिमरन की मुलाकात होती है, मतलब स्पर्म और ओवा जो है दोनों मिलते हैं, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन है, बिल्कुल सही है। Womb site of embryonic development, मां की कोख, मां की कोख में तो एम्ब्रियो डेवलप होगा और कहाँ होगा? है इस धरती मां की कोख में जो है जीवन बना है, जैसे ही हम मां की कोख में हम जो है वो बनते हैं। बोलिए बजरंगबली की जय। तो ये भी सही है बेटा। अगर हम बात करेंगे mesometrium, middle muscular layer of uterine wall, अगर हम बात करें मीजोमेट्रियम मिडिल मस्कुलर लेयर, अरे भाई मिडिल मस्कुलर जो लेयर है, जो स्मूथ स्मूथ मसल्स की जो लेयर होती है उसे मीजोमेट्रियम नहीं कहते हैं, उसे तो कहते हैं मायोमेट्रियम, उसे तो कहते हैं मायोमेट्रियम कहते हैं बेटा, मायोमेट्रियम कहते हैं। तो मायोमेट्रियम जो होती है वो स्मूथ मसल्स की बनी होती है, जो कभी भी कहना नहीं मानती, इनवॉलेंट्री मसल्स होती है, चिकनी पेशियां कहना नहीं मानती हैं। तो ये कहानी बनती है बेटा। तो हम ये कहेंगे मिसमैचिंग हो गया भाई, ये वाला, ये वाला मिसमैचिंग होते ही और ये आंसर चला गया इसमें। ये लीजिए, यही तो देखना अपन को, क्या देखना, असुमेलित जोड़ा, मिसमैचिंग, जो उसका फंक्शन उसका काम नहीं है। मेरे ख्याल से सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा बेटा। आगे की कहानी को हम आगे बढ़ाएं और लीजिए क्वेश्चन नंबर आ गया हमारा 112। Consider about the following structures, निम्नलिखित रचनाओं के संबंध में विचार कीजिए। अच्छा करते हैं विचार भाई, हम जो है विचार करें तो हम ये कहेंगे कि सबसे पहले क्या कहानी है। सबसे पहले कहानी यह है, यहां पर ये लीजिए, मैंने यहां पर मार्कर लिया, मेमोरी जो है वो एल्वोलाई है, और मेमोरी जो एल्वोलाई है वो मेमोरी एल्वोलाई से क्या निकलेगी भाई, हम ये कहेंगे कि मेमोरी एल्वोलाई से जो है वो निकलेंगी, क्या निकलेंगी, वो निकलेंगी मेमोरी जो है वो ट्यूब, ये लीजिए मेमोरी ट्यूब्यूल्स, और मेमोरी ट्यूब्यूल्स जो है उससे जो है वो क्या निकलेंगी भाई, वो मिलकर क्या बनाएंगी, ट्यूब्यूल्स मिलकर मेमोरी डक्ट बनाएंगी भाई, और मेमोरी डक्ट मिलकर जो है वो क्या बनाएगा भाई, मेमोरी एम्पुला बनाएगा, और मेमोरी एम्पुला जो है वो किसमें खुल जाएगा, लैक्टिफेरस डक्ट में खुल जाएगा। तो ऐसी जो है कहानी है, एनसीईआरटी का सीक्वेंस है बेटा। तो अगर हम बात करें कि जो है सबसे पहले जो है वो क्या आ गया इसके अंदर, सबसे पहले सी आ गया, फिर उसके बाद सी के बाद फिर बी आ गया, फिर बी, बी के बाद जो है वो अगर हम बात करें क्या आ गया, ए आ गया, और फिर उसके बाद ए के बाद जो है अगर हम बात करें डी आ गया, ये लीजिए डी आ गया, और डी के बाद जो है वो क्या आ गया, ई आ गया। तो बहुत ही बेटा बहुत ही रफली लिख रहा हूं मैं, तो आपको समझ में आ गई होगी बात। सॉल्यूशन ही तो है यार, सॉल्यूशन ही तो पढ़ रहे हैं बेटा हम। हम तो जो है जब डिटेल में पढ़ते हैं क्लास में बड़े एनर्जेटिक तरीके से सब चीजों को डिटेल से पढ़ते ही हैं। तो सॉल्यूशन है तो C B A D E, C B A D E, मेरे ख्याल से पहले ही आ गया इसमें तो, है ना। तो इसमें जो है ये लीजिए C B A D, C B A D और ई, ये लीजिए पहला ही इसमें आंसर चला जाएगा बेटा, फर्स्ट इसके अंदर आंसर चला जाएगा। समझ में आ गई होगी आपको बात। डियर स्टूडेंट्स, हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many sperms and ovum are formed by 100 primary spermatocyte and 100 primary oocyte. बेटा oocyte अगर हम बात करें oogenesis वाला प्रोसेस है, एक बार में एक ओवा बनता है, जितने भी दें उसको 1 से मल्टीप्लाई करो और 1 से मल्टीप्लाई करो तो आंसर आएगा 100 ओवा। ये लीजिए कहानी खत्म।
प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है बेटा, तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट है तो प्राइमरी आए तो फोर से मल्टीप्लाई करना, सेकेंडरी आए तो टू से मल्टीप्लाई करना। तो ये लीजिए, प्रीवियस सॉल्यूशन में भी देखा था हमने। तो अगर हम बात करें इसके अंदर जो है आप कितना दे रखा है, हंड्रेड दे रखा है, हंड्रेड मल्टीप्लाई विद प्राइमरी दे रखा है ना, तो प्राइमरी को फोर से मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि एक प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से चार स्पर्म बनते हैं, तो सौ सौ से चार जो है सौ को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया बेटा फोर हंड्रेड। तो फोर हंड्रेड तो बनेंगे स्पर्म और हंड्रेड बनेंगे ओवा, तो फोर हंड्रेड स्पर्म और hundred ovum, four hundred sperm hundred ovum, answer चला जाएगा फोर। तो ये इसका सॉल्यूशन है बेटा। अगला हम लेते हैं क्वेश्चन नंबर 114। क्वेश्चन नंबर 114 की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 114 क्या कह रहा है हमसे, नर जनन तंत्र में संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प चुनिए जिसमें सत्य और असत्य कथन बताए गए हैं। अच्छा, सत्य और असत्य कथन देखने हैं अपन को बेटा। तो ईच टेस्टिस, हर एक टेस्टिस में 250 कंपार्टमेंट होते हैं, कक्ष होते हैं, जिनको टेस्टिकुलर लोब्यूल कहते हैं। प्रत्येक वृषण लगभग 250 कक्ष रखता है, जिन्हें वृषणीय पालियां जो है वो कहते हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। ठीक है, सही है, वेरी गुड। अगर हम बात करें vas deferens joins with a duct from seminal vesicle and form vasa efferentia. अरे वास डिफरेंस अगर जो है सेमिनल वेसिकल से मिलेगी तो इजैकुलेटरी डक्ट बनेगी ना, वासा एफरेंशिया थोड़ी बनेगी, गलत हो गया। तो अगर हम बात करें ये तो ट्रू है, ये फॉल्स है बेटा। अगर हम बात करें कि जो है नेक्स्ट कौन सा हो गया, semen is a collection of secretion from the seminal vesicle, prostate gland, Cowper's gland and sperm from testis. हाँ बिल्कुल सही बात है। सीमन क्या होता है? सीमन एक तो एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड का सिक्रेशन और साथ में जो है उसमें स्पर्म। अगर हम बात करें वीर्य क्या होता है, शुक्राशय का जो है द्रव, प्रोस्टेट का द्रव, काउपर का द्रव और साथ में शुक्राणु मिलकर बनाते हैं। तो ये जो है बेटा सही हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा true, T F T, true false true. तो लीजिए ट्रू फॉल्स ट्रू, पहला ही चला जाएगा, ट्रू फॉल्स ट्रू, फर्स्ट इसमें चला जाएगा। प्यारे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि which of the following is the remarkable difference between the reproductive events in the male and female. Male और फीमेल के बारे में जो लिखा हुआ है प्रजनन के बारे में, उसमें हमें देखना है कि कौन सी बात सही है। पहला है oogenesis continue even in old women. अरे भाई ओल्ड वीमेन में क्यों होगा भाई, पचास वर्ष की आयु में तो मेनोपॉज आ जाती है, है ना। वाइल स्पर्मेटोजेनेसिस नॉट, स्पर्मेटोजेनेसिस तो आजीवन होता है, तो ये पहला वाला ऑप्शन गलत हो जाता है। Spermatogenesis continue even in old man, ठीक है, बट oogenesis not, सही हो गया। क्यों? स्पर्मेटोजेनेसिस तो बिल्कुल बुढ़ापे तक भी चलता है, बिल्कुल चलता है बेटा, एक बार शुरू होता है प्यूबर्टी में, यौवन काल में, जो आजीवन चलता है, लेकिन ऊजेनेसिस नहीं चलता। ऊजेनेसिस जो है क्यों नहीं चलता? क्योंकि 50 वर्ष की आयु में मेनोपॉज आ जाती है, हम्म, तो नहीं चलता है। अच्छा, तो ये ऑप्शन सही हो गया। अगर हम बात करें कि मेल्स है हाई पिच वॉइस, अरे मेल की हाई पिच वॉइस कहाँ होती है भाई, लो पिच वॉइस होती है मेल की, तो, तो ये गलत हो गया। हम ये कहेंगे फीमेल है लो पिच वॉइस, अरे फीमेल की लो पिच वॉइस नहीं होती है, हाई पिच वॉइस होती है, तेज फ्रीक्वेंसी की आवाज होती है, दूर तक जाती है, तो ये भी जो है गलत हो गया। तो बेटा हम ये कहेंगे इसमें सही हो जाएगा सेकंड। अगला जो है क्वेश्चन लेते हैं बेटा जी, और वो क्वेश्चन है 116, what is necessary for spermatogenesis? शुक्र जनन के लिए क्या आवश्यक है भाई? शुक्र जनन के लिए जो आवश्यक है वो आवश्यक है ये, एक तो आवश्यक है लो टेम्परेचर, निम्न तापक्रम। क्यों? क्योंकि निम्न तापक्रम शुक्राणु जनन के लिए अति आवश्यक है। इसीलिए वृषण जो होते हैं वृषण कोश में पाए जाते हैं, क्योंकि उदर गुहा की तुलना में वहां का तापक्रम कम रहता है, 2 से 2.5 डिग्री कम रहता है, तो ऑलरेडी आपको पता है। विटामिन ए एवं ई प्रीवियस सॉल्यूशन में हम देख चुके हैं, बहुत जरूरी है ये दोनों विटामिन, विटामिन ए और ई। विटामिन ई तो जो है फर्टिलिटी विटामिन है, ये वाला तो फर्टिलिटी विटामिन है। बच्चों जेडएन की अगर हम बात करें, जिंक, तो केमिकल कंपोजिशन में काम में आ जाता है जेडएन भी, जिंक भी शुक्राणु की। तो हम ये कहेंगे कि ऑल ऑफ these आ जाएगा बेटा जी, इसके अंदर ऑल ऑफ these आ जाएगा। वैसे भी अगर जेडएन आपको नहीं पता है बेटा कोई, तो दो तो आए गए और दो तो आए गए, तो जो है ऑल ऑफ these तो होगा ही होगा। सिंपल सी कहानी है मेरे प्यारे बच्चों। अगर हम जो है आगे बढ़े हमारी कहानी में, तो question number 117, why the testis in human being and mammals are situated outside the abdominal cavity within a pouch called scrotum? वृषण कोश में वृषण पाए जाने का कारण क्या है? स्विट्जरलैंड होना मतलब ठंडा प्रदेश होना, मतलब ठंडक होना, ठंडक में ही तो शुक्राणु का निर्माण होगा, शुक्रजनन होगा, स्पर्मेटोजेनेसिस होगा मेरे प्यारे बच्चों। तो शुक्रजनन के लिए ये लीजिए, अगर हम कहेंगे the scrotum help, अगर हम बात करें कि भाई इसके अंदर जो कहानी है वो कहानी ये है कि the scrotum help in maintaining the low temperature of testis 2.5 degree lower than normal body temperature required for spermatogenesis. वृषण कोश वृषण में अपेक्षाकृत निम्न ताप को बनाए रखते हैं। ताप शरीर के सामान्य ताप से 2.5 डिग्री जो है वो कम होता है, शुक्राणु जनन के लिए आवश्यक होता है। तो ये कहानी है बेटा जी। नेक्स्ट जो है वो बात समझ में आ रही है बेटा सारी की सारी? वेरी गुड, शाबाश। नेक्स्ट जो है कहानी को अगर हम बात करें तो नेक्स्ट कहानी है question number 118, which one of the following is incorrect match. Incorrect match देखना है अपन को, और इनकरेक्ट मैच अगर हमको देखना है तो देख लेते हैं अभी बेटा। अगर हम बात करें इसके अंदर जो कहानी है वो कहानी क्या है, मायोमेट्रियम की बात है तो मायोमेट्रियम जो है इसके अंदर जो है स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रेक्शन होते हैं during delivery of the baby. Baby की जब डिलीवरी जो होती है, है ना, शिशु के प्रसव के दौरान प्रबल संकुचन देता है मायोमेट्रियम। हाँ ठीक है भाई, गलत देखना लेकिन अपन को यार इनकरेक्ट देखना बेटा, ये चीज, ये चीज पहले निशान लगा लिया करो ऐसे, अपन को गलत देखना है तो गलत देखना है तो ये तो सही हो गया यार। Endometrium undergoes cyclic changes during menstrual cycle. Endometrium जो होता है वो आवर्त चक्र के दौरान चक्रीय परिवर्तन होते हैं। बिल्कुल हर महीने जो होता है वो एंडोमेट्रियम थिक होता है, थिन होता है, थिक होता है, थिन होता है। वो उधर ओवरी में तो क्या बन रहा है, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ओवरी में तो क्या बन रहा है, ओवा, ओवा बन के आ रहा है। और इधर जो है मेहमान आ रहा है तो इधर एंडोमेट्रियम थिक हो रहा है, उसको बिस्तर बिस्तर लगाए जा रहे हैं मेहमान के लिए। अब ये जो ओवा है ये निषेचित नहीं होता, तो ओवा सेकेंडरी साइड बाहर, बिस्तर उसके जो मेहमान के बिस्तर है वो भी बाहर, उसके एंडोमेट्रियम की लेयर्स भी बाहर, तो खत्म कहानी। वो जो है ऋतु स्त्राव हो जाएगा फिर जो है, है ना, ब्रीडिंग फेज हो जाएगी। तो बेटा हम ये कहें कि भाई हर महीने क्या एंडोमेट्रियम मोटा पतला मोटा पतला हो क्या नहीं हो रहा, नहीं हो रहा? बिल्कुल हो रहा है साहब। तो ये लीजिए, ये जो है ये भी सही हो जाएगा, है ना। और आपको पता है मायोमेट्रियम में हम देख चुके हैं, मायोमेट्रियम में जो है ना ऑक्सीटोसिन क्या कराता है, ऐसे ऐसे कराता है, और ऐसे कराता है तो कब, प्रसव के दौरान, और प्रसव के दौरान ऐसे कराता है तो वो बच्चा बैठा रहता है, अरे मुझे बाहर आना है क्या, अच्छा ठीक है मैं आ जाता हूँ, तो वो बाहर जो है वो आ जाता है, जन्मनाल के द्वारा वो बाहर आ जाता है। पता है आपको बेटा प्रसव हो जाता है। तो ये दोनों सही है। पेरीमेट्रियम क्या होती है, outer most layer of uterus, uterus की आउटर मोस्ट लेयर होती है। हाँ हाँ बिल्कुल होती है ना, आउटर मोस्ट पेरीमेट्रियम में तो होती है, और कौन सी होगी। लास्ट अगर हम बात करें यूटरस और वल्वा, क्या मिलाना चाहता है भाई ये, कुछ कहानी नहीं। तो इसमें जो रॉन्ग हो जाता है, गलत हो जाता है, वो बेटा ये वाला गलत हो जाता है। तो आंसर चला गया इसमें फोर्थ, आंसर जो चला गया वो आंसर जो है वो चला जाएगा बेटा इसमें कौन सा, फोर जो है वो आंसर चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा। आगे कहानी है क्वेश्चन नंबर 119, चित्र को पहचानिए तथा सही मिलान को चुनिए। चित्र इधर चला गया कोने में, चित्र को मिलान कर लेते हैं भाई। चित्र में बी जो है वो तो क्या है, कोरोना रेडिएटा है। अगर हम बात करें कि भाई चित्र के अंदर जो है बेटा जी देखिए, चित्र के अंदर इस डायग्राम के अंदर अगर हम बात करें बी तो क्या है, कोरोना रेडिएटा, ये तो जो है आउटर एग मेम्ब्रेन है कोरोना रेडिएटा। ए जो है वो क्या है, जोना पेलुसिडा, ए जो है इनर एग मेम्ब्रेन है। और अगर हम बात करें कि फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन आएगी, बट जोना पेलुसिडा और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में अगर हम बात करें कि भाई क्या बनता है, एक बनता है पेरीविटेलाइन स्पेस, वो फर्टिलाइजेशन में जो है एक स्थान बनता है और उसको बोलते हैं पेरीविटेलाइन स्पेस। तो ये पेरीविटेलाइन जो है वो स्पेस है, पेरीविटेलाइन स्पेस है, परिपीत की स्थान। तो वो जो है कहानी है बेटा इसमें। अब मैच करा लेंगे अपन, मैच कराएंगे इसके अंदर तो जो है ये लीजिए, अगर हम बात करें किसकी, हम बात करें ए फोर जोना पेलुसिडा, A for zona pellucida, ये लीजिए। बी फोर अगर हम बात करें corona radiata, B for corona radiata, ठीक है। सी फोर पेरीविटेलाइन स्पेस, ये लीजिए C for perivitelline space, perivitelline space. तो फोर्थ ऑप्शन इसमें चला जाएगा बेटा जी। फिर से चेक कर लेते हैं। अगर हम बात करें पेरीविटेलाइन स्पेस, सी वाला पेरीविटेलाइन स्पेस ठीक है, जोना पेलुसिडा, ए वाला जोना पेलुसिडा, जो ए वाला है वो जोना पेलुसिडा, और बाहर जो है वो बी जो है कोरोना रेडिएटा, तो बी जो है वो सेल्स ऑफ कोरोना रेडिएटा। पहले कोरोना रेडिएटा है, फिर जोना पेलुसिडा है, फिर पेरीविटेलाइन स्पेस है। बट यहां पर देख लीजिएगा आप सीक्वेंस। तो ये कहानी है बेटा, फोर जो है वो आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं और मेरे ख्याल से लास्ट क्वेश्चन है ये। और लास्ट क्वेश्चन बेटा अगर हम लें कि भाई क्या कहानी है इसके अंदर, इसके अंदर ये कहानी है बेटा जी, इन ग्राफियन फोलिकल, जो ग्राफ ने डिस्कवर की थी Graafian follicle, the fluid filled in Graafian follicle, the fluid filled in cavity is called. जो गुहा में जो द्रव भरा होता है उसे क्या कहते हैं? ग्राफियन पुटिका की गुहा में जो तरल भरा होता है उसे क्या कहते हैं? भाई गुहा का नाम तो एंट्रम होता है, बट जो तरल भरा होता है उसे लिकर फोलिकुली बोलते हैं। अगर लिकर फोलिकुली आपको ध्यान नहीं होगा तो फॉलिकुलर फ्लूइड ध्यान होगा, फॉलिकुलर फ्लूइड ध्यान नहीं होगा तो फ्लूइड से तो ध्यान आ ही गया होगा मेरे प्यारे बच्चों। तो ये जो है आंसर चला जाता है इसमें टू, और आंसर अगर जो है इसमें टू चला जाता है तो ये पेपर आपका हो जाता है शानदार, है ना। ये पेपर प्यारे बच्चों, हमने डीसीएम का ये जो पेपर आपका हुआ है इसका कंप्लीट सॉल्यूशन जो है वो देख लिया है, पेपर आपने कर लिया है टोटली जो है एनसीईआरटी Best पेपर। बेटा जी इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और बढ़िया से सिर्फ सिलेक्शन ही नहीं टॉप रैंक से सेलेक्ट होकर निकल जाइए। और प्यारे बच्चों हम ये कहेंगे कि सब जो है एक साथ बोलेंगे जय CLC, बजरंगबली की जय।